जिससे जनाजा आगे बढ़े जिससे जनाजा आगे बढ़े पुले सक्ति का इस्तमाल कर रही है हलकी सक्ति का इस्तमाल कर रही है जिससे जनाजा आगे बढ़े जनाजा आगे बढ़ नहीं पा रहा है मुक्तार के बड़े भाई अनॉसमेंट करते हुए मुक्तार के बड़े भाई अनॉस्मेंट करते हुए गेट के तरफ की पैन तस्वीरे दिखाईए पैन तस्वीरे दिखाईए मुक्तार के बड़े भाई अनॉस्मेंट कर रहा है लेकिन नारेबाजी हो रही है भीड मान नहीं रही है जनाजा आगे बढ़ गई है पा रहा है और देखें जो रॉबिन होट की छभी मुहंंदाबाद में थी उसी का पाइदा यहांपर अंसारी परिवार को मिलता हुआ भीड देखिए, क्रोश तस्वीरे, भीड की वाइट तस्वीरे, हम अपने दर्सकों को लगता दिखा रहा है जनाजा पिछले कुछ मिनिट से एक ही जगह पे है, अब जनाजा आगे बढ़ा, कब्रस्तान का गेट खुल गया कब्रस्तान का गेट खुल गया, कब्रस्तान में लोग घुसने लगए है, पुलिस रोकरे की कोशिश कर रही है हर कोई कब्रस्तान में नहीं जा सकता, कब्रस्तान के गेट के तरफ मुर चुका है जनाजा, मुर चुका है जनाजा पीछे गया जनाजा पीछे की तरफ जा रहा है उमर अंसारी उमर अंसारी वह यहां से लगतार अपील करते हुए जनाजे को अंदर जहाने दीजिए वाइड सौर्ट दिखाईए प्रोस सौर्ट दिखाईए वाट अमाम सौर्ट दिखाईए जिससे की यहां से लोगों को हटाथी हुई कि जनाजे को अंदर जाने दिया जाए पिछले कुछ मिल्टों से जनाजा जो है एकी जगापे खडा है क्योंकि पगलिक यहां पर हर कोई कवस्तान में इंटर करना चाहती है और कवस्तान के लिए लिस्ट बनाये गया है उन्हीं लोगों को अंदर जाने दिया जाएगा जिनको इजाज़त है जिनको अंसारी परिवान ने इजाज़त दी है इस वक्त जो लोकल सीओ है उमर अंसारी से उन्होंने माईक अपने हाथ में ले ली है जो मैं देख पा रहा हूँ जो माईक अपने हाथ में ले ली है और यहाँ पर देखिए उमर अंसारी आगे बढ़ना चाते है जनाज़त को कबरस्तान में ले जाने के लिए और यहाँ पर देखिए जनाज़त को आगे बढ़ाया जा रहा है सकती से बढ़ाय जा रहा है कबरस्तान का गेट खोला जा रहा है कबरस्तान का गेट खुल गया मुक्तार अंसारी सुपुर्दे खाक होने के लिए एंटर करते हुए अंदर एंटर करते हुए कबरस्तान में कबरस्तान का गेट खुल गया सुकुर्दे खाक होने के लिए मुक्तार अंसारी इस वक्त कब्रस्तान में एंटर कर रहा है देखिये तस्वीरे पूरी पब्लिक जो आम जनता है वो इस सुकुर्दे खाक में शामिल होना चाहती है पुलिस को कड़ी मशक्कत करना पढ़ रहा है पूरी मशक्कत करना पढ़ रहा है गेट बं बं करने के लिए देखिये देखिये इस वक्त खुस चुके हैं अंदर गेट बं नहीं हो पा रहा है पब्लिक अंदर खुस्ते जा रही है बाहर बाहर देखिये बाहर की तस्वीरे देखिये पुलिस ने सक्ति का इस्तवाल कर दिया पुलिस देखे सक्ति का इस्तवाल कर दिया भीड बे काबू हो गई पार मिलेटरी फोर्स देखे पार मिलेटरी फोर्स आगे बढ़ गई और यहां पर देखे पार मिलेटरी फोर्स आगे बढ़ गई भीड को तीतिर बितिर कर दिया किया दिन्तिया प्लेश कंड़ और यहां पर बीर को जी को आपक हम पर प्रिण प्रियोग करना पड़ा पैराम इलेक्ट्री फोस के जवान को देखे किस तरीके से बीना अपने डंडे का इस्तमाल किये हुए पब्लिक को यहाँ साटा रहा है सक्ति से इस्तमाल किया जा रहा है मुक्तार अंसारी कबरस्तान में एंटर कर गए है सुपुर्ते खाक हो रहे हैं इस वक्त मुहंदाबाद में और देखिए हम आपको वो तमाम तस्वीरे exclusive तस्वीरे दिखा रहे है जड़ा एक बार wide तस्वीरे wide तस्वीर कबरस्तान के बाहर की दिखाईए कि किस तरीके से यहाँ पर पैर रखने की बिल्कुल जगा नहीं है और यहाँ पर देखिए लगतार लगतार हम वो तमाम तस्वीरे अपने दर्सकों को यहाँ पर दिखाते रहेंगे भीड बेकाबू हो गई भीड को कंट्रोल करने के लिए सपना यहाँ पर request किया जा रहा है कि आप लोग गैर बनाईए सुपुर्ते खाक पुलिस ने हलका बल का इस्तमाल भी किया पुलिस ने लाठी का इस्तमाल नहीं किया अपने हाथों का ही इस्तमाल किया सुपुर्ते खाक होने के लिए मुक्तार अंसारी जिनका कई दसकों तक प्रुवांचल में डंका बसता रहा उनके गुरगे उनके काफिले में हत्यार लहराते रहें अधेस राय हत्याकांड का आरोब और तमाम हत्याकांड का आरोब जो है मुक्तार अंसारी पर लगता रहा और इस वक्त जो तस्वीरे है जो आखरी नवाज अदा की जाएगी मुक्तार अंसारी के लिए चाहिर तोर पे उसकी तैयारी कब्रस्तान के अंदर की हम देख पा रहे है नारे बाजी हो रही है मुक्तार अंसारी को लेकर यहाँ पर बाहर कब्रस्तान के एक एक तस्वीर हम अपने दर्सकों को यहां से लगतार दिखा रहा है जिस तरीके से हम लगतार कवरेश मुक्तार अंसारी की हाँ पर कर रहते हैं। अखरी नवाज होगी और आखिरकार मुक्तार अंसारी सुपुर्ते खाक हो जाएंगे। आप लोग धेरे बनाए रखिए, धेरे बनाए रखिए, धेरे बनाए रखिए, धोड़े समय का प्रोसेस है, आखरी नवाज अदा हो जाए, सुपुर्ते खाक हो जाए, उसके बाद आप लोग जाके अंदर कवरेस्तान में दर्सन कर पाएंगे। लेकिन अभी का जो प्रोसेस है, law and order को कोई हाथों में ना ले, पुलिस लगातार अपील करती हुई, अपील करती हुई, इन तमाम लोगों से यहाँ पर, लगातार अपील कर रही है सपना, इन तमाम लोगों से हम देख पा रहे हैं यहां तस्वीरों में, भीड बेकाबू होती हुई, भीड को अपील करते हुए, इहां के स्थानिय लोग, कि आप लोग, आप लोग क्रिप्या करके देखें, फिर हलका बल का इस्तमाल, हलका बल का इस्तमाल सपना कर दिया गया है, पुलिस के तरफ, पुलिस जो है लगातार अनॉसमेंट यहां पर किया जा रहा है अब अब अंदर की तस्वीरें दिखाएए, प्रोसेस शुरू हो गया है, पेडों के दिखा पा रहा है देखें इस वक्त हम काली बाद कबरिस्तान के बाहर मुझूद हैं और जो मुक्तार अनॉसारी का जो जनाजा है वो कबरिस्तान के अंदर पहुँच चुका है बाहरी पुलिस फोर जो है वो यहाँ पर तेनात इस्थानी लोग जो है जिनकी नजर में रॉबिन हुटते मुक्तार अनॉसारी वो यहाँ पर आप देख सकते हैं चाहे छोटे हों बड़े हों बुजर्गों तमाम लोग यहाँ पर इखटा हैं लोग सेलफी ले रहे हैं व अच्छा ख़ट भरी हुए देखिए मेरे केमरा से सुनी लिया आदा आपको टॉप एंगल से दिखाएंगे कि किस सरसे जब सुबह हम यहाँ पर छे बजे रिपोर्टिंग करने पहुचे थे तो यहाँ पर केमल पॉलिस मौजूद नदराई थी लेकिन यहाँ पर आप दे पर की जो सुपर्देखाग की कारवाई है वो की जारी देखिए सुनील यादो यह सीरी तस्विर दिखा रहे हैं आपको इस कबरिस्तान के बाहर की जहाँ पर की कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीग दी गई है यहाँ पर आर्दसहिनिक बनों के जो जवान है C.I.C.F. क जो तुकडियां है वो तेनाद की गई है और यहाँ पर देख सकते हैं मुकतार अंसारी का जो पूरा परिवार है उनके चाहे भाई हो या उनके भतीजे हो वो तमाम लोग यहाँ पर अंदर परिवार के कुनवे के दूसरे लोग मुझूद है और यह उनका तरीके से पुलेमा काउंसिल के एक मौलाना साब भी यहाँ पर है मैं आपके बात कराता हूँ उनके पेरे कैमरा वसंद से वो लोगो थोड़ा कैमरा इज़र लेके आँ यहाँ पर आप शादिक साब क्या कहना चाहेंगे आप बहुत सारे लोग यहाँ पर आएं मुक्तार अंसारी के मैं इस वक्त कवरस्तान के अंदर की तस्वीरे दिखाने के लिए जा रहा हूँ अंकीता तब कवरस्तान के अंदर की तस्वीरे देखिए बाहर तो पुलिस फोर्स की पूरी अरेजिमेंट है लेकिन अंदर की जो प्रोसेस है वो आपको हम दिखा रहा है मौलबी साह पहु पढ़ी जाएगी हूँ, उसकी तयारी अंदर की जा रही है, मैं इस वक्त यहां से उमर अंसारी को देख पा रहा हूँ, जो मुक्तार अंसारी के छोटे बेटे हैं, उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूँ, अब जल अंसारी को देख पा रहा हूँ, और तमाम जो परिज वह मुक्तार अंसारी को अपना आखरी सराम कर सकते हैं लेकिन यह भीड़ यहां पर क्यों है क्योंकि जो शबी मुक्तार अंसारी की थी महमदाबाद में वह रॉबिन हुट की छबी जो यहां के लोगों को सहता करते थे बेटियों की साधी में जिस तरीके से अब वह मदद कर अगर हम बात करें तो 1990 के दसक में, 1980 के दसक में पहली बार मुक्तार अंसारी क्राइम की दुनिया में उन्होंने कदम रखा, मुखान सिंगिरों के साथ उनका नाम जुड़ा, उसके बाद जौनपूर मौू, गाजीपूर आजमगड में जो संगटित अपराद होता था, उसम 1990 के दसक में निकलता था, उनके काफिले में जो गुड़गे होते हैं, वो असला लहराते हुए जाते थे, तो ये सब जो तस्वीरे जिन लोगों ने दिखा है, वो लोग आज यहाँ पर मुखूद नहीं हैं, लेकिन जिनके नजर में रॉबिन हुट की तस्वीरे थी, मु पुलिस ने यहाँ पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से, सक्ती से निप्ता, अंदर से मुक्तार अंसारी के परिजन आए, उमर अंसारी को हमने देखा, अफजाल अंसारी को हमने देखा, मुक्तार अंसारी के बड़े भाई सुभूद दुला को हमने देखा, कि किस तरीके स तो बाहर आने के बाद यहाँ पर उन्होंने शांती के अपिल की पुलिस को भी हलका बलका इस्तमाल करना पड़ा है और उसके बाद यहाँ पर भीड अब जो है कंट्रोल में आ चुका है तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी मुक्तार अंसरी के भाई एक और भाई जो है यहां पर पहुँच गए है पर इंको आगे की तरफ ले जाए पर बताईए एलेक्सन का समय है कोई भी नारे बाजी करेगा वीडियोग्राफी हो रही है फाई यार दर्च किया जाएगा चिताओनी गाजीपुर्ट पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को जो लोग भीर गेट खुलता हुआ मुक्तारन सारी के यह भाई है यह चचेरे खुल गया गेट बंद हो गया विल्चेर पे हम देख पार है विल्चेर आगे की तरफ बढ़ता हुआ जहां पर कब्र खुदा गया है मुक्तारन सारी का ठीक वहीं के तरफ जाते हुए और एक बार फिर से अनॉस्मेंट किया गया पुलिस के तरफ से बाहर की जैसे ही आख ही नवाज का वो कुछी पल में यहां पर सुरुवात कर दिया जाएगा एक बार फिर से दिखाए जरा वाइट तस्वीरे जो पैत्रिक आवास है मुक्तार अंसारी का उस सड़क से लेकर कब्रस्तान के गेट तक और और दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मोग के तरफ से जो सड़क आती है वहां की तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे टॉप एंगल सौट हम आपको दिखा रहा है कि किस तरीके से पुलिस की सकती के बाद पुलिस ने जो माइक से अनॉंसमेंट किया कि एफाई यार दर्ज हो सकती है चुनाओ का वक्त है और यह तमाम तस्वी हम आपको दिखा रहा है एक पर फिर से फिर से फिर से नारेबाजी हुई है पुलिस चेताओनी दे रही है फायार दर्ज होगा भीड ने पीछे से नारेबाजी की पुलिस ने चेताओनी पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई जहां से नारेबाजी हो रही है पुलिस आग के जवान नारेबाजी जिदर से हुई है उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगा कर अपना हलमेट और सीधे हुआ आगे जाते हुए कि जहां पर की मौझूद पर केमरा बसन आपको दिखाएंगे देखे सूनी लिया दो बिल् पर मौझूद है और बिल्कुल देखी यहां से महाज 50 मीटर की दूरी पर यहां पर भीड़ देख रहे हैं वहां पर मुक्तार अंसारी की जो कबर है उसे कल खोदा ग्यादा करीवन साड़े साथ फिट की जो कर्व थी और बिल्कुल उनकी कबर के सामने ही उनकी माता की उन उनके जो दूसरे निश्टदार हैं उनके खांदान के उनकी कबर वहां पर है और यहां पर देखी थोड़ी दे के बाद ही जो हैं जो अंती मिलिती रिवाज हैं वो यहां पर शुरू होंगे और उसके बाद सुपुर्देखाग के बाद यहां पर जो आम लोग हैं उनके भी यहां पर आने की अनुमती दी जा सकती है अलग यह प्रशासन के ऊपर है बहुत अच्छा करवाई है अदम बस उनको दफनाने की तैयारी हो रही है मतलब जो मुसल्मानों के धरम में होता वो चीज हो रहा है अभी दफनाय नहीं है अभी नहीं नहीं देर और लगेगा अभी सब लोग जो बाहर के लोग है और लोग आएंगे मिटी देंगे उसके बाद लाश्ट में फातिया पड़ा जाएगा अच्छा जी तो देखिए ये कर्श्ट अंडर है जो बता रहा है कि किस तरह से सुपर्देखाक की कारवाई में अभी थोड़ा वक्त रगेगा अभी उनका जो जनाजा है वो बिल्कुल उनकी कबर के पास ही रखा गया है पुलिस के अधिकारी जो है वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद है और ये अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीरे माँ को सीज़े लगतार निगा रहा है ये तस्वीरे दिखाईए पुलिस के अधिकार रही है पीछे हट ये अचार संगीता है थ्रध कल दी जाएगी तो भीड को समझाते हुए पुलिस स्रक्ती से और दूसरी तरफ देखिए परामलेट्री फोर्स की तस्वीर भीड के बीच में अंदर घुसते हुए परामलेट्री की तस्वीर लोगों को उहां पर समझाते हुए कि आप लोग सांत रहिए अंदर की प्रोसेस अंदर की प्रक्रिया हो जाने दीजिए कोई रसी के इस तरफ ना आए रसी के इस तरफ आते हैं जो जो ब्रस्ति करते हैं आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी लोकल पुल लकल पुलिस लोकल पुलिस के अला दिकारी जिस तरिके से लगतार चेतावनी दे रहे हैं तरिके से कह रहे हैं। और देखें अंदर भी कवस्तान के अंदर चैल पर सुरूख इससाइद जो आखरी नवाज है। वो अब पढ़ी जा रही है। वो अब पढ़िने की तैयारी हापर की जा रही है, मुखतार अंसारी का आखरी नवाज है वो पढ़ने की हापर तैयारी हो रही है, जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक्त देख पा रहा हूँ, अगर यूगल आप इधरत की तरह आएंगे तो पेड़ कुछ कम है, इधर से समझाती हुई, पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें, जो प्रॉसेस है अंदर सुपुर्ते खाक का, वो प्रॉसेस, उस प्रॉसेस की शुरौबात हो चुकी है, जो हम यहां से तस्वीर दिख पा रहा है, और जऱा क्लोस तस्वीरे अंदर की वहां की ढानाउस्मेटि होई यहां पर यहां पर रहाख़ के लिक पार हैं यहां पर देखें यहां एक एक तस्वीर हम आपको लगातार दिखा रहा हैं कबस्तान के कफ़्थान के बाहर की तस् के बाहर का जो महॉल तैब्स से थोड़ी ज़े पहले जिस तरीछ नारेबाजी हो रही थी कि खुद प्तार अंसारी का जनाजा जो है शुव क्योंड आगे बढ़ पर दिखा रहे हैं कवस्तान के बाहर का जो महौल तापस से थोड़ी ज़र पहले जिस तरीके से नारेबाजी हो रही थी अब खुद मुक्तार अंसारी का जनाजा जो है जो है आगे बढ़ नहीं पा रहा तक काफी मशक्कत करनी पड़ी मुक्तार अंसारी के परिजनों को लगातार कंट्रोल करने की कोशिस हो रही है और उस भीड में आगे पैड़ा मुलेट्री फोसेस जो है अंदर दाखिल होती हुई जिससे की भीड कंट्रोल में रहे, law and order situation खराब ना हो, अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है, अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है, करभस्तान के अब अंदर की तस्वीर हैं हम आपको दिखा रहे हैं, अंदर का प्रोसेस देखिए, सुरू हो चुका है, जरा मैं आपको सीधे, यहाँ पर exclusive बातचीत कराता हूँ सुपुर्दे खाग हो गया, जो जानकारी मिल रही है एक शक समाधाने, सुपुर्दे खाग हो गया मुक्तारी अंसारी का, और कितनी देर पहले हुआ है तो देखिए, यह अब यह बता रहा है कि सुपुर्दे खाग हो चुका, और देखिए, यह तस्वीर है मैरे केमरा से आपको दिखाएंगे, अंदर के लोगों ने जानकारी दिये कि सुपुर्दे खाग मुक्तार अंसारी का हो चुका है, देखिए, यहाँ पर परिवार के लोग, स्थारी लोग यहाँ पर मुझूद हैं और अब देखिए, धीरे-धीरे यहाँ से लोग बाहर निकलेंगे, जो मट्टी है, वो उनके कबर पर डाली जा रही है, देखिए, यह सीधी इस्थानी लोग जो है, वो लगतार यहाँ पर भीड लगा हुए है, पुलिस लगतार अब वो खराब ना हो, और देखिए, फातिया भी जो है, उसकी कारवाई अंदर शायद पड़ी जा रही है, फातिया जो एक रस रसम होती है, जो है, कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में, वो तमाम चीजे जो है, अंदर वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, और अब देखना होगा कि जो परिबाहर है, वो कितनी धेर के भीतर जो है, यहाँ से कबरिस्तान के बाहर निकलेगा, और यह सरक पे लगतार जो पुलिस और प्रशासन है, व पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खो दिए ती कर्य saben 7-7, फिट की उनके पास में, उनके रिश्च्टारों के, उनके माता पिता की कबरे है, और उनका पुछ्टेनी यह कबरिस्तान है, कालीबात जिसका, नाम है कालीबात कबरिस्तान, वहाँ पर भी जो है, अब सुपर हम आपको यहां पर दिखा रहा हैं न्यूज एटीन इंडिया पर कि किस तरह से यहां पर परिवार के सदस जो है वो लगतार यहां पर मौझूद है देखे मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपुर्ते खाक नहीं हुआ है सुपुर्ते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहां पर देख पा रहा हूँ कि यहां पर फातिया पढ़ने किया जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को अभी किया जाएगा उसके लिए उहाँ पर पूरी तयारी की जा रही है फिलाल मुक्तार अंसारी के शव जो है उसके माता पिता के पास रखा गया है क्योंकि जहाँ पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता पिता का शव है उहाँ पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे हैं यह कबरस्तान खांदानी कबरस्तान है मुक्तार अंसारी के परिवार का और जो फात्या पढ़ने की जो प्रोसेस होता है वो प्रोसेस अभी पूरी की जाएगी और इस प्रोसेस के बाद ही मुक्तार अंसारी जैसे ही वह लोग बाँनिकलेंगे और उसके बाल यहां पर अस्थानिया लोग यहां पर जो मौजूद है वो अंदर जा सकेंगे पुलिस ने सक्ति का स्वाल कर रही है पुलिस भीड को पीछे खदेरती हुई जिना देखिए ये एक्सक्रूजिव्य तस्वीरें केवल न्यूज एक इन इंडिया पर पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई यहाँ पर देखिए अब देखिए पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई कह रही है कि आप पो जाना पड़ेगा पीछे आप लोग यहाँ नहीं रह सकते हैं कोई कब्रस्तान के दिवार पे नहीं चड़ ज़कता है पुलिस यहां पर सक्ती से इन लोगों से डील करती हुई क्योंकि लगातार रुक रुक कर इसी भीड से लगातार भीड से इन लोगों को शेताँनी दी जा रही है कि Model Code of Conduct यहाँ पर लागू है, यहाँ पर आचार संगीता लागू है, अगर भीड की भीडियोग्राफी हो रही है, जो लोग भी नारेबाजी करेंगे, उनके खिलाफ F.I.R. दर्ज की जाएगे, भीड पीछे जाती हुए, क्योंकि पुलिस जब-जब बल प्रियोग करती है Paramilitary Forces के जब जब बल प्रियोग करते हैं, तब तक यह भीड पीछे जाती है, उसके बाद जैसे ही धिलाई थोड़ा सा Paramilitary Forces के जवान करते हैं, उत्त पकदेश पुलिस के जवान करते हैं, उसके बाद जो है, यह भीड एक बार फिर से आगे आ जाती है, तो तस्वीरे हम आ दूसरे तरफ यहां पर कभस्तान में आये हैं, यहां पर देख पा रहे हैं जो मुक्तालनसारी के परिजन है वह दूसरे तरफ आए हैं, अब ऐसा लग रहा है कि फातिया पढ़ने की प्रक्रिया है उसकी वह कुछी भी पल यहां पर शुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे यहां से देख पारा हूँ, मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं, वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शव के पास मौजूद हैं, जड़ा अगर क्रोल सौट आप दिखा पाएं, यूगल, हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है, क्योंकि पेड पौधे काफी जादा हैं, और हर करुसान की इसी तरीके की तस्वीर होती है, पेड़ पौधे होते हैं, लेकिन ये तस्वीरे जड़ा आप देखिए, और कब्र के पास फिलाल हम देख पा रहे हैं कि मुखतार अंसारी का बेटा, उमर अंसारी, वहाँ पर शव के पास पा रहे हैं, सिर्फ पे पघड़ी हैं और शव के पास बैटे हुए हैं तो जाहिर तौर पर जो फातिहा पढ़ने की जो प्रक्रिया है वो किसी भी पल शुरू हो सकती है। अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से, काफी मुश्किल हो रहा है क्योंकि पेड़ पौदें यहां पर लगता रहे हैं लेकिन हम कब्र के बास बेटें अभी हमने देखा यहां पर आके गंगीन माहुल में इसी पार्क में बैठे हुए हैं कुछ लोग उन्हें यहां से उठाके ले गाए हैं और देखिए यहां पर जो है पौलिस की सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता है कि जो लोग यहां पर इखटा हुए है उन्हें बापत अपने अपने घरों में जाने के लिए पौलिस उन से अपील कर रही है भारी जो फोर्स है वो आपको यहां पर नजर आ रहा है और हजारों की दादाद में जो लोग हैं उनका हुजूम यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोग यहां पर इखटा है और मेरे कैमरा पसंद लगातार तस्वीरों के जरीए दिखा रहा है कि देखिए किस तरह से अभी परिवार के लोग यहां पर ड्रोन भी देखिए यहां पर उड़ाये जा रहा है य पर यहाँ पर देखिये मट्टी पड़ी हुए यह एक्सकुलजिब तश्विशय उश्य ihm आपको यहाँ पर दिखा रहा है, परिवार के उस सदस्रेश यहाँ पर लगतार मुजूदेे देखिये, यहांपर जो है कप्ड़े एक शक्स हिलाता हुआ आपको नजर आ रहा है देखिएए यहाँ पर एक immense वीलचेयर भी रखी हुई नजर आ रही है परिवार के एक सदस्ट के लिए यहांपर आई थी और किस तरह से देखिएए यह मट्टी जहां पर नजार आ रही है यही कब्र है जो मुक्तार अंसारी की जिसकी तस्वीर हमने आपको कल भी गाई थी जिसे खोदा जा रहा था करीबन साड़े साथ फिट की जो कब्रे जिसे खोदा है रहा था वहाँ पर परिवार के लोग मौजूद है देखिए और देखे इस वक्त ड्रोन के जड़ी है ड्रोन के जड़ी है ड्रोन के जड़ी है ड्रोन पहली बार मुक्तार अंसारी के कवरस्तान के उपर ड्रोन ड्रोन की तस्वीरे ड्रोन की तस्वीरे जिरा दिखाए ड्रोन की तस्वीरे अब ड्रोन से है जो निगरानी रखी जारी है बिडियोग्राफी हो रही थी अब यहाँ पर देखिए देखिए हर किसी का नाम भी नोट किया जा रहा है डाइरी में यहाँ नाम भी नोट किया जा रहा है लगातार एक शक्स जो है यहाँ उपर चड़ गया है जिनसे कहा जा रहा है कि आप उतरिये आप उपर कैसे चड़ गया है आपके उपर F.I.R. दर दिखाईए चपल किस तरी के से लोग छोड़ के भाग है क्यों पुलिस ने सक्ति का इस्तमाल किया चपल की तस्वीरे दिखाईए यह चपल की वह तस्वीरे हैं जो यहां पर लोग छोड़ के भागे हैं क्योंकि अंदर लोग कवस्तान में जाने की कोशिस कर रहे थे पुलि उसके बाद लोग यहां से जब हटे पीछे की तरफ तो अपने अपने चपल यहां पर छोड़ रहा है और देखिए अब जो जैसे ही उड़ा पपली जो है पीछे की तरफ चली गई है पुलिस ने और कडाई कर लिया है बीम गाजीपूर बीम गाजीपूर कबस्तान के गेट पर मौझूद हैं और कह रही है कि अब कोई आए उसके खिलाफ कारवाई होगी जिनका लिस्ट में नाम है नियम से जो रहेंगे नियम के मुताबिक ही यहां पर काम होगा जिनका लिस्ट में नाम है जिनका मुक्तार अजारी परिजनों ने नाम दर्ज कराया है लिस्ट में उन्हीं को अंदर जाने दिया जाएगा यहाँ पर जो है कानून वेवस्ता दूरुस्त रखने के लिए जो लौन और से लगातार यहाँ पर आम लोगों से अपील कर रहा है कि शान्ती में उस्ता बनाई रखी जाए और देखिए पूरी सड़क खचा खच भरी हुए देखिए मेरे केमरा से सुनी लिया दाओ आपको टॉप एंगल से दिखाएंगे कि किस तरसे जब सुबह हम यहाँ पर छे बज़े रिपोर्टिंग करने पहुँचे थे तो यहाँ पर केमल पॉलिस मौजूद नदराई थी लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं हजारों की तदाद में जो लोग हैं उनके इस्थानी लोग हैं समर्ता के वो यहाँ पर मौजूद हो देखिए पॉलिस की मौजूदगी भी यहाँ पर दिखाए जारी हो की जारी देखिए सुनील यादो यह सीरी तस्विर दिखा रहे हैं आपको इस कबरिस्तान के बाहर की जहां पर की कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीक दी गई हैं यहाँ पर आर्दसेनिक बनों के जो जवान हैं सियाइसेप की तुकडियां हैं वो तेनाद की गई हैं और खोदी थी जो केए टेकर बबलू हैं वह से भी हमने कल बात की ती और एक बाद देखी फिर हम आपको यहां पर देखिए ऐक मौन साब में आपके बात कराता हूं उनको फिर पीरre केमड़ा वसले से बोड़ा कैमरा ही दर लेके आँए यहां पर मैं इस वक्ताइब के अंदर की तसवीरे दिखाने के लिए जाँ रहा हूं किता कविस्तान के अंदर की तस्वीरे देखिए बाहर तो पुलिस फोर्स की पूरी एर्रेजमेंट है लेकिन अंदर की जो प्रोसेस है वो आपको हम दिखा रहा है मौलवी साहब पहुंच गया है, मौलवी साहब तमाम प्रोसेस को अंजाम दे रहा है और हम एक एक तस्वीर आपको कविस्तान के अंदर की दिखा रहा है इस वक्त जो बॉड़ी है, जो शाव है मुक्तार अंसारी का वो उनके कवरे के पास रख दिया गया है और जाहिर तोर पे अगले कुछ मिनिट में जो आखरी नवाज है, वो आखरी नवाज पढ़ी जाएगी हूँ उसकी तयारी अंदर की जा रही है, मैं इस वक्त यहाँ से उमर अंसारी को देख पा रहा हूँ उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूँ, अब जल अंसारी को देख पा रहा हूँ और तमाम जो पढ़ीजर है मुक्तार अंसारी को उनको यहाँ से देख पा रहा हूँ और जिनको भी नवाज अदा करनी है जो आखिरी सलाम करना है मुक्तार अंसारी को वो मुक्तार अंसारी को अपना आखिरी सलाम कर सकते हैं लेकिन यह भीड़ यहां पर क्यों है क्योंकि जो शबी मुक्तार अंसारी की थी महमदाबाद में वो रॉबिन हुट की छबी जो यहा मुक्तार अंसारी की अदावत भी कई गैंगों के साथ हुई उनका भी हम जिक्र करेंगे लेकिन हम तस्वीरे दिखा रहे हैं इन सब के बावजूद मुक्तार अंसारी का जब काफिला 1992-2000 के दसक में निकलता था तो उनके काफिले में जो गुड़गे होते हैं तो असला लहर जाते हुए जाते थे तो यह सब जो तस्वीरे लोगों जिन लोगों ने दिखा है वो लोग आज यहां पर मुक्तार अंसारी की वो लोग यहां पर मौजूद है और इस भीड भीड जो पुलिस ने हल्का बल प्रयोक यहां पर किया है उसके बाद यह भीड छटी है यहां जडाँ यह वाइट तस्वीरे जए हमां अंदर की तस्वीर तो दिखा ही रहे अपने दर्शोकों को बाहर की भी थे पार जो है थोड़ा सा भीड कंट्रूल में हीए पुलिस ने यहां पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से सक्ती से निप्ता अंदर से मुक्तार अंसारी के परिजन आये, उमर अंसारी को हमने देखा, अफजाल अंसारी को हमने देखा, मुक्तार अंसारी के बड़े भाई सुभी बदला को हमने देखा, कि किस तरीके से वो बाहर आने के बाद यहाँ पर उन्होंने शांती के अपिल की पुलिस को भी हलका बलका इस्तमाल करना पड़ कि खिलाफ कारवाई की जाएगी अफायार दर्जोगा विडियोग्राफ मुक्तार अंसारी के भाई एक और भाई जो है यहाँ पर पहुंचे हुए है मुक्तार अंसारी के परिजन है शायद और इनको आगे की तरफ ले जाए पर बताईए एलेक्सन का समय है कोई भी नारेबाजी करेगा विडियोग्राफी हो रही है अफायार दर्ज किया जाएगा चेताओनी गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसारी के यह भाई है यह चचेरे विल्चेर आगे की तरफ बढ़ता हुआ जहां पर कबड़ खोदा गया है मुक्तार अंसारी का ठीक वहीं के तरफ जाते हुए और एक बार फिर से अनॉस्मेंट किया गया पुलिस के तरफ से बाहर की जैसे ही आखरी नवाज हो जाएगी सुपर्ते खाक हो जाएंगे मुक कुछी पल में इहां पर सुरुवात कर दिया जाएगा एक बार फिर से दिखाएगे जरा वाइट तस्वीरे जो पैत्रिक आवास है मुक्तार अंसारी का उस सड़क से लेकर कब्रस्तान के गेट तक और और दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मौ के तरफ से जो सड़क आती एक बार फिर से फिर से नारेबाजी हुई है पुलिस चिताओनी दे रही है फायार दर्ज होगा भीड ने पीछे से नारेबाजी की पुलिस ने चिताओनी पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई जहां से नारेबाजी हो रही है पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई देख सकते हैं पैरा मिलिक्ट्री फोसेस के जवान नारेबाजी जिदर से हुई है उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगाकर अपना हलमेट और सीधे हुआ आगे जाते हुए लेकर इसमत्र बहुत हैं के जाते हैं लेकर यहां पर की जिदे हैं पैर शुनिंदा लोग जो है परिवार के और कुछ इस्थानी लोग जो हैं वो यहांपर मोजूद है और बिल्कुल देखी यहां से माज 50 दूरी पर जहांपर भीड देख रहे हैं वहाँ पर मुक्तार अंसारी की जो कबर है उसे कल खोदा ग्यादा करीवन साड़े साथ फिट की जो कर्व थी और बिल्कुल उनकी कबर के सामने ही उनकी माता की उनके पिता की और उनके जो दूसरे निश्टदार है उनके खांदान के उनकी कबर वहाँ पर है और यहाँ पर बहुत अच्छा कारवाई है अब बस उनको दफनाने की तैयारी हो रही है मतलब जो मुसल्मानों के धरम होता है वो चीज हो रहा है अभी नहीं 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 अभी कर दास पंदर मिनिट लगेगा विटाएं जी वो यहां पर मुझूद थे और अब यहां पर आप देख सकते ह आ रहा है जो प्रशासिनी कदिकारी है वो भी यहां पर मौझूद है और भारी लोगों का जो हुझू में देखिए मैं आपको तस्विर दिखाता हूँ यह आगे में रोड की तरफ जो सड़क जा रही है यहां पर सेकडों की दादा हाथ में लोग मौझूद है कुछ दौरान भारी संख्या में समर्थकों की भीर उम्री रही जनाजे की नमाज के दौरान लोग कबरिस्तान के बीतर जाने के लिए होड मचाते दिखे बेटे उमर अंसारी और भाई अफजाल अंसारी की मौझूदगी में पूरी प्रक्रिया की गई लेकिन यह बाहर की चुनौती बहुत बड़ी है और वो इसलिए है क्योंकि लगातार वहाँ पर जो भीर है वो बढ़ती चली जा रही हो और ऐसे में कब्रस्तान के बाहर मौझूद भीर को समाला एक बड़ी चुनौती तमाम पुलिस प्रशासन के लिए और इसलिए बार बार आंसमेंट भी क बाती सुक के ब्रेकिंग यूसी कर लेंगे शराब भोटाला मामले में दिल्ली के परिवान मंत्री केलाज गहलोत को एडी ने समंस भेजा है इडी ने आज ही उन्हें पूछताज के लिए बुलाया और इस मामले में दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल समेट आमापनी पार्टी के नेता पहले ही गिरफतार हो चुके हैं इडी सुत्रों के मताबिक कैलाज गहलोत उस ग्रुप का हिस्सा थे जिन्होंने इस शराब नीती के मसौदे को तयार किया था और ये मसौदा साउथ के ग्रुप को लीक किया गया था बड़ी अफडेट अरविन केजरिवाल के बाद अब इडी का शुकंजा कैलाज गहलोत पर भी शराब गोटाला मामले में तस्ता हुआ नजर आ रहा है शराब गोटाला मामले में दिली के परिवार मंत्री कैलाज ग혈लोत को इडी ने समंस बेजा है इडी ने आज ही उन्हें पूश्टाज के लिए बुलाया है दीपफ आज ही कैलाज गयलोग को पूश्टाज के लिए बुलाया है कोई जानकारी कब तक महुंचेंगे दीपक कोर मेंबर्स में थे शराब मिती के मुश्टाज को इनोने तयार किया था और इसलिए भी पूश्टाज एडी की बहुत ज़रूरी हो जाती है बिल्कु निश्टाज में देखे अब तक जितने करदार भी यहां बचाहे हो जली के मुश्टाज के जिवार हो उनके साथ ही जितने बड़े बड़े राज्वें तक जो नेज़र थे उनको इडी अपने पूश्टाज के अलावा गिरसार कर सुकी अब एसे में पर चुरौती होगी उनके लिए भी को कि उनका सामना करना है और इस तरह से अब उनका समय का इंजार किया रहा है कि अपनी चाश्ट में यह पूरा रख सुकी है कि इस तरह से साथ गूरुप लॉबी को जो है फाइदा पोश्टाने के लिए पूरा प्लैन बनाया गया गय है तो उस पूरे माफिक उसमें यह कहना होगा कि यहाँ पर जो भूमिका उनकी है वो कहें गहीं पर इस भूमिका में गयनोद भी यहाँ पर और आज गूतियों को देश की सरवोच सम्मान भारत तत्री से सम्मानत त्या जाएगा और फिलाल तस्वीरे आप जो देख रहे हैं उसमें राश्पती द्रौपदी मुर्मू सम्मानत करते हुए आपको दिखाई दे रही है जिन चार्व लोगों को भारत तत्री दिया जा जावा बिहार के पूर मुर्मंत्री करपूरी ठाकुर और प्रशी वैग्यानिक डॉक्टर एमस स्वामी नाथन को भी देश के सरवोच सम्मान से सम्मानित किया जाएगा लेकिन तस्वीरे आप देख रहे हैं उदान मंची नरेंजर मोदी की वह दूदी की वह है उनके ठी जो दादा जी है चौदी चड़न से उन्हें दिया गया है और रिसीव करने के लिए उनके पोते अरल्डी के अध्याश पहुंचे हैं डॉक्टर मानकोंबू, सांबशिवन, स्वामी नाथन, मर्णो प्रांथ, उनकी पुत्री डॉक्टर नित्याराओ जी जी अभी अभी सब लोग जो बाहर के लोग हैं उनकी पास ही रखा गया है पुलिस के अधिकारी जो है वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद है और ये अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीर है मैं आपको सीज़ा पतार निगा रहा है फीचे हट ये नारे बाजी नहीं पीछे हट ये नहीं तो फाई यार दरज होगा परिजन भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग इस तरीके से खुर्दंग बाजी हा ना करे मोडल को जो रखा पर लगा हुआ है तो भीड को समझाते हुए पुलिस सक्ती से और दूसरी तरफ देखिए परामिलेट्री फोर्स की तस्वीर भीड के बीच में अंदर घुसते हुए परामिलेट्री फोर्स की तस्वीर लोगों को उहां पर समझाते हुए परामिलेट्री फोर्स की आप लोग सांत रहिए कि अपर लेखा इज़ आपना जगा लेखते हुए लोकल पुलिस जगा बनाने के लिए जो रसी है उस रसी पर लोग पार्मिल्ट्री फोसे के जवान एसस्बी के जवान जो है वो तैनाप होते हुए डेखे हर जगा पर देखे भीड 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 नारेबाजी कर दिविड को सांत करने के लिए कुछ लोग बोल रही तो कुछ लोग नार्यबाजी करते हैं हर जगा Carouse आखरी नवाज एफ पढ़ने की तैयारी हापर की जा रही है, मुख्तार अनसारी का जो आखरी नवाज वह पढ़ने की हापर तैयारी हो रही है, जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वद देख पा रहा हूँ, अगर युगल आप इधरत की तलफ पाएंगे तो पेड़ कुछ कम ह अवेबो तश्वीर रहें इधर से आगर हम तस्वीर दिखा पाएंगे खिक आप आप जो तस्वीर हैं देखिए देखिए लोग जो है इस दिवार पेटर चढ़ने चरने के कोशिस कर रहा है लेकिन वही पुलिस समझाती हुई पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें ऐसा हरकत ना करें जो प्रोसेस है अंदर सुपुर्ते खाक का वो प्रोसेस उस प्रोसेस की शुरुआत हो चुकी है उस प्रोसेस की शुरुआत हो चुकी है कि मुपनी होई की यहां से पुमिश को हटा ती हुई, यहांसे लोगों को हटाती हुई, हुए यहां पर आप देख पा एहां हुई, यहां से पुलिस यहाँ पर देखें यहाँ पर, देखें यहाँ पर, हम एक एक तस्वीर, एक एक तस्वीर, हाँ, एक एक तस्वीर हम आपको लगतार यहाँ पर दिखा रहे हैं, कबस्तान के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं, कबस्तान के बाहर की तस्वीर दिखा रहे हैं, कबस्तान के ब प्रॉसेस सुरू हो चुका है अंदर के तस्वीर आपको दिखा रहे हैं अंदर का प्रॉसेस देखिए सुरू हो चुका है जरा close shot पीड़ पौदे हैं सायद उतने अच्छी तरीके से विज्वल नहीं रिखा पा है जो लेकिन मैं इस वक्त अपने आपको से देख पा रहा हूँ जो अंदर का process है worst process की सुरुआति हाँ पर हो चुकी है कर देखिए मैं आपको सीरी यहां पर exclusive बातचीत कराता हूं सुपुर्दे खाग हो गया जो जानकारी मिल रही है एक शक्त समाधाद है सुपुर्दे खाग हो गया मुक्तारी अंसारी का हो चुका है देखिए यहां पर परिवार के लोग इस्थारी लोग यहां पर मौजूद अब देखिए धीरे धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मट्टी है वो उनके कबर पर डाली जा रही है देखिए यह सीधी तस्वीर है मैं आपको exclusive अंदर की दिखा रहा है कि आब यहां से लोग धीरे दीरे बापस बाहर निकलना शुरो हो रहा है तो देखिए यह स प्तार अंसारी का जो जो शब है वो यहां पर लाए जा सकता है और उसी के आसपास का समय था जब मुक्तार इस्थानी लोग जो है वो लगतार यहां पर भीड लगा हुए है पुलिस लगतार वो खराब ना हो और देखिये फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायद प कबर में वो तमाम चीजें जो है अंदर वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब देखना होगा कि जो परिबाहर है वो कितनी देर के भीतर जो है यहां से कबरिस्तान के बाहर निकले का और यह सब्सक्राइब लगतार जो पुलिस और प्रशासन है बो लगतार मोजूद के अंदर भी पुलिस के अधिकारी मौजूद हो यह कबरिस्तान की अंदर की तस्वीर है कि मैरे केमरा पसंद सुर्ण जादव आप केमरा का फोकस है बिल्कुश सामने आप जहां पर भीट देख रहा है वही पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खोदी गईती करीवन साड़े स फिट की उसके उनके ही पास में उनके रिष्टारों के उनके माता पिदा की कबरे उनका पुछ्टेनी यह कबरिस्तान है काली बाग जिसका नाम है काली बाग कबरिस्तान वहां पर भी जो है अब सुपुर देखाक मुक्तार अंसारी को कर दिया परिवार के रिष्टार दे कि सदर से जो है वो लगतार यहां पर मौझूद है देखे मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहां पर देख पा रहा हूँ कि यहां पर फातिया पढ़ने किया जो रितिरी जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को अभी किया जाएगा उसके लिए उहां पर पूरी तयारी की जा रही है फिलाल मुक्तार अंसारी के शव जो है उसके माता पिता के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में जो प्रॉसेस होता है वो प्रॉसेस अभी पूरी की जाएगी और इस प्रॉसेस के बाद ही मुक्तार अंसारी सुपृतिक हाग होंगे सुपृतिक हाग जैसे ही होंगे जितने भी लोग हैं यहाँ पर जो अंदर हैं मुक्तार अंसारी के रिलेक्टिब्स बाहर निकलेंगे उसके बाद जैसे ही बाहर निकलेंगे और उसके बाद यहां पर जो पस्थानिय लोग यहां पर जो मौजूर हैं वो अंदर जा सकेंगे पुलिस ने सकती का इस्तमाल कर रही है, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, जरा देखिए यह एक्स्कूजिव तस्वीरे, केवल निउस एक इन इंडिया पर, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, यहाँ पर देखिए, अब देखिए, पुलिस भीड को पीछे खदर इन लोगों से डील करती हुई, क्योंकि लगातार रुक रुक इसी भीड से लगातार भीड से इन लोगों को चेताओनी दी जा रही है कि तब तक बिड पीशे जाती है उसके बाद जैसे ही ढिलाई थोड़ा सा पारामिलिट्री فोसेस के जवान करते हैं उत्तव प्रद्षेश्पोलिस के जवान करते हैं उसके बाद उसके बाद तक बढ़ जो है यह पिर से आगे आजाती है तो तस्वीर हम आपको लगातार इहां पर दिखा रहा हैं नुस इचिन इंडिया पर एक्स्क्रूजफ़ूजिव तस्वीर हम आपको यहां पर दिखा रहा हैं लिए पीछे की। प्रक्रिया है उसकी वो सुरू हो रही है फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुसी भी पल यहां पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे यहां से देख पा रहा हूँ, मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं, वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शव के पास मौजूद हैं, जड़ा अगर क्रोल सौट आप दिखा पाएं, यूगल, हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है, क्योंकि पे अंसारी वहां पर शव के पास बैठा हुआ है, और मौलवी को भी हम यहां पर देख पा रहे हैं, जड़ा मेरे पास आईए, यूगल, हम से आप एक प्लोस सौट दिखा पाएंगे, जड़ा पैन करिए उस जगा, जहां पर हम देख पा रहे हैं, मौलवी को साहब को देख आईए, सिर पे पगड़ी है, और शव के पास बैठे हुए है, तो जहिर तोर पे जो फात्या पढ़ने की प्रक्रिया है, वो किसी भी पल सुरू हो सकती है, अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, अंदर की तस्वीरे की किस तरीके से कभ्स्तान में काफ वेदर कुछ लोगों इस वक्त हम काली बाग कभरिस्तान के बाहर मौजूद है और जो मुक्तार अंसारी का जो जनाजा है वो कभरिस्तान के अंदर पहुंच चुका है बाहरी पुलिस ठोर जो है वो यहां पर तेनात है इस्थानी लोग जो है जिनकी नजर में रॉबिन रपोर्ट में नारेवाजी हुए उनके परिवार के लोग भी लगातार यहां पर आम लोगों से अपील कर रहा है कि शान्ती में उस्ता बनाए रखी जाए और देखिए पूरी सड़क खचा-खच भरी हुए देखिए मेरे केमरा से सुनी लिया आदा हो आपको टॉप कि लिया पर तश्मीरे द्खाता हूं घर हम कर देखेंगे रहा है तो हम देखेंगे यहां पर जहां पर कि पोलिस पीज पी शी की जवान खड़े हुए यहू से मैं आपको तस्ويर जिकाता हुए बंदर की थोड़ीं तस्तित ड़िखाबी जहां पर यहां पर को परिंठी त पूरा परिवार है उनके चाहे भाई हो यह निकिए भतीजे हो वह तमाम लोग यहां पर अंदर रे परिवार के कुनवे के दूसरे लोग मौजूद है और यह उनका तरीके से पुष्टेने कभरिस्ताने यहां पर उनके पिता की उनकी माता की इसके लावा उनके दादा-पर-दादा की कबर यहां पर हैं। खूदी री थी, जो केयर टेकर बबलू है। जी मिनुफा डिया गया है और जाहिरत तौर्पे अगले कुछ मिनिट में जो अफिरी नावाज है, पढ़ी जाएगी हूँ उसकी तःआरी अंदर की जा रही है, मैं इस वक्त यहां से उवर अंसारी को देख पा रहा हहूँ जो मुक्तार अंसारी के छोटे पेटे हैं, उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूँ, अब जाल अंसारी को देख पा रहा हूँ और तमाम जो पड़िजर है मुक्तार अंसारी को उनको यहां से देख पा रहा हूँ जो वो तमाम प्रोसेस कर रहा है आखरी नवाज यहां पर पढ़ी जाएगी मुक्तार अंसारी और जैसे ही सुपर दिखाख होंगे अंकिता उसके बाद से ही यह जो तमाम भीड है उसके लिए गेट यहां से खोल दी जाएगी वो भीड एंटर करेंगे और जिनको भी नवाज अदा करनी है जो आखरी सलाम करना मुक्तार अंसारी को वो मुक्तार अंसारी को अपना आखरी सलाम कर सकते हैं लेकिन यह भीड़ यहां पर क्यों है क्योंकि जो शबी मुक्तार अंसारी की थी मुहमदाबाद में वो रॉबिन हुट की शबी जो यहां के लोगों को सहता करते थे बेटियों की साधी में जिस तरीके से वो मदद करते से केवल मुहमदाबाद में लेकिन अगर पुरुवांचल वासियों के अगर हम बात करें तो 1990 के दसक में 1980 के दसक में पहली बार मुक्तार अंसारी क्राइम की दुनिया में उन्होंने कदम रखा मुक्तार अंसारी की अदावद भी कई गैंगों के साथ हुई उनका भी हम जिक्र करेंगे लेकिन हम तस्वीरे दिखा रहे है इन सब के बावजूद मुक्तार अंसारी का जब काफिला 1990-2000 के दसक में निकलता था तो उनके काफिले में जो गुड़गे होते हैं वो असला लहराते हुए जाते थे तो यह सब जो तस्वीरे जिन लोगों ने दिखा है वो लोग आज यहां पर मुक्तार अंसारी की वो लोग यहां पर मुझूद है और इस भीड भीड जो पुलिस ने हलका बल प्रयोक यहां पर किया है उसके बाद यह भीड छटी है यहां पर जड़ा यह वाइड तस्वीरे जो हमां अंदर की तस्वीर तो दिखाई रहे है अपने दर्सकों को बाहर की भी एक बार तस्वीर दिखा दिए अब बाहर जो है थोड़ा सा भीड कंट्रोल में होई है पुलिस ने यहां पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से सक्ती से निप्ता अंदर से मुक्तार अंसारी के परज़न आए उमर अंसारी को हमने देखा, अफजाल अंसारी को हमने देखा, मुक्तार अंसारी के बड़े भाई सुभी बदला को हमने देखा कि किस तरीके से वो बाहर आने के बाद यहाँ पर उन्होंने शांती के अपिल की पुलिस को भी हलका बलका इस्तमाल करना पड़ा है और उसके बाद यहाँ पर भीड अब जो है कंट्रोल में आ चुका है अब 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 यहाँ से पुलिस पुलिस ने पुलिस ने यहाँ पर पुलिस ने यहाँ से चेतावनी दे दिया भीड को बड़ी खबर चेतावनी दे दिया कि एलेक्शन का समय है कोई भी नारे बाजी करता है तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी अफायार दर जोगा के परिजन है शायद परिजन और इनको आगे की तरफ ले जाए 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 जो लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसारी के ये भाई है ये चचेरे भाई है जिनके लिए गेट खुल गया है और वो वीलचेयर पर बैठे हुए है और वो इस वक्त करबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है क्योंकि आखरी नवाज जो है इस वक्त अदा की ज जाते हुएं और एक बार फिर से अनॉस्मेंट किया गया पुलिस के तरफ से बाहर की जैसे ही आखरी नवाज हो जाएगी सुपृते खाक हो जाएंगे मुक्तार अंसारी हर किसी को इजाज़त दी जाएगी कि अंदर वो कबस्तान में जाए आखरी सलाम वो कर सकते हैं आख दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मौग के तरफ से जो सड़क आती है वहां की तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे टॉप एंगल सौट हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से पुलिस की सकती के बाद पुलिस ने जो माइक से अनॉस्मेंट किया कि फाई आर दर्ज हो तरफ बढ़ती हुई देखे यह तस्वीरे एक्स्वीरे निजटी इंडिया पर जिधर से नारेबाजी हुई है पुलिस ने चेताओं नी दिया फाई यार दर्जोगा विडियोग्राफी हो रही है पुलिस उधर की तरफ आगे बढ़ती हुई भीड पीछे की तरफ हटती हुई यह एक्स्वीर तस्वीरे के वहला आप निजटी इंडिया पर देख सकते है परामिलिक्ट्री फोसेस के जवान नारेबाजी जिधर से हुई है उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगा कर अपना हलमेट और सीधे है कि जहां पर देखा रहा है जहां पर की कैमरा बसन आपको दिखाएंगे देखे सूनी लिया दो बिल्कुल अंदर की तस्वीर दिखाएंगे बाहर दिस तर से पूरी हुजूम यहां पर है पुलिस फोर्स है वैसे ही देखिए अंदर की तस्वीरे हम आपको दिखाते हैं यह कबरिस्तान के अंदर की तस्वीरे हैं यहाँ पर कि कुछ चुनिंदा लोग परिवार के और कुछ इस्थानी लोग वो यहाँ पर मुझूद हैं और बिल्कूल देखी यहां से महाज 50 मीटर की दूरी पर जहां पर भीड़ देख रहे हैं वहाँ पर मुक्तार अंसारी की जो कबर है उसे कल खोड़ा गयादा करीवन साड़े साथ फिट की जो कर्व ती और बिलमकुल कबर कैंप How Kate की पटा कि और अजो दूसर09 जो आपके निश्वडार है उनके खंदान के जो एंकर। को आपके है। यहां पर होगे ऐसके S fresco इंहां अभी उल्क आए ऑनों की तैयारी हो हो रही हैああ जो यह निय éo लोग जो बाहर के नों यह तोड़ा बड़ेगा है अभी उनका जो जनाजह है वह वह बिल्कुल अभूर के पास ही रखा गया है पोल्स मेल्स के अधिकारी जो है वो भी इस कब्रिस्तान के अंदर मौझूद है और यह अंसारी परिवार का पुष्टेनी कब्रिस्तान है जिसकी तस्वीर है माँ को सीज़े लगतार निगा रहे है जो हूँ कर रहे हैं उनको समझाइए अब रेकॉर्डिंग हो रही है वीडियोगाफी हो रही है फायार दर पारिजन भी रिकवेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग इस to तरीके से grow़ रही है अचार संकीता है Mindy Kejama Re nghi लगा हुआ है मेडाल कोड़ी हो रही है चारो तरफ से रिकौर्डिंग हो रही है और चारों चरफ से रिकॉर्डिंग हो रही है उप्र से दाए से बाइ से हर जड़त से वीडियो रेकॉर्डिंग हो रही है तो किसी भी वक्त यहां आउट आउट पर्फोल हुआ तो एपायार दर्ज कर ली जाएगी तो भीड को समझाते हुए पुलिस सकती से और दूसरी तरफ देखिए परामिलेट्री फोस की तस्वीर भीड के बीच में अंदर घुसते हु हुआ के अब एपके खिलाफ कड़ी कारभाई की जाएगी लोकल पुलिस करेगी कड़ी कारभाई बीड को सामत करने के लिए कुछ लोग बोल रहा है तो कुछ लोग नारभाजी कर रहा है हर जगा इस तरीके से कुछ हुर्दंगी होते हैं और इन हुर्दंगी के रहाफी Calling दर्च करती है पुलिस लोकल पुलिस के अलादिकारी जिस तरीके से लगतार चेटाओ नहीं दे रहे हैं लगतार जिस तरीके से कह रहे हैं अंदर जो है अंदर बी कवستान के अंदर चहर पर चुरू हो गए साहईड जो आख IU नवाज जा रही है वह अब पढ़ी जा रही है वह अब पढھिणे की तैयारी हापन की जा रही है मुख्तार अंसारी का आखरी नवाज है वो पढ़ने के अपर तग्यारी हो रही है जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक्त देख पा रहा हूँ अगर यूगल आप इधरत की तरफ आएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगर हम तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखिए देखिए लोग जो हैं इस दिवार पर चड़ने कब्रस्तान के दिवार पर गब्रस्तान के पेड़ों पर चड़ने की कोशिस कर रहा है लेकिन वही पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें जो प्रोसेस है अंदर सुपुर्ते खाक का वो प्रोसेस उस प्रोसेस की शुरुवात हो चुकी है जो हम यहां से तस्वीर दिख पा रहे हैं अगर आप लोगों को हटाती हुई यहां पर आप देख पा रहे हैं यहां से पुलिस यहां पर देखें यहां पर हम एक एक तस्वीर एक एक तस्वीर हम आपको लगातार यहां पर दिखा रहे हैं कभस्तान के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं कभस्तान के बाहर की तस्वीर दिखा रहे हैं कभस्तान के बाहर का जो महौल ताप से थोड़ी ज़र पहले जिस तरीके से नारेबाजी हो रही थी खुद मुक्तार अंसारी का जनाजा जो है शव जो है आगे बढ़ नहीं पा रहा तक काफी मशक्कत करनी पड़ी मुक्तार अंसारी के परिजनों को काफी मशक्कत करनी पड़ी यहां के local police को और देखें यहां पर paramilitary force आगे की तरव भीड में बढ़ती होई जिससे की भीड कंट्रोल में रहे law and order situation खराब ना हो अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है करबस्तान के अब अंदर की तस्वीर हैं आपको दिखा रहा है अंदर का प्रोसेस देखिए सुरू हो चुका है जरा close shot पीड पौदे हैं सायद उतने अच्छी तरीके से विज्वल नहीं रिखा पा है जो लेकिन मैं इस वक्त अपने आपको से देख पा रहा हूं जो अंदर का प्रोसेस है वोस्प्रोसेस की सुरूआति हाँ पर हो चुकी है ओवर टू आनंद देखिए मैं आपको सीधी यहाँ पर exclusive बातचीत कराता हूं सुपुर्दे खाग हो गया जो जानकारी मिल रही है सुपुर्दे खाग हो गया मुक्तारी अंसारी का और किती देर पहले हुआ है तो देखिए यह बता रहा है कि सुपुर्दे खाग हो चुका सीधी तस्वीर है मैं आपको exclusive अंदर की दिखा रहा है कि आप यहाँ से लोग दीरे दीरे बापस बाहर निकलना शुरू हो रहा है तो देखिए यह सीधी तस्वीर है मुक्तार अंसारी का जो जो शब है वो यहाँ पर लाए जा सकता है और उसी के आसपास का समय था जब मुक्तार इस्थानी लोग जो है वो लगतार यहाँ पर भीड लगा हुए है पुलिस लगतार अब वो खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायद पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस रसमोती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में उस तमाम चीजे जो है अंदर वो पर्रख्रिया पूरी हो चुकी है और अब देखना होगा कि जो परिबाहर है वो कितनी धेर के भीतर जो है यहां से कबरिस्तान के बाहर निकलेगा और यह सरक पे लगतार जो पुलिस और प्रशासन है वो लगतार मुझूद है अंदर भी पुलिस के अधिकारी मुझूद है कबरिस्तान की अंदर की तस्वीर ह केमरा का फोकस है बिल्कुश सामने आप जहां पर भीट देख रहा हैं वही पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खोदी गईती करीवन साले साथ फिट की उसके उनके ही पास में उनके रिष्टारों के उनके माता पिदा की कबरे उनका पुष्टेनी यह कबरिस्तान है काली बाग जिसका नाम कालीबा कबरिस्तान वहां पर भी जो है अब सुपुर्देखाग मुक्तार अंसारी को कर दिया के परिवार के रिष्टार देखिए जो मौझूद है और यहां पर देखिए जो एक प्रक्रिया रस्म होती है उसके बाद वो यहां पर फूरी की जारी है तो यह स देखें मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपुर्देखाग नहीं हुआ है सुपुर्देखाग नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहां पर देख पा रहा हूँ कि यहां पर फातिया पढ़ने किया जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को अभी किया पिता के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता पिता का शौव है उहां पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे हैं यह कबरस्तान खांदानी कबरस्तान है मुक पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई जरा देखिए यह एक्स्कूजिव तस्वीरे केवल न्यूसेटी इंडिया पर पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई यहाँ पर देखिए अब देखिए पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई यह कह रही है कि आपको जाना पड़ेगा पीछे आप लोग यहाँ नहीं रहे सकते हैं कोई कब्रस्तान के दिवार पे नहीं चड़ ज़क सगा है, कोई कब्रस्तान के दिवार के ग्रिल के आसपास भी ना रहा है, पीशे हटी है आप लोग, पुलिस यहाँ पर सक्ती से इन लोगों से डील करती हुई, क्योंकि लगातार रुक रुक इसी भीड से लगातार भीड स इन लोगों को चेतावनी दी जा रही है कि Model Code of Conduct यहाँ पर लागू है यहाँ पर आचार संगीता लागू है अगर भीड की भीडियोग्राफी हो रही है जो लोग भी नारेबाजी करेंगे उनके खिलाफ F.I.R. दर्ज की जाएगे भीड पीछे जाती हुए तो तस्वीरे हम आपको लगातार यहाँ पर दिखा रहा है News 18 इंडिया पर exclusive तस्वीरे हम आपको यहाँ पर दिखा रहा है भीड पीछे की दूसरे परिजन है वो फिलाल दूसरे तरफ यहाँ पर कर्वस्तान में आये है यहाँ पर देख पा रहा है हम जो मुक्ताल अंसारी के परिजन है वो दूसरे तरफ आए है अब ऐसा लग रहा है कि फातिया पढ़ने की जो प्रक्रिया है उसकी वो सुरू हो रही है फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुसी भी पर यहाँ पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे यहां से देख पारा हूँ, मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं, वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शव के पास मौजूद हैं, जड़ा अगर क्रोल सौट आप दिखा पाएं यूगल, हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है, क्योंकि पौदे होते हैं, लेकिन ये तस्वीरे जड़ा आप देखिए, और कब्र के पास फिलाल हम देख पा रहे हैं कि मुखतार अंसारी का बेटा, उमर अंसारी, वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है, और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, जड़ा मेरे पास ठली की जो प्रक्रिया है, वह किसी भी पल सुरू हो सकती है, अंदर की तस्वीरे, अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, अंदर की तस्वीरे कि किस तरीखे से कब्रISTान में काफी मुश्किल हुई है, क्योंकि पेड़ पास बैखिए है। पहुंच चुका है बहारी पुलिस फोर जो है वो यहां पर तेनात इस्थानी लोग जो है जिनकी नजर में रॉबिन हुटते मुक्तार अंसारी वो यहां पर आप देख सकते हैं चाहे छोटे हों बड़े हों बुजर्गों तमाम लोग यहां पर इखटा हैं लोग सेलफी ले किस तरह से जब सुबह हम यहां पर छे बजे रिपोर्टिंग करने पहुंचे थे तो यहां पर केबल पुलिस मौजूद नदराज थी लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं हजारों की तादाद में जो लोग हैं उनके इस्थानी लोग हैं समर्ता के वो यहां पर मौजूद कि यादो यह सीरी तस्विर दिखा रहे हैं आपको इस कबरिस्तान के बाहर की जहां पर की कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीक दी गई है यहां पर आर्दसेनिक बनों के जो जवान हैं सी आई सेप की तुकडियां हैं वो तेनाद की गई हैं और यहां पर देख सकते हैं म लिए जो केयर टेकर बबलू है उसे भी हमने कल बात की ती और एक बाद देखी फिर हम आपको फिर हम आपको यहाँ पर देखें अक बुलेमा काउंसिल के एक बॉलाना साब भी यहां पर है मैं आपके बात कराता हूं उससे सिधे पेरे कैमरा वंसल से तो लोगों को दिखाने के लिए जा रहा हूँ अंकीताय कर्विस्टान के अंदर की तस्वीर देखिए बाहर तो पुलिस फोर्स की पूरी एरेजमेंट है लेकिन अंदर की जो प्रॉसस है वह आपको दिखा रहा है मौलवी साहब पहुंच गया है मौलवी साहब वो तमाम प्रोसेस को अंजाम दे रहा है और हम एक एक तस्वीर आपको कबस्तान के अंदर की दिखा रहा है इस वक्त जो बॉडी है जो शाव है मुक्तार अंसारी का वो उनके कबर के पास रख दिया गया है और जाहिर तोर पे अगले कुछ मिनिट में जो आखरी नवाज है वो आखरी नवाज पढ़ी जाएगी हूँ उसकी तयारी अंदर की जा रही है मैं इस वक्त यहां से उमर अंसारी को देख पा रहा हूँ जो मुक्तार अंसारी के चोटे बेटे है उसके बाद से ही यह जो तमाम भीड है उसके लिए गेट यहां से खोल दी जाएगी वो भीड एंटर करेंगे और जिनको भी नवाज अदा करनी है जो आखरी सलाम करना मुक्तार अंसारी को वो मुक्तार अंसारी को अपना आखरी सलाम कर सकते है लेकिन ये भीड यहाँ पर क्यों है, क्योंकि जो शबी मुक्तार अंसारी की थी, मुहमदाबाद में वो रॉबिन हुड की शबी, जो यहाँ के लोगों को साहिता करते थे, बेटियों की साधी में जिस तरीके से मदद करते थे, केवल मुहमदाबाद में, लेकिन अगर गटित अपराद होता था उसमें मुक्तार अंसारी का नाम आते रहता था मुक्तार अंसारी की अदावत भी कई गैंगों के साथ हुई उनका भी हम जिक्र करेंगे लेकिन हम तस्वीरे दिखा रहे हैं इन सब के बावजूद मुक्तार अंसारी का जब काफिला 1990-2000 के दसक में निकलता था तो उनके काफिले में जो गुड़गे होते है ते वो असला लहराते हुए जाते थे तो ये सब जो तस्वीरे जिन लोगों ने दिखा है वो लोग आज यहां पर मुक्तार अंसारी की वो लोग यहां पर मुझूद है और इस भीड भीड जो पुलिस ने हलका बल प्रयोक यहां पर किया है उसके बाद यह भीड छटी है यहां पर जरा यह वाइड तस्वीर है जो हमां अंदर की तस्वीर तो दिखाई रहे अपने दर्सकों को बाहर की भी एक बार तस्वीर दिखा दीजा बाहर जो है अब बाहर आने के बाद यहां पर उन्होंने शांती के अपिल की पुलिस को भी हलका बलका इस्तमाल करना पड़ा है और उसके बाद यहां पर जो है भीड अब जो है कंट्रोल में आ चुका है अब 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 यहां से पुलिस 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 ने पुलिस ने यहां पर पुलि मुक्तार अंसारी के परिजन है परिजन है और इनको आगे की तरफ ले जाए पर बताईए एलेक्षन का समय है कोई भी नारे बाजी करेगा विडियोग्राफी हो रही है फाई यार दर्च किया जाएगा चेतावनी गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसारी के यह भाई है यह चचेरे भाई है जिनके लिए गेट खुल गया है और वो विल्चेयर पर बैठे हुए है और वो इस वक्त करबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है क्योंकि आखरी नवाज जो है इस वक्त अदा की जाएगी और वो अंदर जाते हुए यहाँ पर देखे गेट खुल गया गेट बंद हो गया सुपरते खाक को जाएंगे मुक्तार अंसारी हर किसी को अज़ाज़त दी जाएगी कि अंदर वो कःबशष्तान में चाहिए आखरी सलाम वो कर सकते हैं आखरी नवाज वो भी बढ़ सकते है लेकिन इस वक्त जितने भी तरीके से पुलिस की सकती के बाद पुलिस ने जो माइक से अनॉसमेंट किया कि F.I.R. दर्ज हो सकती है चुनाओ का वक्त है और ये तमाम तस्वीरे वाइड तस्वीरे हम आपको दिखा रहा है एक पर फिर से फिर से फिर से नारेबाजी हुई है पुलिस चिताओनी दे रही है F.I.R. दर्ज होगा भीड ने पीछे से नारेबाजी की पुलिस ने चिताओनी पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई जहां से नारेबाजी हो रही है पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई नारेबाजी जिदर से हुई है उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगाकर अपना हलमेट और सीधे हुआ आगे जाते हुए देगे जाते हैं यहाँ जिदर कबरिस्तान के बहार की तस्वीर हैं जहां पर की परिबार के और कुछ स्थानी लोग वो यहां पर मुझूद है और बिल्कुल देखी यहां से माज 50 मीटर की दूरी पर जहां पर भीड देख रहे हैं वहाँ पर मुक्तार अंसारी जो कबर है। उसे कल खोड़ा ग्यादा करीवन 140.500 फिट की जो कर्भ थी, और बिल्कुल उनकी कबर के सामने ही उनकी माता की, उनके पिता की और उनके जो दूसरे रिष्टदार हैं, उनके खांदान के, उनकी कबर वहाँपर है। और यहां पर देखी थोड़ी दे के बाद ही जो अन्ती मिलिती रिवाज हैं, वो यहां पर शुरू होंगे और उसके बाद सुपुर्दे खाक के बाद यहां पर जो आम लोग हैं उनके वह भी यहां पर आने की अनुमती दी जा सकती है, अलग यह प्रशासन के उपर है बहुत अच्छा कारवाई है अब बस उनको दफनानी की तैयारी हो रही है मतलब जो मुसल्मानों के धरम में होता वो चीज हो रहा है अभी नहीं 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 अभी 10-15 मिनिट लगेगा जी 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 अभी सब लोग जो बाहर के लोग हैं उनलोग आएंगे मिटी दें उसके बा किस तरह से सुपुर्देखाक की कारवाई में अभी थोड़ा वक्त रगेगा अभी उनका जो जनाजा है वो बिल्कुल उनकी कबर के पास ही रखा गया है पोलिस के अधिकारी जो है वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद है और यह अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीर है माँ को सीज़े लगारा है जो हूँ कर रहे हैं उनको समझाइए अब रिकॉर्डिंग हो रही है वीडियोग्राफी हो रही है फायार दर्ज होगा पुलिस सक्ति से पट रही है जरह यह तस्वीर दिखाईए पीछे हट यह अचार संगीत क्या से पीछे हट यह रही है पीछे हट यह नारेबाजी नहीं पीछे हट यह नहीं तो अरफायार दर्ज होगा पारिजंग भी रिकुस्ट कर रहे हैं कि आप लोग इस तरीके से अब बदाग बाजी कि ना करे और आज़ा हूँ है उडल कोडर अँड़ा लगा हुआ है र भीड को समझ्झाते हुए, पुलिस शक्ति से और दूसरे तरफ देखिए, परमलेट्री फोर्स की तस्वीर, भीड के बीछ में अंदर घुसते हुए, लोगों को उहां पर समझ्झाते हुए, परमलेट्री फोर्स की आप लोग सांत रहिए, अंदर की प्रोसेस, अंदर की प्रक्रिया हो जाने दीजिए, कोई रसी के इस तरफ ना आए, रसी के इस तरफ आते हैं, जो ब्रस्ति करते हैं, आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी, लोकल पुलिस करेगी कड़ी कारवाई, दूसरी तरफ य अनुहें जगा बनाने के लिए कह गई है, जो रसी है, उस रसी पर पार मिल्टरी फोसेस के जवान, SSB के जवान जो है, वो तैनाब होते हुए, देखे, हर जगा पर, देखे, भीड भीड होई, भीड होई, भीड होई, भीड ने नारे बाजी कर दी, भीड को सांत करने के ते लिए कुछ लोग बोल आने के लिए, जो कुछ लोग लोग नारे बाजी कर दे, हर जगा इस तरहिके से कुछ हुर्दंगी होते हैं और इन हुर्दंगी के खिलाफी, F AIR दर्च करती है पुलिस, लोकल पुलिस के अलादिकारी, जिस तरहिके से लगातार चेताउनी दे इस तरीके से कह रहे हैं और धेके अंदर झो हैं अंदर भी कवंशताम चुरुआ होगा जो आंधरी नओज है वो अब हम पढ़ीchine की पढ़ी जा रही है मुगतार अंसारी का जो आखरी नवाज है वो पढ़ने के अपर तग्यारी हो रही है जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक देख पा रहा हूँ अगर यूगल आप इधरत की तरफ आएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगर हम तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखिए देखिए लोग जो हैं इस दिवार पे चड़ने कब्रस्तान के दिवार पे गब्रस्तान के पेड़ों पे चड़ने की कोशिस कर रहा है लेकिन वहीं पुलिस समझाती हुई पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें ऐशा हरकत ना करे, जो प्रोसेस है अंदर, सुपुर्टेखाग का, वो प्रोसेस, उस प्रोसेस की शुरुव won हो चूकी है, उस प्रोसेस की शुरुव हो चूकी है, जो हम यहाँ से तस्वीर देख पा रहे हैं और जो जर्ण complosse तस्वीर अंदर की जो आप आगर आप अँसा कुछ दिएस लोगों से को नाथ करती लूगों को रिखाएं सोब्लिस को घटाते हुई January यह हम एक एक तस्वीर हम आपको लगातार यह एक पर दिखा रहे हैं कमिरस्तान के अंदर के कफ़तान के बाहर की तस्वीर दिखा रहा है कवस्तान के बाहर का जो मखौल से थोड़ी जर्पहले जिस तरीका रिबाजी हो रही थी अब खुद मुक्तार अंसारी का जनाजा जो है इस फो आगे बढ़ा नहीं पा रहा उस नार्यबाजी को कंट्रोल करने के लगातार कंट्रोल करने की कोशिस हो रही है और उस भीड में आगे पैड़ा मुलिट्री फोसेज जो है अंदर दाखिल होती हुई जिससे की भीड कंट्रोल में रहे, लॉग और सिट्वेशन खराब ना हो अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है, करबस्तान के अंदर की तस्वीर हैं आपको दिखा रहा है अंदर का प्रोसेस देखिए सुरू हो चुका है, जरा क्लोस सॉट पेड़ पौदे हैं सायद अच्छी तरीके सां विज्वल नहीं रिखा पा है, जो लेकिन मैं इस वक्त अपने आपको से देख पा रहा हूँ जो अंदर का प्रोसेस है, वर्स प्रोसेस की सुरुवाति हाँ पर हो चुकी है, ओवर टू आनंद देखिए, मैं आपको सीधी यहाँ पर एक्स्क्लूजी बातचीत कराता हूँ, सुपर्दे खाक हो गया, जो जानकारी मिल रही है, शक्त समाधात है, सुपर्दे खाक हो गया, मुक्तारी अंसारी का, और किती देर पहले हुआ है, तो देखिए, यह बता रहा है कि निकलेंगे, जो मत्टी है, वो उनके कब्र पर डाली जात रही है, देखिए, यह सीधी तस्वीर है, मैं आपको एक्स्क्लूजी वंंदर की दिखा रहा है, कि आप यहां से लोग दीए दीए बापस बाहर निकलना, शुरू रहा है, तो देखिए, यह सीधी तस्वीर है, जो है मुक्तार अंसारी का जो जो शब है वो यहाँ पर लाए जा सकता है और उसी के आसपास का समय था जब मुक्तार इस्थानी लोग जो है वो लगतार यहाँ पर भीड लगाए हुए है पुलिस लगतार अब वो खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कावाई अंदर शायद पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस रस्मोती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में वो तमाम चीजे जो है अंदर वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब देखना होगा कि अब बाद कि कितनी देर के भीतर जो है यहां से कबरिस्तान के बाहर निकले और यह सरक पे लगतार जो पुलिस और परशासन है वो लगतार मौजूद हैं अंदर भी पुलिस के अधिकारी मौजूद हो कि कबरिस्तान की अंदर की तस्वीर है कि मैंने केमरा पसंद सुर्ण जादवाप केमरा का फोकस है बिल्कुर सामने आप जहां पर भीट देख रहा हैं वहीं पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खो दी गई थी करीवन साले साथ फिट की उसके उनके ही पास में उनके रिष्टारों यहां पर देखिये जो एक प्रक्रिया रश्म होती है उसके बाद वो यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहा हैं न्यूज एटी इंडिया पर कि किस तरसे यहां पर परिवार के सदर्स जो है वो लगतार यहां पर मौजूद है देखें मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है जो है उसके माता पिता के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता पिता का शौव है उहां पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे है यह कबरस्तान खांदानी के परिवार का अंसारी परिवार का और जो फात्या पढ़ने की जो प्रोसेस होता है वो प्रोसेस अभी पूरी की जाएगी और इस प्रोसेस के बाद ही मुक्तार अंसारी सुपूर्टेखाक होंगे सुपूर्टेखाक जैसे ही होंगे जितने भी लोग हैं यहां पर जो अंद पुलिस ने सकती का इस्तमाल कर रही है, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, यहां पर देखिये, अब देखिये, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, यहां पर देखिये, आप देखिये, पुलिस भीड को पीछे खदरती लोगों से डील करती हुई क्योंकि लगातार रुक रुक इसी भीड से लगातार भीड से इन लोगों को चेतावनी दी जा रही है कि तब तक ये भीड फीर पीशे जाती है उसके बाद जैसे ही ढिलाई थोड़ा सा पडिरा मेन beginnerly forces के जवान करते हैं उत्ता पदैस पोलिस के जवान करते हैं। उसके बाद उसके बाद जो है ये भीड एक बार फिर से आगे आजाती है। तो तस्वीरे हम आपको लगातार यहां पर दिखा रहे हैं, न्यूज एटिन इंडिया पर एक्स्क्लूजिव तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहे हैं, फिर पीछे की तुसरे परिजन हैं, वो फिलाल दूसरे तरफ यहां पर कर्भिस्तान में आए हैं, यहां पर मैं जो तस्वीरे यहां से देख पारा हूँ, मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं, वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शौ के पास मौजूद हैं, जड़ा गरा क्रोल सौट आप दिखा पाएं, यूगल, हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है क्योंकि पेड़ अंसारी वहाँ पर शौ के पास बैठा हुआ है, और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, जड़ा मेरे पास आईए, यूगल, हाँ से आप एक प्लोस सौट दिखा पाएंगे, जड़ा पैन करिए उस जगा, जहाँ पर हम देख पा रहे हैं, मौलवी को साहब को लगातार दिखा रहे हैं, अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से कब्स्तान में काफी मुश्किल हो रहा है, क्योंकि पेड़ पौदें यहाँ पर लगातार है, लेकि हम कब्र के बास बिखेंगे हैं, जो फातिया गया है, उनके बेटे अभी हमने देखा, यहाँ पर आके गम मुक्तार अंसारी यहाँ पर आप देख सकते हैं, चाहे छोटे हों, बड़े हों, बुजर्ग हों, तमाम लोग यहाँ पर इखटा हैं, लोग सेलफी ले रहे हैं, वीडियो यहाँ पर बना रहे हैं, वो आखरी पल कैद करना चाहते हैं, यहाँ पर समाजबादी पाटी के पूर बनेता भी पहुचेते हैं, और यहाँ पर मुक्तार अंसारी के सपोर्ट में नार्यवाजी वही हैं, उनके परिवार के लोग भी लगातार, यहाँ पर आम लोगों से अपील कर रहे हैं, कि शान्ती में उस्ता बनाए रखी जाए, और देखिए, पूरी सड़क खचा जहां पर दिखाए जारी हो, में देखिए, आपको यहाँ से तस्ватीरे दिखाता हूँ, अगर हम देख पाएं, तो देखिए, यहाँ पर की प्व एसी की जवान घड़े हुए, यहाँ से मैं आपको तस्विरे दिखाता हूं, देखिए अंदर की थोड़ी तस्विरे मेरे, केपरमसन आपको दिखाएंगे यह तसीरे एक्स्क्लूजिव जहांपर की जो सुपरदेखाग की कारवाई है वो की जानी देखिए सुनील यादो यह सीरी तस्विरे दिखा रहे हैं आपको इस कबरिस्तान के बाहर की जहांपर की कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीक दी ग उनकी माता की इसके लावा उनके दादा पर दादा की कबर यहां पर नहीं/. पुलेमा काउंसिल के एक मौलाना साब भी यहाँ पर है, मैं आपको बात कराता हूँ उन से सिरे, पेरे कैमरा वसल से वो लोगो ठोड़ा कैमरा इज़र लेके आँ यहाँ पर, सादिक साब क्या कहना चाहेंगे, आप बहुत सारे लोग यहाँ पर आएं, मुक्सारांधारी के मैं इस वक्ट कवश्थान के अंदर की तस्वीरे दिखाने के लिए जा रहा हूं, अंखिता तो पुलिस फॉर्स की पूरी अरेजिमेंट है, लेकिन अंदर की जो प्रोसेस है, वो आपको हम दिखा रहा है, मौलबी साहब पहुंच गया है, मौलबी साहब वो तमाम प्रोस वो आखरी नवाज पढ़ी जाएगी उसकी तयारी अंदर की जा रही है मैं इस वक्त यहां से उमर अंसारी को देख पा रहा हूँ जो मुक्तार अंसारी के छोटे बेटे हैं उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूँ अब जल अंसारी को देख पा रहा हूँ और तमाम जो अकिता उसके बाद से ही यह जो तमाम भीड है उसके लिए गेट यहां से खोल दी जाएगी वो घीर एंटर करेंगे और जिनको भी नवाज अदा करनी है जो आखरी सलाम करना मुकतार अंसारी को आपना आखरी सलाम कर सकते हैं लेकिन ये भीड यहां पर क्यों है, क्योंकि जो शबी मुक्तार अंसारी की थी, महम्दाबाद में वो रॉबिन हुट की छबी, जो यहां के लोगों को सहता करते थे, बेटियों की साधी में जिस तरीके से, वो मदद करते थे, केवल महम्दाबाद में, लेकिन अगर पुरु अगर पुर्मव, गाजीपूर, आजमगड में जो संगटित अपराद होता था, उसमें मुक्तार अंसारी की अदावद भी कई गैंगों के साथ हुई, उनका भी हम जिक्र करेंगे, लेकिन हम तस्वीरे दिखा रहे हैं, इन सब के बावजूद, मुक्तार अंसारी का जब क नहीं हैं, लेकिन जिनके नजर में रॉबिन हुट की तस्वीरे थी, मुक्तार अंसारी की, वो लोग यहाँ पर मौजूद हैं, और इस भीड, भीड, जो पुलिस ने हलका बल प्रयोक यहाँ पर किया है, उसके बाद यह भीड छटी हैं यहाँ पर, जरा यह वाइड तस्वीर तो दिखाई रहे अपने दर्सकों को, बाहर की भी एक बार तस्वीर दिखा दीजाएं, बाहर जो है, थोड़ा सा भीड कंट्रोल में होई है, पुलिस ने, यहाँ पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से, सक्ती से निप्ता, अंदर से मुक्तार अंसारी के परिजन करना पड़ा है और उसके बाद यहाँ पर जो है, बिड़ को बेर धी एक बार तस्वीर कि दिखाईएं, पबार अंसारी के एक और भाई, यहाँ पर पहुच गया है, अप्धार अंसारी के विलचेर पर दीजे, विलचेर की तस्वीरियविदा है मुक्तार अंसारी के एक और भाई यहाँ पर पहुँच गए है विल्चेर पर यहाँ पर पहुँचे हुए है मुक्तार अंसारी के परिजर है सायद परिजर और इनको आगे की तरफ ले जाए पर मताये एलेक्शन का समय है कोई भी नारे बाजी करेगा विडियोग्राफी हो रही है फाई यार दरच किया जाएगा चेताओनी गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसारी के यह भाई है यह चचेरे भाई है जिनके लिए गेट खुल गया है और वो वीलचेयर पर बैठे हुए है और वो इस वक्त करबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है क्योंकि आखरी नवाज जो है इस वक्त अदा की जाएगी और वो अंदर जाते हुए यहाँ पर देखे गेट खुल गया गेट बंद हो गया वीलचेयर पर हम देख पा रहे है वीलचेयर आगे की तरफ बढ़ता हुआ जहां पर कब्र खुदा गया है मुक्तार अंसारी का ठीक वहीं के तरफ जाते हुए और एक बार फिर से अनाउस्मेंट किया गया पुलिस के तरफ से बाहर की जैसे ही आखरी नवाज हो जाएगी सुपर्तेखाक हो जाएगे मुक्तार अंसारी हर किसी को इजाज़त दी जाएगी कि अंदर वो कब्स्तान में जाए आखरी सलाम वो कर सकते हैं आखरी नवाज वो भी पढ़ सकते है लेकिन इस वक्त जितने भी रिलेटिवस हैं वो मुक्तार अंसारी के वो अंदर पहुँच चुके हैं और जो प्रॉसेस है आखरी नवाज का वो कुछी फायार दर्ज हो सकती है चुनाओ का वक्त है और ये तमाम तस्वीरे वाइड तस्वीरे हम आपको दिखा रहा है फिर से नवाजी हुई है पुलिस चितावनी दे रही है फायार दर्ज होगा पुलिस चितावनी दे रही है, फायार दर्ज होगा, भीड ने पीछे से नारेबाजी की, पुलिस ने चितावनी पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई, जहां से नारेबाजी हो रही है, पुलिस ने पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई, जहां से नारेबाजी हो रही है, उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर, सिल्ड लेकर, हथियार लेकर, क्याप लगाकर, अपना हलमेट और सीधे हुआ आगे जाते हुए कि जहां पर जाते हुए हम सीधे कबरिस्तान के बाहर की तस्वीरे आपको दिखा रहा है, जहां पर की कैमरा बसंद आपको दिखाएंगे, बाहर दिस तर से पूरी हुजूम यहाँ पर है, पुलिस फोर्स है, बैसे देखिए अंदर की तस्वीरे हम आपको दिखाते हैं, यह कबरिस्तान के अंदर की तस्वीरे हैं, यहाँपर की कुछ चुनिंदा लोग जो है, परिवार के और क फिट की गपर आने की अनुमती दी जा सकती है लिए क्या नहीं का अशबिञेए है मतलब जो मुसलमानों के धर्म होता वो चीज हो रहा है अभी नहीं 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 है अभी तरह से सुपर्देखाग की कारवायी में थोड़ा वक्त रगेगा अभी उनका जो जनाजा है वह विलकोल उनकी कबर के पास ही रखा गया है पुलिस के अधिकारी जो है वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद है और ये अंसारी परिवार का पुछ्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीर है मापको सीज़े लगतार निगा रहा है प्राइम लेक्टी फोसेस का फ्लाग माज जरा तस्वीरे तस्वीरे देखे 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 सकती से अचार संगीता मोडल कोड़ अफ कंड़क्ट लागू है जो हूँ कर रहे हैं उनको समझाईए अब रिकॉर्डिंग हो रही है वीडियोगाफी हो रही है फाइया दर्ज पारीजन भी रिकॉस्ट कर रहे हैं कि अप लोग इस तरिके से गुर्दंग वाजी हा ना करें इस तरिके से नारे वाजी ना करें अचार संगीता लगा हो। है modal code of conduct लगा हुआ है recording हो रही है और चारो से recording हो रही है वीडीओ अब घा रही है उपर से नीचे से दाएं से बारे से हर किसी भी वक्त आउट आउट पर्डोल उट हुआ तो ऐा दर्ज याएगी तो भмы लोगों को उहा जो सांत रहिए अंदर की प्रॉसेस, अंदर की प्रक्रिया, हो जाने दीजिए, कोई रसी के इस तरफ ना आए, रसी के इस तरफ आते हैं, जो जो ब्रस्ति करते हैं, आपके खिलाफ कडी कारवाई की जाएगी, लोकल पुलिस करेगी कडी कारवाई, दूसरी तरफ यहां पर पर पार मिल्टरी फोसेस के जवान, SSB के जवान जो है, वो तैनाथ होते हुए, देखे, हर जगा पर, देखे, भीड भीड होई, भीड इकटा हुई, भीड ने नारे बाजी कर दी, भीड को सांत करने के लिए कुछ लोग बोल रहे हैं, तो कुछ लोग नारे बाजी कर रह हर जगा इस तरीके से कुछ हुर्दंगी होते हैं, और इन हुर्दंगी के खिलाफी F.I.R. दर्च करती है, पुलिस, लोकल पुलिस, और लोकल पुलिस के अलादिकारी जिस तरीके से लगातार चेतावनी दे रहे हैं, लगातार जिस तरीके से कह रहे हैं, और देखे, पढ़ने के अपर तग्यारी हो रही है जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वड़ देख पा रहा हूँ अगर यूगल आप इधरत की तरह पाएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगर आप तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखिए देखिए लोग जो है इस दिवार पर चड़ने कब्रस्तान के दिवार पर गब्रस्तान के पेड़ों पर चड़ने की कोशिस कर रहा है लेकिन वहीं पुलिस समझाती हुई पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें ऐसा हरकत ना करें जो प्रोसेस है अंदर सुपुरते खाक का वो प्र लोगों को हटाती हुई यहां पर आप देख वारे हैं यहां किभा तिह तें यहां पर देखिने आपर देखें ही यहां दूआ इसे के नारेबाजी हो रही कि खुद मुक्तार अंसारी नहीड जञा जो प्रिम करें है कभी मश्यक्व करने ही पती अगे की दोड़्य को पot करने के लिक Já के लेगाजी थे तकी मुक्ता मुक्तारन सारी यह Thank you होती हुई जिससे की भीड कंट्रोल में रहे लोग और सिट्वेशन खराब ना हो अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है करबस्तान के अंदर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अंदर का प्रोसेस देखिए सुरू हो चुका है जरा क्लो पर देखिए यह बता रहा है कि सुपर्दे खाग हो चुका और देखिए यहां पर परिवार के लोग इस थारी लोग यहां पर मुझूद है और अब देखिए धीरे धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मट्टी है वो उनके कबर पर डाली जा रही है देखिए यह सीधी तस्वीर है मैं आपको एक्सूसिव अंदर की दिखा रहा है कि अब यहां से लोग दीरे धीरे बापस बाहर निकलना शुरू रहे हैं तो देखिए यह सीधी तस्वीर है मुक्तार अंसारी का जो शब है वो यहां पर लाए जा सकता है और उसी के आजपास का समय था जब मुक्तार इस्थानी लोग जो है वो लगतार यहां पर भीड लगाय हुए है पुलिस लगतार वो खराब ना हूँ और देखिए फातिया भी जो है उसकी कावाई अंदर शायद फड़ी जा रही है फातिया जो एक रस मोती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में वो तमाम चीजे जो है अंदर वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब देखना होगा कि जो परिबाहर है वो कितनी धेर के भी कैमरा का फोकस है बिल्कुल सामने आप जहां पर भीड देख रहा है वही पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खोदी गईती करीवन साले साथ फिट की उसके उनके ही पास में उनके रिष्टारों के उनके माता पिता की कबरे उनका पुछ्टेनी यह कबरिस्तान है काली बाग ज उसके बाद यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहा है न्यूज 18 इंडिया पर कि किस तरह से यहां पर परिवार के सदर्स जो है वो लगातार यहां पर मौजूद है देखें मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहां पर देख पा रहा हूँ कि यहां पर फातिया पढ़ने किया जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को अभी किया जाएगा उसके लिए उहां पर पूरी तयारी की जा रही है फिलाल मुक्तार अंसारी के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता-पिता का शौव है उहां पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे हैं यह कबरस्तान खांदानी कबरस्तान है मुक्तार अंसारी के परिव मुक्तार अंसारी के परिजन, मुक्तार अंसारी के बेटे, वो लोग कबरस्तान से बाहर निकलेंगे, उसके बाद जैसे ही वो लोग बाहर निकलेंगे और उसके बाद यहां पर जो इस्थानिया लोग यहां पर जो मौझूद हैं, वो अंदर जा सकेंगे, पुलिस ने सक्ति का इस्तमाल कर रही है पुलिस भीड को पीछे खदैरती हुई पुलिस भीड को पीछे खदैरती हुई यहाँ पर देखिए आप देखिए आप देखिए तो bisa कि पर चाहिए कोई कब्रस्तान के दिवार पे नहीं चदज़ता है कोई कब्रस्तान के दिवार के ग्रिल के आसपास भी ना रहा है पीशे हटी आप लोग और पुलिस यहाँ पर सक्ती से इन लोगों से डील करती हुई क्योंकि लगातार रुक रुक कर इसी भीड से लगातार भीड से इन लोगों को चेतावनी दी जा रही है कि मोडल कौर्ड यहाँ पर लागू है यहाँ पर आचार संगीता लागू है अगर भीड की वीडियोग्राफी हो रही है जो लोग भी नारेबाजी करेंगे उनके खिलाफ एफाई यार दर्ज की जाएगे भीड पीछे जाती हुए क्योंकि पोलिस जब-जब बल प्रियोग करती है परामिल अंतर आटर आतर यहां पर दिखा रही है निजएक पर एक्स्क्रिव तस्भीन को दिखा रहे हैं पिद पीछे की कि फातिया पढ़ने की जो प्रक्रिया है उसकी वो सुरू हो रही है फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुसी भी पल यहां पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे ही हाँ से देख पारा हूँ, मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं, वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शाओ के पास मौजूद हैं, जरा अगर क्रोल सौट आप दिखा पाएं, यूगल, हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है, क्योंकि पौदे होते हैं, लेकिन ये तस्वीरे जरा आप देखिए, और कबर के पास फिलाल हम देख पा रहे हैं कि मुखतार अंसारी का बेटा, उमर अंसारी, वहाँ पर शाओ के पास बैठा हुआ है, और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, जरा मेरे पास आईए, य अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से कबस्तान में काफी मुखकिल हो रहा है, क्योंकि पेड़ पर देखा कर दिया गया है, जो फातिया ने, उनके बेटे अभी हमने देखा, यहाँ पर आके घमगीन माहूल में, इस पहुँच चुका है बहरी पुलिस फोर जो है वो यहां पर तेनात है इस्थानी लोग जो है जिनकी नजर में रॉबिन हुट ते मुक्तार अंसारी वो यहां पर आप देख सकते हैं चाहे चोटे हों बड़े हों बुजर्ग हों तमाम लोग यहां पर इखटा हैं लोग सेलफ खाचा खाच भरी हुए देखिए मेरे केमरमसन सुनी लिया दा आपको टॉप एंगल से दिखाएंगे कि किस सरसे जब सुबह हम यहां पर छे बज़े रिपोर्टिंग करने पहुचे थे तो यहां पर केमल पॉलिस मौजूद नदराई थी लेकिन यहां पर आप देख सकते हुए हैं यहां से मैं आपको तस्בीर दिखाता हुएं धिए अंधर की ठोडी तस्वीर मेरे केमररमसन आपको दिखाएंगे यह तसीर है एक स्क्लूजिव और यह उनका तरीके से पुष्टेनी कबरिस्तान है यहाँ पर उनके पिता की उनकी माता की इसके लावा उनके दादा पर दादा की कबर यहाँ पर हैं तरीवां साड़े साथ फिट की कबर जो है यहाँ पर खोदी रही थी जो केयर टेकर बबलू है उनसे भी हमने कल बात की पुलेमा काउंसिल के एक मौलाना साब भी यहां पर है मैं आपके बात कराता हूं उनसे सीदे पेरे कैमरा वसल से उनको थोड़ा कैमरा इसार लेके आँ यहां पर क्या कहना चाहेंगे आप बहुत सारे लोग यहां पर आएं मुक्तारंधारी के विए कुले मैं इस वक्ताम के अंदर की तस्वीर दिखाने के ुए जा रहा हूं किता का है तो पुलिस स्पोर्ष सकी पूरी अरेंजिमेंट अब जल देख पा रहा हूं और तमाम जो पढ़िजन है मुक्तार अंसारी को उनको यहां से देख पा रहा हूं जो वह तमाम प्रोसेस करना है आखरी नवाज यहां पर पढ़ी जाएगी और आखरी नवाज के मास उपर तिखाक कर दिये जाएंगे मुक्तार अंसारी और जैसे ही सुपर दिखाक होंगे अंकिता उसके बाद से ही यह जो तमाम भीड है उसके लिए गेट यहां से खोल दी जाएगी वो भीड एंटर करेंगे और जिनको भी नवाज अदा करनी है जो आखरी सलाम करना है मुक्तार अंसारी को अपना आखरी सलाम 1990 के दसक में, 1980 के दसक में, पहली बार मुक्तार अंसारी क्राइम की दुनिया में उन्होंने कदम रखा, मुखान सिंग गिरो के साथ उनका नाम जुड़ा, उसके बाद जौनपूर मौू, गाजीपूर आजमगड में जो संगटित अपराद होता था, उसमें मुक्तार अंसार की अदावत भी कई गैंगों के साथ हुई, उनका भी हम जिक्र करेंगे, लेकिर हम तस्वीरे दिखा रहे हैं, इन सब के बावजूद, मुक्तार अंसारी का जब काफिला, 1990-2000 के दसक में निकलता था, तो उनके काफिले में जो गुड़गे होते हैं, वो असला लहराते हु के बाद यह भीड छटी हैं यहाँ पर, जड़ा यह वाइड तस्वीरे जो हमां अंदर की तस्वीर तो दिखाई रहे हैं अपने दर्सकों को, बाहर की भी एक बाद तस्वीर दिखा दीजिए, बाहर जो है थोड़ा सा भीड कंट्टल में पर होई है, पोलिस ने यहाँ प पर जो है भीड अब जो है कंट्रोल में आ चुका है, अब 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 यहाँ से पुलिस, पुलिस ने यहाँ पर पुलिस ने यहाँ से चेताउनी दे दीए भीड को, बड़ी ख़़र चेताउनी दे दीए कि एलेक्शन का समय है, कोई भी नारे बाजी करता है, तो उसके खिल आफ कारवाई की जाएगी अफाई यार दर्जोगा विडियोग्राफ है मुक्तार अंसारी के भाई एक और भाई जो है यहाँ पर पहुंचे हुए है मुक्तार अंसारी के परिजर है शायद और इनको आगे की तरफ ले जाए कोई भी नारे बाजी करेगा विडियोग्राफी हो रही है फाई यार दर्ज किया जाएगा चेताओनी गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसारी के यह भाई है यह चचेरे भाई है जिनके लिए गेट खुल है और वो इस वक्त करवस्तान में अंदर दाखिल होते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है क्योंकि आखरी नवाज जो है इस वक्त अदा की जाएगी और वो अंदर जाते हुए यहाँ पर देखे गेट खुल गया गेट बंद हो गया वील चेयर पे हम देख पा रह हैंगे मुक्तारंसारी हर किसी को इजाजब दी जाएगी कि अंदर वह कर सकते हैं आकरी नवाज बहुत चुके हैं और जो प्रॉसस है आखरी नवाज कर दिये जाए गा एक जिट हो पैत्रिक आवास है मुक्तारंसारी का उस सड़क से लेकर कब्रस्तान के गेट तक और दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मोग के तरफ से जो सड़क आती है वहां की तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे टॉप एंगल सौट हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से पुलिस की सकती के बाद पुलिस ने जो माइक से अनाउस्मेंट किया कि F.I.R. दर्ज हो सकती है चुनाओ का वक्त है और ये तमाम तस्वीरे वाइड तस्वीरे हम आपको दिखा रहे है एक पर फिर से नारेबाजी हुई है पुलिस चिताओनी दे रही है F.I.R. दर्ज होगा फीर ने पीछे से नार नारेबाजी हुई है पुलिस ने चिताओनी दिया F.I.R. दर्ज होगा विडियोग्राफी हो रही है पुलिस उधर की तरफ आगे पढ़ती हुई भीड पीछे की तरफ हटती हुई ये एक्स्कुल्जिव तस्वीरे के वहल आप न्यूज इटिन इंडिया पर देख सकते ह नारेबाजी जिदर से हुई है उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगाकर अपना हेलमेट और सीधे हुआ आगे जाते हुए पर निया ओ, उसी है, याप लेकर हथियार जी । फोलेश पोर स्वीर, तस्वीरे है, यहाँ पर की चुनिंदा लोग जो हैे, परिवार जींदी लोग जो हैं, वो यहाँ पर मशूद है, बिल्कुल दिखी यहां से माज 50 मीटर की दूरी पर यहाँ भीड देख रहे हाई और बिल्कुल उनकी कबर के सामने ही उनकी माता की उनके पिता की और उनके जो दूसरे रिष्टदार है उनके खांदान के उनकी कबर वहां पर है और यहां पर देखी थोड़ी दे के बाद ही जो है जो अंती मिलिती रिवाज हैं वो यहां पर शुरू होंगे और उसके बाद सुपुर्देखाग के बाद यहां पर जो आम लोग हैं उनके भी यहां पर आने की अनुमती दी जा सकती हालग यह प्रशासन के उपर है बहुत अच्छा करवाई है अदम अब यहां पर जो बाद नाश्ट में फातिया पड़ा जाएगा और यह अंसारी परिवार का पुष्टेनी कब्रिस्तान है जिसकी तस्वीर है माँ को सीज़े लगा रहा जो हूँ कर रहे हैं उनको समझाइए अब रिकॉर्डिंग हो रही है वीडियोगाफी हो रही है फायार दर्ज होगा पुलिस सकती से ने पट रही है ज़र यह तस्वीर दिखाईए पुलिस कहा रही है पीछे हट यह अचार संगीता है मोडल कोर्ड ओफ कंड़क्ट है पीछे हट यह पीछे हट यह नारे बाजी नहीं पीछे हट यह नहीं तो एफायार दर्ज होगा परिजन भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग इस यह यह दो है नारे बाजीना करें अचार संगीता लगा हो रहु है बुड़ को समझाते हुए पुलिस सक्टी से और दूसरी तरफ देखिये परमलेट्री पोर्टी वोग के टस्वीर वीड ऻूर के बीच में अंदर घउसते हुए भीड के बीच में अंदर घुशते भे परामलेटरी फोर्स की तस्वीर, लोगों को उहाँ पर समझाते हुए, परामलेटरी फोर्स की आप लोग सांत रहें, अंदर की प्रक्रिया हो जाने दीजिए, कोई रसी के इस तरफ ना आए, रसी के इस तरफ आते है, जो बरस्ति करत हैं आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी लोकल पुलिस करेगी कड़ी कारवाई दूसरी तरफ यहां पर देखिए पर जवान जो है वो अपना जगा लेखते हुए लोकल पुलिस उन्हें जगा बनाने के लिए कह रही है और जो रसी है उस रसी पर लोग पारमिलिट् बिड़ को सांत करने के लिए कुछ लोग बोल रहे हैं तो कुछ लोग नारेबाजी कर रहे हैं हर जगा इस तरीके से कुछ हुर्दंगी होते हैं और इन हुर्दंगी के खिलाफी फाइयार दर्च करती है पुलिस लोकल पुलिस और लोकल पुलिस के अलादिकारी जिस तरी कि से लगतार चेता होनी दे रहे हैं लगतार जिस थरीके से कह रहे अंदर आखने के अंदर चाहरे कांई चुरूकर, मैं आखने के री है अगर Yougall आप इधरत की तरफ आएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगर हम तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखिए देखिए लोग जो है इस दिवार पे चड़ने कब्रस्तान के दिवार पे गब्रस्तान के पेड़ों पे चड़ने की कोशिस कर रहे हैं जो हम यहां से तस्वीर देख पा रहे हैं और ज़रा पुल्स हटाती हुई हम एक-एक तस्वीर एक-एक तस्वीर एक एक तस्वीर हम आपको लगातार यहां पर दिखा रहे हैं कभस्तान के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं कभस्तान के बाहर की तस्वीर दिखा रहे हैं कभस्तान के बाहर का जो महौल टाबस से थोड़ी ज़र पहले जिस तरीके से नारेबाजी हो रही थी अब खुद और देखिए यहां पर परामुलिट्री फॉर्स आगे की तरफ भीड में बढ़ती हुए, लगातार कोशित हो रही है, और उस भीड में आगे परामुलिट्री फॉसे जो है अंदर दाखिलोती हुए, जिससे की भीड कंट्रोल में रहे, करबस्तान के अंदर की तस्वीर हैं अपको दिखा रहा है अंदर का प्रॉसस देखिए सुरू हो चुका है जड़ा क्लोस सॉट पीड़ पौदे हैं साइथ अच्छी तरीके से विज्वल नहीं रिखा पाए जो लेकिन मैं इस वक्त अपने आपको से देख पा रहा हूं जो अंदर का प्रॉसेस से वर्स प्रॉसेस की सुरुवात यहां पर हो चुकी है ओवर टू आनंद देखिए मैं आपको सीधी यहां पर एक्स्क्लूजी बातचीत कराता हूं सुपुर्दे खाग हो गया जो जानकारी मिल रही है एक शक्त समाधाने सुपुर्दे खाग हो गया मुक्तार अंसारी का हो चुका है देखिए यहां पर परिवार के लोग इस्थारी लोग यहां पर मुझूद है और अब देखिए धीरे-धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मट्टी है वो उनके कबर पर डाली जा रही है देखिए यह सीधी तस्वीर है मैं आपको एक्ष्लूसिव अंदर की दिखा रहा है कि अब यहां से लोग दीरे-दीरे बापत बाहर निकलना शुरू हो रहे हैं तो देखिए यह सीधी तस्वीर है मुक्तार अंसारी का जो जो शब है वो यहां पर लाए जा सकता है और उसी के आसपास का समय था जब मुक्तार इस्थानी लोग जो है वो लगतार यहां पर भीड लगाए हुए है पुलिस लगतार अब वो खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायद पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस रसम होती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में वो तमाम चीजे जो है अंदर वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब देखना हो कि मेरे केमरा का फोकस है बिल्कुर सामने आप जहां पर भीड देख रहा है वही पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खो दी गईती करीवन साले साथ फिट की उसके उनके ही पास में उनके रिष्टारों के उनके माता पिता की कबरे उनका पुछ्टेनी यह कबरिस्तान है काली कबरिस्तान वहां पर भी जो है अब सुपुर देखा मुक्तार अंसारी को कर दिया परिवार के रिष्टार देखिए जो मौझूद है और यहां पर देखिए जो एक प्रक्रिया रस्म होती है उसके बाद वो यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहा है न्यूज एटी इंडिया पर कि किस तरह से यहां पर परिवार के सदर्स जो है वो लगतार यहां पर मौझूद है देखें मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूरते खाक नहीं हुआ है जो है उसके माता-पिता के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता-पिता का शो है उहां पर उनका कबर है और यहाँ पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे हैं यह कबरस्तान खांदानी कबरस्तान है मुक्तार अंसारी के परिवार का और जो फात्या पढ़ने की जो प्रोसेस होता है वो प्रोसेस अभी पूरी की जाएगी और इस प्रोसेस के बाद ही मुक्तार अंसारी सुपुर्टिक हाग होंगे सुपुर्टिक हाग जैसे ही होंगे जितने भी लोग हैं यहाँ पर जो अंदर हैं मुक्तार अंसारी के रिलेटिव्स मुक्तार अंसारी के परिजन मुक्तार अंसारी के बेटे वो लोग कबरस्तान से बाहर निकलेगे उसके बाद जैसे ही वो लोग बाहर निकलेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो इस्थाणियर लोग यह वो अंदर जा सकेंगे पुलिस में सक्राइब का इस्तमाल कर रही है पुलिस बिड को पीछे खडरती हुई पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, जना देखिए ये एक्स्कूजिव तस्वीरे, केवल न्यूज एक इन इंडिया पर पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, यहाँ पर देखिए, अब देखिए, अब देखिए, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, यह कह रही है रुक रुक कर इसी भीड से लगतार भीड से इन लोगों को चेतावनी दी जा रही है कि यहाँ पर आचार संगीता लागू है अगर भीड की भीडियोग्राफी हो रही है जो लोग भी नारेबाजी करेंगे उनके खिलाफ F.I.R. दर्ज की जाएगे भीड पीछे जाती हुए क्योंकि पुलिस जब जब बल प्रियोग करती है परमिलिटरी फोसेस के जवान जब जब बल प्रियोग करते है तब तक ये भीड पीछे जाती है उसके बाद जैसे ही धिलाई थोड़ा सा परमिलिटरी फोसेस के जवान करते है उत्ता पदेस पुलि दूसरे परिजन है, वो फिल्हाल दूसरे तरफ यहां पर करभस्तान में आए हैं, यहां पर देख पा रहे हैं, जो मुक्तार अंसारी के परिजन हैं, वो दूसर तरफ आए हैं, अब ऐसा लग रहा है कि फात्या, फात्या पढ़ने की जो प्रक्रिया है, उसकी वो सुरू हो फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुसी भी पल यहां पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे यहां से देख पारा हूँ मौलभी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं वो मौलभी साहब जो है इस वक्त अंदर शौ के पास मौझूद है जरा अगर क्लोस सौट आप दिखा पाएं यूगल हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है क्योंकि पेड़ पौधे काफी जादा है और हर करुसान कि इसी तरीके की तस्वीर होती है पेड़ पौधे होते हैं लेकिन ये तस्वीरे जरा आप देखिए और कबर के पास फिलाल हम देख पा रहे हैं कि मुखतार अंसारी का बेटा उमर अंसारी वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं जरा मेरे पास आईए यूगली हाँ से आप एक क्लोस सौट दिखा पाएंगे जरा पैन करिये उस जगा जहां पर हम देख पा रहे हैं मौलवी को साब को देख पा रहे हैं सिर पे पगड़ी है और शव के पास वो बैठे हुए हैं तो जाहिर तोर पे जो फातिया पढ़ने की प्रक्रिया है वो किसी भी पल सुरू हो सकती है अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से कब्स्तान में काफी मुश्किल हो रहा है क्योंकि पेड़ परदें यहां पर लगातार है लेकि हम कब्र के बास बेखे जिखें बहारी पुलिस फोर जो है वो यहाँ पर तेनात है इस्थानी लोग जो है जिनकी नजर में रॉबिन हुटते मुक्तार अंसारी वो यहाँ पर आप देख सकते हैं चाहे छोटे हों बड़े हों बुजर्गों तमाम लोग यहाँ पर इखटा हैं लोग सेलफी ले रहे हैं हुए है देखिए मेरे केमरे सन सुनी लिया दाओ आपको टॉप एंगल से दिखाएंगे कि किस सरसे जब सुबह हम से यहाँ पर छे बज़े रिपोर्टिंग करने पहुचे थे तो यहाँ पर केमल पॉलिस मौजूद नदराई थी लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं हज जो पूर पर परिवार हैं उनके चाहे भाई हो या उनके भतीजे हो वो तमाम लोग यहाँ पर अंदर परिवार के कुन्वे के दूसरे लोग मौजूद है और यह उनका तरीके से पुष्टेनी कबरिस्तान है यहाँ पर उनके पिता की उनकी माता की इसके लावा उनके दादा पर दादा की कबर यहाँ पर है दि यहां पर पर लेकर शाडिक साब को खोड़ने में है मैं इस वक्त कवरस्तान के अंदर की तस्वीरे दिखाने के लिए जा रहा हूँ अंकीता है तो कवरस्तान के अंदर की तस्वीरे देखिए बाहर तो पुलिस फोर्स की पूरी एरेजिमेंट है लेकिन अंदर की जो प्रोसेस है वो आपको हम दिखा रहा है मौलवी साहब पहुंच गया है, मौलवी साहब तमाम प्रोसेस को अंजाम दे रहा है और हम एक एक तस्वीर आपको कबस्तान के अंदर की दिखा रहा है इस वक्त जो बॉडी है, जो शाव है मुक्तार अंसारी का वो उनके कबर के पास रख दिया गया है और जाहिर तोर फे अगले कुछ मिनिट में जो आखरी नवाज है, वो आखरी नवाज पढ़ी जाएगी हूँ उसकी तयारी अंदर की जा रही है, मैं इस वक्त यहां से उमर अंसारी को देख पा रहा हूँ उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूँ, अब जल अंसारी को देख पा रहा हूँ और तमाम जो पढ़ीजर है मुक्तार अंसारी को उनको यहां से देख पा रहा हूँ और जिनको भी नवाज अदा करनी है जो आखिरी सलाम करना है मुक्तार अंसारी को वो मुक्तार अंसारी को अपना आखिरी सलाम कर सकते हैं लेकिन ये भीड़ यहां पर क्यों है क्योंकि जो शबी मुक्तार अंसारी की थी महमदाबाद में वो रॉबिन हुट की शबी जो यहा मुक्तार अंसारी की अदावत भी कई गैंगों के साथ हुई उनका भी हम जिक्र करेंगे लेकिर हम तस्वीरे दिखा रहे हैं इन सब के बावजूद मुक्तार अंसारी का जब काफिला 1992-2000 के दसक में निकलता था तो उनके काफिले में जो गुड़गे होते हैं तो असला लहर जाते हुए जाते थे तो यह सब जो तस्वीरे लोगों जिन लोगों ने दिखा है वो लोग आज यहां पर मुक्तार अंसारी की वो लोग यहां पर मौजूद है और इस भीड भीड जो पुलिस ने हल्का बल प्रयोक यहां पर किया है उसके बाद यह भीड छटी है यहां जरह यह वाइट तस्वीरे जो हमां अंदर की तस्वीर तो दिखाई रहे है अपने दरस्वीरों को बाहर जो है थोड़ा सा भीड कंट्रोल पे पुलिस ने यहां पर सक्ति से निपटा इन लोगों से सक्ति से निपटा अंदर से मुक्तार अंसारी के परजन आए उमर अंस पुलिस पुलिस ने यहां पर पुलिस ने यहां से चतावनी दे दिया भीड को बड़ी ख़बर चतावनी दे दिया कि एलेक्शन का समय है कोई भी नारे बाजी करता है तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी अफायार दर जोगा विडियोग्राफ मुक्तार अंसारी के मुक्तार अंसारी के परिजन है शायद परिजन और इनको आगे की तरफ ले जाएगा जाएगा विडियोग्राफी हो रही है अफायार दरच किया जाएगा चेतावनी गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहां पर लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसा और वो इस वक्त करबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है क्योंकि आखरी नवाज जो है इस वक्त अदा की जाएगी और वो अंदर जाते हुए यहां पर देखिए गेट खुल गया गेट बंद हो गया विल्चेयर पे हम देख पा रह मुक्तार अंसारी के वो इजाज़त दिजाएगी कि अंदर वो कभिस्तान में जाहे आकरी सलाम वो कर सकते हैं आखरी नवाज ओभी पढ़ सकते है लेकिन इस वक्त जितने वी रिलेटिव सें वो अंदर पहुँच चुके हैं और जो प्रॉसस है आखरी नवाज का वो आपको दिखाएंगे, टॉप एंगल सौट हम आपको दिखा रहा है कि किस तरीके से पुलिस की सकती के बाद, पुलिस ने जो माइक से अनॉंसमेंट किया कि F.I.R. दर्ज हो सकती है, चुनाओ का वक्त है, और ये तमाम तस्वीरे, वाइड तस्वीरे हम आपको दिखा रहा ह पुलिस चताओनी दे रही है, पुलिस चताओनी दे रही है, फायार दर्ज होगा, भीड ने पीछे से नारेबाजी की, पुलिस ने चताओनी पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई, जहां से नारेबाजी हो रही है, पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई, जहां से नारे सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगाकर अपना हलमेट और सीधे हुआ आगे जाते हुए कि जहां पर दिखा रहा है जहां पर की मौझूद पर केमरा बसन आपको दिखाएंगे देखे सूनी लिया दो बिल्कुल अंदर की तस्विर दिखाएंगे बाहर दिस तर से पूरी पुलिस फोर सचल और अपको दिखाएंगे ऑच्टार के अंदर की तस्विर हैं यहां पर की कुछ स्थाणी लोग जो हैंवो यहां पर मौझूद हैं और बिल्कुल देखिए यहां से महां पचास मीटर की दूरी पर जहां पर भीड देख रहे हैं वहां पर मुकतार अंसा कि यहां पर शुरू होंगे और उसके बाद सुपुर्देखाक के बाद यहां पर जो आम लोग हैं उनके उभी यहां पर आने की अनुमती दी जा सकती है अलग यह प्रशासन के उपर है बहुत अच्छा कारवाई है अब बस उनको दफनानी की तैयारी हो रही है मतलब जो मुसल्मानों के धरम में होता वो चीज हो रहा है अभी नहीं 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 अभी 10-15 मिनिट लगेगा जी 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 अभी सब लोग जो बाहर के लोग हैं उन लोग आएंगे मिटी देंग उसके अभी उनका जो जनाजा है वो बिल्कुल उनकी कबर के पास ही रखा गया है पुलिस के अधिकारी जो है वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद है और यह अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीरे में आपको सीज़े लगतार निगा रहा है जो हू हू कर रहे हैं उनको समझाइए अब रिकॉर्डिंग हो रही है विडियोगाफी हो रही है फाई यार दर्ज होगा पुलिस सक्ति से ने पट रही है जड़ा यह तस्वीरे दिखाईए पीछे हट यह अचार संगीता है मोडल कोड अफ कंड़क्ट है पीछे हट यह जड़ने के लिए पुलिस प्रशासन से लगाता शिकायते दर्ज करवाते रहे और धीरे-धीरे मोगतार अंसारी पर कानूनी शिकंचा ऐसा कसा कि वो फिर कभी उससे बाहर ही नहीं निकल पाया मोँ में छोटेलाल गांधी को मुकतार अंसारी का सबसे बड़ा दुश्मन भी कहा जाता है छोटेलाल गांधी ने मुकतार अंसारी के खिलाफ कानूनी लड़ाई को अंजाम तक पहुचाने में एड़ी चोटी का जोर लगा दिया छोटे लाल का कहना है कि मुख्तार ने रैनी में गरीबों की 50 विगर जमीन कबजाई थी मुख्तार ने यूनिवर्स्टी के नाम पर भी जमीन कबजाई थी जनता को लुभाव ने सपने भी दिखाये थी मुख्तार अंसारी पर साल 2005 में दंगा कराने का आरोप था इसमें 6 लोगों की जान चली गई थी छोटे लाल गांधी एक सामाजिक कारे करता है जिन्होंने मुख्तार के ब्रश्टाचार और अपरात के खिलाफ खुल कर अभ्यान चलाया वो बिना डर के मुख्तार के खिलाफ अपनी आवाज को बुलंद करते रहे मुख्तार अंसारी की क्राइम फाइल बहुत लंबी थी लेकिन छोटे लाल गांधी जैसे लोगों की वज़े से मुख्तार के सामराजिक का पतन हो गया माउसे न्यूज 18 के लिए अभिशेक राई की रिपोर तो एक वक्त था जब मुख्तार अंसारी का खौफ हुआ करता था एक दो नहीं बलकि सेक्रो परिवार ऐसे हैं जो मुख्तार की कैर का शिकार बन गए मुख्तार की मौत के बाद अब मुख्तार की सताये लोग कह रहे हैं कि अब उन्हें इनसाफ मिल गया है ऐसा ही एक परिवार है ठेकेदार मन्ना सिंग का देखिए भावुक करने वाली रिपोर्ट ये हैं माफिया की कहानी चश्मदीदों की जुबानी इन आखों को देखिए इन आखों में आजासू है ये आखे आजनम है इन परिवारों पर बरसा था मुख्तार का कहर वो मुख्तार जो अब इस दुनिया में नहीं लेकिन एक वक्त था जब मुख्तार खोफ का दूसरा नाम हुआ करता था एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सेक्ड़ों परिवार ऐसे हैं जो मुख्तार के सताय हुए है ऐसे कई लोग हैं जिनका घर मुख्तार ने बरबाद कर दिया और अब जब मुख्तार की मौत की खबर आई तो इन परिवारों के सदस्यें अपनों को याद करके गमगीन हो गए आज ये महसूस कर रहे हैं, मानो इन्हें इनसाफ मिल गया जिस मुख्तार ने इनके घर के सदस्ये को इनसे दूर कर दिया था आज उसी मुख्तार की मौत इन्हें इनसाफ जैसी महसूस हो रही है और शद्धांश ली दी मौउ की रहने वाले इस परिवार को मुक्तार ने तबाह कर दिया था मौउ के ठेकिदार मन्ना सिंग के 14 साल पहले हत्या कर दी गई थी और हत्या का आरोप लगा मुक्तार अंसारी पर इतना ही नहीं गवा और उसके गनर को भी गोली मार कर मौद के घाट उतार दिया जिसके बाद से मन्ना सिंग के परिवार वाले लंबे वक्त से मुक्तार के खिलाफ कानूनी लड़ाई लड़ रहे थे जैसे ही मुक्तार की मौत की खबर आई परिवार ने मन्ना सिंग की फोटो पर माला चड़ाई देखें कैसे पूरे परिवार की आखों में मन्ना सिंग को याद करके आसु आ गए मन्ना सिंग के भाई समेथ सभी परीजन भावुख हो गए सुनिए मन्ना सिंग के भाई ने क्या कहा आज ये स्वारी द्वारा भी उनको सजा मिल गए है हाम लोग हाँ क्यों हो गया जूट से सामना कौंसा जूट जो इतने सालों से आपके जूट पेस्ट ने ओरल केर के बारे में बताया है तो फिर सच क्या है टूट पेस्ट पतंजली दंत कांती आयरवेद और साइंस ने मिल कर बनाया है इसे इसकी सोला जड़ी बूटियों से मिले आपके दातों और मसूडों को अप्लिट ओरल हेल्थ का सच आप्लीट ओरल हेल्थ का सच इंट्रदूसिंग टीविसे पाची अर्टियार निश्टियार 1164 V लाटनिग ब्लू एडिशन विफ दूल चैनल अबिस अपने हक्का खाओ, सब कुछ पचाओ अपने छोले मसाले, जहां जहाएं, रिष्टे बनाएं जहां जहाएं, रिष्टे बनाएं, गॉल्डी मसाले अपने निश्पक्ष खबर, बेभाग सवार और बेखौफ अग्दास के लिए बना, जनता की पहली पसंद 44.4% मार्केट शेयर के साथ किया, कॉम्पेटिशन का सफाया सबसे ज्यादा देखे जाने बाला क्षित्र का नमबर वन न्यूज चैनल न्यूज एटीन उत्तरप्रदेश उत्तराखंड आप देख रहे हैं न्यूज एटीन उत्तरप्रदेश उत्तराखंड दिल से सोजर दिमाग से शैतान है हम बच के रहना हम से हिंदुस्तान है हम बड़े मिया और चोटे मिया है रफ भी और टफ भी वैसे ही है APL Apollo Roof Tuff कलर कोटेट कोईल्स जिसके रंग है कमाल और मजबूती बेमिसा APL Apollo Roof Tuff Roofing India with pride celebrates the release of बड़े मिया चोटे मिया देसीद only in theaters watch it यहां भी व्ल्क्लास निवस्टी है QS World Rankings ने चंडिकर उनिवस्टी को इंडिया की नम्र वन पैविड इनिवस्टी का है शुमी चंडिकर उनिवस्टी तो वन लास निवस्टी सी With state-of-the-art infrastructure, exceptional faculty and great placements Chandigarh University has been ranked as the number one private university in India by QS World Rankings इमेया भारत रिया, सोच नहीं है Future यहीं है यहीं है Chandigarh University, elevating education for a brighter nation बढ़ते pollution और बदलते मौसम के साथ सर्दी, हसी, दुखाम एक आम बात है ऐसे में लीजिए मुल्तानिकों का कौफ सिरप ताके बदलते मौसम के साथ आप न बदले इस नीउस के सहप्रायो जट तर्द कैसा भी हो, अब नहीं सताएगा गट्टुमल दर्दी सुपरपैन रिलीफ के साथ किसान एग्रो, pipes, fittings and water tanks हम से है जहान प्रयाग, दूद, दही, घी और चार्च प्रयाग, मिल्क, सिहत का खजाना इस नीउस के सहप्रायो जट किसान एग्रो, pipes, fittings and water tanks हम से है जहान प्रयाग, दूद, दही, घी और चार्च प्रयाग, मिल्क, सिहत का खजाना तर्द कैसा भी हो, अब नहीं सताएगा गट्टुमल दर्दी सुपरपैन रिलीफ के साथ आप देख रहे हैं न्यूज एटीन उत्तरवेश उत्तराखन इस न्यूज हेड्लाइन के प्रयोजे महाकोश, कच्ची घानी सरसुतेल और रिफाइंड सोयबीन उयल चुनो सही दफन क्या गया माफिया मुक्तार मुक्तार के जनाजे की दौरान चप्पे चप्पे पटैनात रही पुलिस जनाजे में शामिल हर शक्स पर रखी गई नजर लोगों से शांती बनाए रखी ती अपील कर रहा प्रशास माफिया मुक्तार की मौत की जाच शुरू हुई नियाइक और मजिस्चिल जाच करने बांदा जेल पहुंची टीम टीम में जरा जजज डीम और साथी एसमिल शामिल लखनाओं में आज बीज़पी चुनाव संचालन समीती की बैठक सीम योगी बैजयंत पांध्या समेट कई पदधिकारी होंगे शामिल लोगसमाचुनाव की तैयारियों को लेकर की जाएगी समिच्चा लालकृष्ण आजबानी समेट पांच विभूतियों को विला भारत रत्न चौधरी चरन सेंग अर्शिम्मा राव कर पूरी छाकोर समीच चार लोगों को मर्णो प्रांच भारत रत्न जवैंत चौधरी ने लिया चौधरी चरन सिंग का सम्माद देवरिया में चाय बनाते समेट सिलेंडर में ब्लास्ट हुआ मा और तीन बच्चों की मौत हुई घर पूरी तरह से जलकर खांग वाए महाकोश कच्ची घानी सरसु तेल और रिफाइंड सोया बीन ओयल चौनो सही आप देख रहे हैं न्यूज़ेटीन उत्तरवेश उत्तरा खंड तबस्कार व्यूज़ेटीन आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ में अमंदीप खबरों के शुरुवात करेंगे सबसे पहले बात करेंगे मुक्तार अंसारी के मुक्तार अंसारी को गाज़ेपूर में कड़ी सुरक्षा के बीच में दफन कर दिया गया है मुक्तार को दफन कर दिया गया इस मौके पर बेटा उमर अंसारी और भाई अफजाल अंसारी मौजूद थे और साथी सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किये गए थे यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं पांच तस्वीर आप देखिए पहली तस्वीर जब माफ्या मुक्तार अंसारी को दफनाया जाएगी तो भीड को समझाते हुए पुलिस सकती से और दूसरी तरफ देखिए पारमलेट्री फोस की तस्वीर भीड के बीच में अंदर घुसते हुए लोगों को यहां पर समझाते हुए पारमलेट्री फोस की आप लोग सांत रहीए अंदर की प्रक्रिया हो जाने दीजिये कोई रस्टी के इस तरफ ना आए रस्टी के इस तरफ आता है जो बरस्टी करके है आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी लोकल पुलिस करेगी कड़ी कारवाई दूसरी तरफ यहाँ पर देखिए परामिलेटरी फोस हर जगा पर आउटर रेंज में परामिलेटरी फोसेस के जवान जो है वो अपना जगा लेते हुए लोकल पुलिस उन्हें जगा बनाने के लिए कह रही है जो रस्टी है उस रस्टी पर परामिलेटरी फोसेस के जवान एससबी के जवान जो है वो तैनाब होते हुए देखिए हर जगा पर फिर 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 खसे कह समय धो रहे हैं उए हमार खेगेर पुलिस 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 और लोकल पुलिस पुलिस के अला दिकारी जिस तरीके से लगतार चेताऊनी दे रहे हैं लखतार जिस तरीके से कह रहे हैं और लगतार जाय को मिए अंदर कमस्तान के अंदर चहरपल शुरू और इसाय्व जो आख़ूनिय नवाय वो अब पढ़ी जा रही है यह अब पढ़ीने की तैयारी हपड़ की जा रही है मुखतार अंसारी का जो आखरी नवाज है वो पढ़ने के अपर तग्यारी हो रही है जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक्त देख पा रहा हूँ अगर यूगल आप इधरत की तरफ आएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगर हम तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखिए देखिए लोग जो है इस दिवार पर चड़ने कब्रस्तान के दिवार पर गब्रस्तान के पेड़ों पर चड़ने की कोशिस कर रहा है लेकिन वहीं पुलिस समझाती हुई पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें ऐसा हरकत ना करें जो प्रोसेस है अंद की वाहां की तश्वीर अगर आप क्लोस तस्वीरे अपने गाOM को दिखा पाएं जो ऐखें आपर देखर सामने की तस्वीर हैं. फुलिस से हाउसर्स, लोगों खटती हुई, यहाँ पर आप देकवा रहे हैं. यहाँ पर देखें, यहाँ नहीं पर पर रि हम एक एक टस्वीर हम आपको लगातार यहाँ पर दिकार है कफ्स्तान के अंधर की तास्वीर दिखा रहे हैं, कफस्तान के बाहर का जो महाल तापगड से थोड़ी ज़या पहले जिस तरीके सर Genau margin हो रही थी आप खुद tape साट को जनाजा जो है चब आगे बढ़ नहीं पार काफी मशक्त करनी पड़ी मुख्थार सारी के परिजन को काफी मशक्त करनी पड़ी मुकT फिस मामस्क्तास के नारेबाजी हो जा रही है उस चुम्हां बते हुण जो है यह बल के फिर्टामें टर्फीड क्यों कि ले एक उस नारेबाजी को चुर जा। Ladies उस में अगे श्य लगप ए ऑफो से वे अंडर दाकील होती हुई जिससे को हो में रहे लोग और शीट MID आ अन्दर सुरू हो चुका है अन्दर प्रॉसस आपको सरू हो चुका है करबस्तान के अब अब तस्वीरे महीं आपको दिखा रहा है अंदर का प्रॉसस देखिया हो चुका है जरा जानकारी मिल रही है कि शुपुर्दे खाग हो गया मुक्तारी अंसारी का हो चुका है देखिए यहां पर परिवार के लोग इस्थारी लोग यहां पर मुझूद है और अब देखिए धीरे-धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मट्टी है वो उनके कबर पर डाली जा रहे हैं कि अब यहां से लोग दीरे-दीरे बापत बाहर निकलना शुरू हो रहे हैं तो देखिए यह सीधी तस्वीरे मुक्तार अंसारी का जो जो शब है वो यहां पर लाए जा सकता है और उसी के आसपास का समय था जब मुक्तार इस्थानी लोग जो है वो लगतार यहां पर भीड लगा हुए है पुलिस लगतार अब वो खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायद पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस मोती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में वो तम जो है यहां से कबरिस्तान के बाहर निकले का और यह सळक पर लगतार जो पुलिस और प्रशासन है वो लगतार मुझूद है अंदर भी पुलिस के अधिकारी मुझूद हुए कि कबरिस्तान की जो है अब सुपुर्देखाक मुखतार अंसारी को कर दिया देखिए जो मौझूद है और यहां पर देखिए जो एक प्रक्रिया रश्म होती है उसके बाद यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहा है निज एटीर, इंडिया पर कि किस तरह से यहां पर परिवार के सदर से जो है वो लगातार यहां पर मौजूद है देखे मैं आपको बता दूँ कि अभी तक सुपुर्ते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहां पर देख पा रहा हूं कि यहां पर फातिया पढ़ने किया जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को अभी किया जाएगा उसके लिए उहां पर पूरी तयारी की जा रही है फिलाल मुक्तार अंसारी के शव जो है उसके माता पिता के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता-पिता का शौव है उहां पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे हैं यह कबरस्तान खांदानी कबरस्तान है मुक्तार अंसारी के परिव स्भैक्तिप्स मुगतारण सारी के प़ेटे वोग कभर्सान से बाहर निकलेंगे उसके बाद यहां पर जो स्थानिय yo यहां पर जो मोजूद है वो अंदर जा सकेंगे पुलिस में सप्सकी का स्माल कर रही है इस्तिमाल और यहां पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई जना देखिए ये एक्स्कूजिव तस्वीरे केवल न्यूज एट इन इंडिया पर पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई यहाँ पर देखिए अब देखिए अब देखिए अब देखिए अब पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई क्योंकि लगातार रुक रुक इसी भीड से लगातार भीड से इन लोगों को चेतावनी दी जा रही है कि तब तक ये भीड पीशे जाती है उसके बाद जैसे ही धिलाई थोड़ा सा पैरा मिलेटरी फोसेस के जवान करते हैं उत्ताप अधे पर जो है ये भीड एक बार फिर से आगए आजाती है तो तस्वीरे हम आपको लगातार यहां पर दिखा रहा है न्यूस एटी इंडिया प मुक्तालन सारी के परिजन है वो दूसरे तरफ आए है अब ऐसा लग रहा है कि फातिया फातिया पढ़ने की जो प्रक्रिया है उसकी वो सुरू हो रही है फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुसी भी पल यहां पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे यहां से देख प पौधे काफी जादा है और हर करुसान की इसी तरीके की तस्वीर होती है पेड़ पौधे होते हैं लेकिन ये तस्वीरे जड़ा आप देखिए और कब्र के पास फिलाल हम देख पा रहे हैं कि मुक्तार अंसारी का बेटा उमर अंसारी का वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है और मौलवी मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं जरा मेरे पास आईए यूगली हां से आप एक प्लोस सौड दिखा पाएंगे जरा पैन करिए उस जगा जहां पर हम देख पा रहे हैं मौलवी को साब को देख पा रहे हैं सिर पे पगड़ी है और शव के पास वो बैठे हुए है तो जाहिर तोर पे जो फातिया पढ़ने की जो प्रक्रिया है वो किसी भी पल शुरू हो सकती है अंदर की तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं अंदर की तस्वीरें कि किस तरीके से कभर्स्तान में काफी मुश्किल हो रहा है क्योंकि पेड़ कि मुक्तार अंसारी को सुपूर देखा कर दिया गया है जो फातिया वो पढ़ दिया गया है उनके बेटे अभी हमने देखा यहां पर आके गमगीन माहुल में इसी पार्क में बैठे हुए था कुछ लोग और इस वक्त हम काली बाद कभरिस्तान के बाहर मुजूद है और मुक्तार अंसारी का जो जनाजा है वो कभरिस्तान के अंदर पहुँच चुका है बहरी पुलिस फोर जो है वो यहाँ पर तेनात है इस्थानी लोग जो है जिनकी नजर में रॉबिन हुटते मुक्तार अंसारी वो यहाँ पर आप देख सकते हैं चाहे छोटे हों बड़े ह ज़ो, तमाम लोग यहां पर इखटा हैं, लोग से लफी ले रहा हैं, वीडियो यहां पर बना रहा है, वो आखरी पल कैद करना चाते हैं, यहां पर समाज बांगी पाटी के पूर वनेता भी पहुंचे थे और मुक्तार अंसारी के सपोर्ट में नारहflowing वाजीब हुई, उनक पर केबल पोलिस मौजूद नदराई थी लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं हजारों की तदाद में जो लोग है उनके इस्थानी लोग हैं समरता के वह यहां पर मौजूद हो देखिए पोलिस की मौजूदगी भी यहां पर दिखाई जारी हो मैं देखिए आपको यहां से कारवाई यह वो की जानी देखिए सुनील यादो यह सीरी तस्विर दिखा रहे हैं आपको इस कबरिस्तान के बाहर की जहां पर की कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीग दी गई है यहां पर आर्दसेनिक बनों के जो जवान है सियाई सेप की जो तुकडियां हैं वो की उनकी माता की इसके लावा उनके दादा पर दादा की कबर यहां पर हैं करीवां साड़े साथ फिट की कबर जो हैं यहां पर खोदी रही थी जो केयर टेकर बबलू है उनसे भी हमने कल बात की दी और एक बाद देखी फिर हम आपको फिर हम आपको यहां पर देखिए एक पुलेमा काउंसिल के एक मौलाना साब भी यहां पर है मैं आपको बात कराता हूँ उन से सिरे पेरे कैमरा वसल से वो लोगो ठोड़ा कैमरा इज़र लेके आँ यहां पर सादिक साब क्या कहना चाहेंगे आप बहुत सारे लोग यहां पर आएं मुक्तार अंसारी के सब्सक्राइब के लिए अगले कुछ मिनिट में जो आखरी नवाज है वो आखरी नवाज पड़ी जाईगी। अगले की जा रही है। अगले की जाईगी। अगले की जाईगी। अगले की जाईगी। अगले की जाईगी। तो ये सब जो तस्वीरे जिन लोगों ने देखा है वो लोग आज यहाँ पर मुखुद नहीं हैं। जिनके नजर में रॉबिन हुट की तस्वीरे थी। मुक्तार अंसारी की वो लोग यहाँ पर मौजूद हैं। और इस भीड भीड जो पुलिस ने हलका बल प्रयोक यहाँ पर किया है। उसके बाद यह भीड छटी है यहाँ पर। जिनके यह वाइड तस्वीरे जो हमां अंदर की तस्वीर तो दिखाई रहे हैं अपने दर्शकों को। बाहर की भी एक बार तस्वीर दिखा दीजिया। बाहर जो है थोड़ा सा भीड कंट्रोल में होई है। पुलिस ने यहाँ पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से, सक्ती से निप्ता अंदर से मुक्तार अंसारी के परिजन आये। उमर अंसारी को हमने देखा, अफजाल अंसारी को हमने देखा, मुक्ताल अंसारी के बड़े भाई सुभी बुदुला को हमने देखा, कि किस तरीके से वो बाहर आने के बाद यहाँ पर उन्होंने शांती के अपिल की पुलिस को भी हलका बलका इस्तमाल करना पड़ा है, और उसके बाद यहाँ पर भीड अब जो है कंट्रोल में आ चुका है अब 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 यहाँ से पुलिस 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 ने पुलिस ने यहाँ पर पुलिस ने यहाँ से चेतावनी दे दिया भीड को बड़ी खबर चेतावनी दे दिया कि एलेक्शन का समय है कोई भी नारे बाज करता है तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी अफायार दर्जोगा विडियोग्राफ है मुक्तार अंसारी के भाई एक और भाई जो है यहाँ पर पहुंचे हुए है मुक्तार अंसारी के परिजर है शायद और इनको आगे की तरफ ले जाए करेगा विडियोग्राफी हो रही है अफायार दर्ज किया जाएगा चेताओनी चेताओनी गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसारी के यह भाई है यह चचेरे भाई है जिनके लिए गेट खुल गया है और व विल्चेर आगे की तरफ बढ़ता हुआ जहां पर कब्र खुदा गया है मुक्तार अंसारी का ठीक महीं के तरफ जाते हुए और एक बार फिर से अनॉस्मेंट किया गया पुलिस के तरफ से बाहर की जैसे ही आखरी नवाज हो जाएगी सुपर्ते खाक हो जाएंगे मुक्त पल में इहां पर सुरुवात कर दिया जाएगा एक बार फिर से दिखाएगे जरा वाइट तस्वीरे जो पैत्रिक आवास है मुक्तार अंसारी का उस सड़क से लेकर कब्रस्तान के गेट तक और और दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मोग के तरफ से जो सड़क आती है वह की तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे टॉप एंगल सोट हम आपको दिखा रहा है कि इस तरीके से पुलिस की सकती के बाद पुलिस ने जो माइक से अनॉस्मेंट किया कि ए फिर दर्ज हो सकती है चुनाओ का वक्त है और यह तमाम तस्वीरे वाइट तस्वीर हम आपको परती हुई देखे ये तस्वीरे एक्स्वीरे निज्टी इंडिया पर जिधर से नारेबाजी हुई है पुलिस ने चिताओं नी दिया फाइयार दर्जोगा विडियोग्राफी हो रही है पुलिस उधर की तरफ आगे बढ़ती हुई भीड पीछे की तरफ हटती हुई ये ए पुरी पारी हें। के लिगे चाहिए वहां पर यहां पर यहां पर चुरू होंगे और उसके बाद सुपुर्दे खाक के बाद यहां पर जो आम लोग उनके ऊपर आने की अनुवती दी जा सकती हालग यह प्रशासन के ऊपर है बहुत अच्छा करवाई है दम क्या हो रहा है बस उनको दफनानी की तयारी हो रही है मतलब जो मुसल्मानों के धरम होता वो चीज हो रहा है अभी दफनाए नहीं है अभी नहीं नहीं अभी 10-15 मिन लगेगा जी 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 अभी अभी सब लोग जो बाहर के लोग हैं और लोग आएंगे मिटी देंगे उसके बाद लाष्ट में फातिय पड़ा जाएगा अच्छा जी तो देखिए ये इस अंसारी परिवार का पुष्टेनी कब्रिस्तान है जिसकी तस्वीर है मापको सीजे लगतार निगा रहा है प्राराम लेट्री फोसेस का फ्लाग माज जरा तस्वीरे तस्वीरे देखिए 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 सकती से अचार संगीता मोडल कॉर्ड ऑफ कंड़क्ट लागू है जो हूँ हूँ कर रहे हैं उनको समझाईए अब रिकॉर्डिंग हो रही है वीडियोगाफी हो रही है फ पारिजन भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग इस तरीके से घुर्दंग वाजी हा ना करें इस तरीके से नारे वाजी ना करें अचार संगीता लगा हूँ है रिकॉर्डिंग हो रही है चारो तरफ से रिकॉर्डिंग हो रही है वीडियोग्राफी हो रही है उपर से नीचे से दाय से बाय से हर जगा से वीडियो रेकॉर्डिंग हो रही है तो किसी भी वक्त यहां आउट अउट अपर्टोल हुआ तो फायार दर्ज कर ली जाएगी तो भीड को समझाते हुए पुलिस सकती से और दूसरी तरफ देखिए परमलेट्री फोर्स की तस्वीर से रशी के इस तरफ ना आए रसी की तरफ आता है जोर जोड अपना जगा लेतते हुए लोकल पोलिस नहें जगा बनाने के लिए कह रही है और जो रसी है उस रसी पर नहीं पारमलेट्री फोर्स के जवान और नहीं खीड़ भीड़ भीडो ही भीड नियाँ ना 수ैद बिड़ को सांत करने के लिए कुछ लोग बोल रहे हैं तो कुछ लोग नातर बाजी करते हैं हर जगा इस तरीके से कुछ होलते हैं और इंही अपर करती है निगा Bernie शेति केले हुआ हार ने लादिकरी इस तरीके से लगातार चेतावनी दे रहे हैं और कवस्त्ता में का फटार शुरू consist beauty Al Magna आपर की ml कवस्ताम में से है जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक देख पा रहा हूं अगर युगल आप इधरत की तलफ आएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगा हम तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखिए देखिए लोग जो है इस दिवार पर चड़ने कब्रस्तान के दि इस उस प्रोसेस की शुरुवात हो चुकी है उस प्रोसेस की शुरुवात हो चुकी है जो हम यहां से तस्वीर देख पा रहे हैं अगर आप लोगों को हटाती हुई यहां पर आप देख पा रहे हैं यहां पर देखें यहां पर देखें यहां पर यहां से पुलिस को हटात हम एक एक तस्वीर एक एक तस्वीर हम आपको लगातार यहां पर दिखा रहे हैं कभस्तान के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं कभस्तान के बाहर की तस्वीर दिखा रहे हैं कभस्तान के बाहर का जो महौल ताप से थोड़ी ज़र पहले जिस तरीके से मारेबाजी हो रही अब खुद मुक्तार अंसारी का जनाजा जो है शव जो है आगे बढ़ नहीं पा रहा तक काफी मशक्कत करनी पड़ी मुक्तार अंसारी के परिजनों को काफी मशक्कत करनी पड़ी मुक्तार यहां के लोकल पुलिस को और देखिए यहां पर पैरा मुलेटरी फोस आगे की त अंदर का प्रोसेस की तस्वीर आ अंदर की तस्वीर आपको जब आ जा झाए जड़ाऊ पूदे है जिसे की बीड कंच्छोल में रहें लोगा एन एन ओर सीटोर्ड नहीं ओड़ाब नहीं रिखा पा जो अंदर का प्रोसेस है वर्स प्रोसेस की शुरुवात यहां पर हो चुकी है ओवर टी यू आनन्द देखिए मैं आपको सीरी यहां पर एक्स्क्लूजी बातचीत कराता हूं सुपुर्दे खाग हो गया जो जानकारी मिल रही है शक्त समाधाने सुपुर्दे खाग हो गया अब देखिए धीरे-धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मट्टी है वो उनके कबर पर डाली जा रही है देखिए यह सीधी तस्वीर है मापको एक्स्क्लूसीव अंदर की दिखा रहा है कि आप यहां से लोग धीरे-धीरे बापस बाहर निकलना शुरू हो रहा है तो देखिए यह सीधी तस्वीर है मुक्तार अंसारी का जो जो शब है वो यहां पर लाए जा सकता है और उसी के आसपास का समय था जब मुक्तार अंदर शायत पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस रस मोती है जो है पड़ीतार प्रशासन है बोल लगतार मुझूद है अंदर भी पुलिस के अधिकारी मुझूद है कबरिस्तान की अंदर की तस्वीर है कि मैंने कैम्रा पसंद सुझ जादा वाक्त कैम्रा का फोकस है बिल्कुछ सामने आप जहां पर भीट देख रहा हैं वहीं पर मुक्तार अंसारी की कब्र कल खोदी मुझूद हैं और यहां पर देखिए जो एक प्रक्रिया रस्मोती है उसके बाद यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीर हम आपको यहां पर दिखा रहा हैं न्यूज 18 इंडिया पर कि किस तरह से यहां पर परिवार के सदर्स जो है वो लगतार यहां पर मुझ देखे मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूरते खाक नहीं हुआ है सुपूरते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी सुपूरते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहां पर देख पा रहा हूं कि यहां पर फातिया पढ़न प्रोसेस अभी पूरी की जाएगी और इस प्रोसेस के बाद ही मुक्तार अंसारी सुपूर्टेखाक होंगे सुपूर्टेखाक जैसे ही होंगे जितने भी लोग हैं यहाँ पर जो अंदर हैं मुक्तार अंसारी के परिजन, मुक्तार अंसारी के बेटे वो लोग कबरस्तान से बाहर निकलेंगे उसके बाद जैसे ही वो लोग बाहर निकलेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो इस्थानि बिछ निखिर्वर रहा है। यहाँ पर लागू है, यहाँ पर आचार संगीता लागू है, अगर भीड की भीडियोग्राफी हो रही है, जो लोग भी नारेबाजी करेंगे, उनके खिलाफ F.I.R. दर्ज की जाएगे, भीड पीछे जाती हुए, क्योंकि पुलिस जब जब बल प्रियोग करती है, परामिल MUSTR हाएगे, घञाएगे Jewish to the New 18 in India पर एक्स्क्लूूसिव तषवीर हम आपकळ दिखा रहे हैं, मेरा बिड़ाइवि不聯 पैसे पारी जो की उसमे परिजयन है वो फिल्हाल दूसे तरफ यहां पर क्र derivativesन में आया है यहां पर कृष्टन के कम्रश्थन में आये हैं । यहां पर देख पा है costume उसे मृत्न हैं दूसे 脈ब यहां प्रक्रिया वह सुरू हो रही है फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुछी भी पल यहां पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरें यहां से देख पा रहा हूँ मॉलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं वो मॉलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शौव के पास मौझूद है जरा अगरा क्लोस सोट आप दिखा पाएं यूगल हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है क्योंकि पेड़ पौधे काफी जादा है और हर करुसान की इसी तरीके की तस्वीर होती है पेड़ पौधे होते हैं लेकिन ये तस्वीरे जरा आप देखिए और कबर के पास फिलाल हम देख पा रहे हैं कि मुखतार अंसारी का बेटा उमर अंसारी वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है और मॉलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं जरा मेरे पास आईए यूगली हाँ से आप एक प्लोस सोट दिखा पाएंगे जरा पैन करिये उस जगा जहां पर हम देख पा रहे हैं मॉलवी को साब को देख पा रहे हैं सिर पे पगड़ी है और शव के पास वो बैटे हुए हैं तो जाहिर तोर पे जो फातिया पढ़ने की प्रक्रिया है वो किसी भी पल सुरू हो सकती है अंदर की तस्वीरे अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से कभरिस्तान में काफी मुश्किल हो रहा है क्योंकि पेड़ पौदें यहां पर लगातार है लेकि हम कभर के बास मुक्तार अंसारी को सुपुर देखा कर दिया गया है जो फातिया वो पढ़ लिया गया है उनके बेटे अभी हमने देखा यहाँ पर आके गमगीन माहुल में इसी पार्क में बेटे हुए था कुछ लोगों इस वक्त हम काली बाग कभरिस्तान के बाहर मुझूद हैं और जो मुक्तार अंसारी का जो जनाजा है वो कभरिस्तान के अंदर पोहुच चुका है। है और देखिए पूरी सड़क खचा-खच भरी हुई है देखिए मेरे केमरमसन सुनी लिया दाओ आपको टॉप एंगल से दिखाएंगे कि किस सरसे जब सोबह हम यहां पर छे बज़े रिपोर्टिंग करने पहुंचे थे तो यहां पर केमल पॉलिस मौजूद नदराई थी लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं हजारों की तदाद में जो लोग हैं उनके इस्थानी लोग हैं समर्ता के वो यहां पर मौजूद नेखिए पूलिस की मौजूदगी भी यहां पर दिखाए जारी हो मैं देखिए आपको यहां से तस्वीरे दिखाता हूँ थोड़ी सी हैं आपको इस कबरिस्तान के बाहर की जहां पर की कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीक दी गई है यहां पर आर्दसेनिक बनों के जो जवान हैं सी आईसेप की तुकडियां हैं वो तेनाद की गई हैं और यहां पर देख सकते हैं मुकतार अंसारी के पूरा परिवार हैं उनके चाहे भाई हो या उनके भतीजे हो वो तमाम लोग यहां पर अंदर परिवार के कुनवे के दूसरे लोग मुझूद हैं और यह उनका तरीके से पुष्टेनी कबरिस्तान हैं यहां पर उनके पिता की उनकी माता की इसके लावा उनके दादा पर दादा की कबर यहां पर हैं मैं आपको बात कराता हूँ उन से सिरे पेरे केमरा वसल से वो लोगो तोड़ा कैमरा इज़र लेके आँ यहां पर क्या कहना चाहेंगे आप बहुत पारे लोग यहां पर आएं मुक्तारंधारी के लिए मैं इस वक्षाम के अंदर की तस्वीरे दिखाने के लिए जा और हम एक एक तस्वीर आपको कविस्तान के अंदर की दिखा रहा है इस वक्त जो बॉड़ी है जो श्राव है मुक्तारंधारी के लिए गया है और जाहिर तोर पे अगले कुछ मिनिट में जो आखरी नवाज है वो आखरी नवाज पड़ी पड़ी जाई हूँ उसकी तैया अंदर की जा रही है मैं इस वक्त यहां से उमर अंसारी को देख पा रहा हूँ जो मुक्तारंधारी के चोटे बेटे हैं उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूँ अब जल अंसारी को देख पा रहा हूँ और तमाम जो पड़िजन है मुक्तारंधारी को उनको यहां से द पूइन पूरोइ सेथे करनी है जो आकिरी सलाम करते हैं लेकिन यह फीडी इहां पर क्यों हाँ तो महांदबाद में रॉबिन हूड की छबी जो यहां के लोगों के के साह्यटा करते थे बेटован साधी में जिस तरीके से वो मदद करते से केवल महमदाबाद में लेकिन अगर पुरुवांचर वासियों के अगर हम बात करें तो 1990 के दसक में, 1980 के दसक में पहली बार मुक्तार अंसारी क्राइम की दुनिया में उन्होंने कदम रखा, मुखान सिंगिरों के साथ उनका नाम जुड़ा, उसके बाद जौनपूर, मौउ, गाजीपूर, आजमगड में जो संगटित अपराद होता था, उसमें मुक्तार अंसारी का नाम आते रहता था मुक्तार अंसारी की अदावत भी कई गैंगों के साथ हुई, उनका भी हम जिक्र करेंगे लेकिर हम तस्वीरे दिखा रहे हैं, इन सब के बावजूद, मुक्तार अंसारी का जब काफिला 1990-2000 के दसक में निकलता था, उनके काफिले में जो गुड़गे होते हैं, वो असला लहराते हुए जाते थे तो यह सब जो तस्वीरे जिन लोगों ने दिखा है, वो लोग आज यहाँ पर मुखुद नहीं हैं, लेकिन जिनके नजर में रॉबिन हुट की तस्वीरे थी, मुक्तार अंसारी की, वो लोग यहाँ पर मौजूद हैं, और इस भीड, भीड, जो पुलिस ने हलका बन प्र जन आए, उमर अंसारी को हमने देखा, अफजाल अंसारी को हमने देखा, मुक्तार अंसारी के बड़े भाई सुब बुदला को हमने देखा, कि किस तरीके से वो बाहर आएं, और बाहर आने के बाद यहाँ पर उन्होंने शांती के अपिल की पुलिस को भी हलका बलका इस्त खिलाफ कारवाई की जाएगी, अफायार दर्जोगा विडियोग्राफ है, मुक्तार अंसारी के भाई, एक और भाई जो है, यहाँ पर पहुंचे हुए है, मुक्तार अंसारी के परिजन है, और इनको आगे की तरफ ले जाए मुक्तार अंसारी के यह भाई है, यह चचेरे भाई है, जिनके लिए गेट खुल गया है, और वो विल्चेयर पर बैठे हुए है, और वो इस वक्त गरबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए, वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है, क्योंकि आखरी नवाज जो है, इस वक्त अदा की जाएगी, और वो अंदर जाते हुए यहाँ पर, देखे गेट खुल गया, गेट बंद हो गया, विल्चेयर पर हम देख पा रहे है, विल्चेयर आगे की तरफ बढ़ता हुआ, जहां पर कबर खोदा गया है, मुक्तार अंसारी का, ठीक वहीं के तरफ जाते हुए और एक बार फिर से अनाउस्मेंट किया गया, पुलिस के तरफ से बाहर की जैसे ही आखरी नवाज हो जाएगी, सुपर्ते खाक हो जाएगे, मुक्तार अंसारी हर किसी को इजाजब दी जाएगी, कि अंदर वो कबस्तान में जाए, आखरी सलाम वो कर सकते हैं, आखरी नव मुक्तार अंसारी का, उस सड़क से लेकर कबस्तान के गेट तक और दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मौ के तरफ से जो सड़क आती है, वहां की तस्वीर हम आपको दिखाएंगे, टॉप एंगल सौट हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से पुलिस की सकती के बाद, पुलिस ने जो माइक से अनाउस्मेंट किया कि F.I.R. दर्ज हो सकती है, चुनाओ का वक्त है, और ये तमाम तस्वीरे, वाइड तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं, एक पर फिर से नारेबाजी हुई है, पुलिस चेताओनी दे रही है, F.I.R. दर्ज होगा, फीर ने प भीड पीछे की तरफ हटती हुई, ये एक्स्वीर तस्वीरे के वहला आप ने उजट इन इंडिया पर देख सकते है, परामिलिक्ट्री फोसेस के जवान, नारेबाजी जिदर से हुई है, उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर, सिल्ड लेकर, हथियार लेकर, क्य जिदे वह आगे जाते हुए है, कि जहां पर दिखा रहा है, जहां पर की मौझूद पर केमरा बसन आपको दिखाएंगे, देखे सूनी लिया दो, बिल्कुल अंदर की तस्वीर दिखाएंगे, बाहर दिस तर से, पूरी हुजूम यहां पर है, पोलिस फोर्स है, वैसे ही तस्वीरे ले आपको दिखाएंगे, यहां पर की कुछुनिंदा जो है परिवार के और कुछ thighईली लोक जो हैं, वो यहां पर मुझूद है, बिल्कुल लेखे हैंगे, यहां से महांज, पचास मीटर की दूरी पर जहां पर भीड़ देख रहे हैं, वहां पर भीड़ अहो खोड़ा गयादा करीवन साड़े साथ फिट की जो कर्व थी और यहां पर शुरू होंगे और उसके बाद सुपुर्देखाग के बाद यहां पर आम लोग हैं उनके वहां पर आने की अनुमती दी जा सकती हालग यह प्रशासन के ऊपर है बस उनको दफनाने की तैयारी हो रही है, मतलब जो मुसल्मानों के धरम में होता है, वो चीज़ हो रहा है, अभी नहीं, अभी कमशनद 10-15 मिनित लगेगा, जी, जी, अभी, अभी सब लोग जो बाहर के लोग है, उनकी कबर के पास ही रखा गया है, पुलिस के अधिकारी जो अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीर है मापको सीज़ लखतार निगा रहा है जो हूँ कर रहे हैं उनको समझाइए अब रेकॉर्डिंग हो रही है वीडियोग्राफी हो रही है फायार दर्जोगा पुलिस सक्ती से पट रही है जरह यह तस्वी अब पुष्टा है मोडल कॉर्ड ऑफ कंड़क्ट है पीछे हट यह पीछे हट यह नारे बाजी नहीं पीछे हट यह नहीं तो एफ आइज दर्ज होगा परिजन भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग इस तरीके से घृदंग बाजी हा ना करे इस तरीके से नारे खूल हुआ तो भीर को समझाते हुए पुलिस् सक्ति से और दूसरी तरफ देखे रामलेट्री वोस की तस्वीर भीड के पीच में अंदर घुसते हुए लोगों को हुआँ पर समझाते हुए प्राप्लेट्री फोस कि आप लोग को सांथ रहिए अंदर की प्रक्रिया हो ज लोकल पुलिस करे कि कड़ी कारवाई दूसरी तरफ यहाँपर लिए पर जवान इसजान पर अपना जगा लेक्ते हूए लोकल पोलिस उन्हें जगा बनाने के लिए भीड़ ने नारेबाजी करती, भीड़ को सांत करने के लिए कुछ लोग बोल रहे हैं तो कुछ लोग नारेबाजी करती है, हर जगा इस तरीके से कुछ हुरदंगी होते हैं और इन हुरदंगी के खिलाफी F.I.R. दर्च करती है पुलिस, लोकल पुलिस का जो आखरी नवाज है वो पढ़ने के अपर तग्यारी हो रही है जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक देख पा रहा हूँ अगर यूगल आप इधर की तरह पाएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगर हम तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखिए लोग जो हैं इस दिवार पर चड़ने कब्रस्तान के दिवार पर गब्रस्तान के पेड़ों पर चड़ने की कोशिस कर रहा है लेकिन वहीं पुलिस समझाती हुई पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें ऐसा हरकत ना करें जो प्रोसेस है अंदर को दिखा पाएं जो वहां से देखें यहां पर देखें यहां पर यहां से पुलिस को हटाती हुई जरा सामने की तस्वीर है यहां पर पुलिस यहां पर आनॉसमेंट करती हुई यहां से लोगों को हटाती हुई यहां पर आप देख पा रहे हैं यहां पर आप देख पा रहे कवस्तान के बाहर की तस्वीर दिखा रहा है कवस्तान के बाहर का जो महौल टापस से थोड़ी देर पहले जिस तरीके से नारेबाजी हो रही थी अब खुद मुक्तार अंसारी का जनाजा जो है शव जो है आगे बढ़ नहीं पा रहा तक काफी मशक्कत करनी पड़ी मुक्तारंसारी के परिजनों को काफी मशक्कत करनी पड़ी मुक्तार यहा के लोकल पुलिस को और देखे है यहाँ पर पैरामिलिट्री फोर्स आगे की तरफ घड़ में बढ़ती हुई जिससे की भीड कंट्रोल में रहे law and order situation खराब ना हो अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है करबस्तान के अब अंदर की तस्वीर हैं आपको दिखा रहा है अंदर का प्रोसेस देखिए सुरू हो चुका है जरा close shot पीड़ पौदे हैं सायद उतने अच्छी तरीके से विज्वल नहीं रिखा पा है जो लेकिन मैं इस वक्त अपने आपको से देख पा रहा हूँ जो अंदर का प्रोसेस है वर्स प्रोसेस की सुरूआति हाँ पर हो चुकी है ओवर टू आनंद देखिए मैं आपको सीधी यहाँ पर exclusive बातचीत कराता हूँ सुपुर्दे खाग हो गया जो जानकारी मिल रही है सुपुर्दे खाग हो गया मुक्तारी अंसारी का और कितनी देर पहले हुआ है तो देखिए यह बता रहा है यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मट्टी है वो उनके कबर पर डाली जा रही है देखिए यह सीधी तस्वीर है हम आपको exclusive अंदर की दिखा रहा है कि अब यहां से लोग दीरे दीरे बापस बाहर निकलना शुरू हो रहा है इस्थानी लोग जो है वो लगतार यहां पर भीड लगा हुए है पुलिस लगतार को अब वो खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायद पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस रस्मोती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में वो तमाम चीजे जो है अंदर वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब देखना होगा कि जो परिबाहर है वो कितनी धेर के भीतर जो है यहां से कब्रिस्तान के बाहर निकलेगा और यह सरक पे लगतार जो पुलिस और प्रशासन है वो लगतार मुझूद है अंदर भी पुलिस के अधिकारी मुझूद है कब्रिस्तान की अंदर की तस्वीर है कि मैरे कैमरा पसंद सूरी जादवा आप कैमरा का फोकस है बिल्कु पर देखिए जो एक प्रक्रिया रस्म होती है उसके बाद वो यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहा हैं न्यूज एटी इंडिया पर किस तरह से यहां पर परिवार के सदर्स जो है वो लगातार यहां पर मौजूद है देखें मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहां पर देख पा रहा हूँ कि यहां पर फातिया पढ की खुदाई हुई है ठिक उनके बगल में उनके माता पिता का शौव है उहाँ पर उनका कबर है और यहाँ पर देखिए यह जो कबदस्तान आप देख पा रहें यह कबदस्तान ख Character के परिवार का और जो फातिया पढ़ने की जो प्रोसेस होता है वो process अभी पूरी की जाएगी और इस process के बाद ही मुक्तार अंसारी सुपृतिक हाग होंगे सुपृतिक हाग जैसे ही होंगे जितने भी लोग हैं यहाँ पर जो अंदर हैं मुक्तार अंसारी के relatives, मुक्तार अंसारी के परिजन, मुक्तार अंसारी के बेटे वो लोग कबरस्तान से बाहर निकलेंगे उसके बाद जैसे ही वो लोग बाहर निकलेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो इस्थानिया लोग यहाँ पर जो मौझूद हैं वो अंदर जा सकेंगे पुलिस ने सकती का इस्तमाल कर रही है, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, जना देखिए ये एक्स्कूजिव तस्वीरे, केवल न्यूज एक इंडिया पर, पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई, यहाँ पर देखिए, अब द से डील करती हुई क्योंकि लगातार रुक रुक इसी भीड से लगातार भीड से इन लोगों को चेतावनी दी जा रही है कि इसकतंबादेस पोलिस के जावान करते हैं उसके बाद उसके बाद जो है ये भीड एक बाद फिर से आगे आजाती है तो असे हमास को लगातार इहां पर दिखा रहे हैं biz that in इंडिया पर एक्स्क्लूजिव त भीड पी मुक्तालन सारी के परिजन है वो दूसरे तरफ आए हैं अब ऐसा लग रहा है कि फातिया पढ़ने की जो प्रक्रिया है उसकी वो सुरू हो रही है फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुसी भी पल यहां पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे यहां से देख पारा हू मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शव के पास मौजूद है ज़रा अगर क्रोल सौट आप दिखा पाएं यूगल हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है क्योंकि पेड़ पौधे काफी ज़ादा है और हर करुसान की इसी तरीके की तस्वीर होती है पेड़ पौधे होते हैं लेकिन ये तस्वीरे ज़रा आप देखिए और कबर के पास फिलाल हम देख पा रहे हैं कि मुखतार अंसारी का बेटा उमर अंसारी वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं ज़रा मेरे पास आईए यूगली हाँ से आप एक प्लोस सौड दिखा पाएंगे ज़रा पैन करिए उस जगा जहां पर हम देख पा रहे हैं मौलवी को साब को देख पा रहे हैं सिर्फ पे पगडी है और शव के पास वो बैठे हुए है तो जाहिर तोर पे जो फातिया पढ़ने की प्रक्रिया है वो किसी भी पल सुरु हो सकती है अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से कबस्तान में काफी मुश्किल पर देखा यहां पर आके गमगीन माहुल में इसी पार्क में बैठे हुए था कुछ लोग वक्त हम काली बाग कबरिस्तान के बाहर मौजूद है और जो मुक्तार अंसारी का जो जनाजा है वो कबरिस्तान के अंदर पहुँच चुका है बाहरी पुलिस थोर जो है वो यहां प पर बना रहा है वो आखरी पल कैद करना चाहते हैं यहां पर समाजबादी पाटी के पूर्वनेता भी पहुचे थे और यहां पर मुक्तार अंसारी के सपोर्ट में नार्यवाजी वह उनके परिवार के लोग भी लगतार यहां पर आम लोगों से अपील कर रहा है कि शान्त पर पोलिस की मोजूदगी भी यहां पर दिखाई जारी है आपको यहांसे तस्वीरे भाटा हूं ठोड़ी सी अगर हम देख पाएं तो देखिए यहां पर जहांपर के पोलिस पीसी की जवान खड़े हुए हैं यहांसे मैं आपको तस्वीरे मेरे केपो आपको पुरा परिवार है उनके चाहे भाई हो या उनके भतीजे हो वो तमाम लोग यहां पर अंदर परिवार के कुनवे के दूसरे लोग मुझूद है और यह उनका तरीके से पुष्टेनी कबरिस्तान है यहां पर उनके पिता की उनकी माता की इसके लावा उनके दादा- पर यहां पर देखिए पुलेमा काउंसिल के एक मौलाना साब भी यहां पर है मैं आपके बात कराता हूँ उनको थोड़ा कैमरा इसरे लेके आँ यहां पर सादिक साब क्या कहना चाहेंगे आप बहुत पारे होग नहां पर आहें मुक्तार अंजाम दे रहा है और हम एक एक तस्वीर आपको कवस्तान के अंदर की दिखा रहे हैं इस वक जो बाडी है जो श्रुशाओ है मुक्तार अंसारी का वो उनके कबर के पास रख दिया गया है और जाहिर तोर पर अगले कुछ मिनिट में जो आखरी नवाज है वो आखरी नवाज पढ़ी जाएगी हूँ उसकी तयारी अंदर की जा रही है मैं इस वक्त यहां से उमर अंसारी को देख पा रहा हूँ जो मुक्तार अंसारी के चोटे बेटे है उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूँ अब जल अंसारी को देख पा रहा हूँ और तमाम जो पढ़ीजर है मुक्तार अंसारी को उनको यहां से देख पा रहा हूँ जो वो तमाम प्रोसेस कर रहा है आखरी नवाज यहां पर पढ़ी जाएगी और आखरी नवाज के बाद सुपर दिखाक कर दिया जाएंगे ये भीड़ यहां पर क्यों है क्योंकि जो शबी मुक्तार अंसारी की थी महमदाबाद में वो रॉबिन हुट की शबी जो यहां के लोगों को साहता करते थे बेटियों की साधी में जिस तरीके से वो मदद करते थे केवल महमदाबाद में लेकिन अगर पुरुवांचल वासि उसमें मुक्तार अनसारी का नाम coupon के साथ हैं कि अदावत भी गैंगों के साथ हूई उनका भी हम छिकर करेंगे लेकिन हम तस्वीरे दिखा रहे हैं इन जब के बावजूद मुक्तार अंषारी का जब काफिला 1990-2000 के दसक में निकलता था तो उनके काफिले में जो गुडगे होते हैं तो असला लहराते हुए जाते थे पुलिस ने यहाँ पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से सक्ती से निप्ता अंदर से मुक्तार अंसारी के परिजन आए उमर अंसारी को हमने देखा अफजाल अंसारी को हमने देखा मुक्तार अंसारी के बड़े भाई सुभी बदला को हमने देखा कि किस तरीके से वह बाहर आ पर बढ़ करने के बाद यहां पर उन्होंने शांती के अपिल कीकी पुलिस section aillas में ए उसके बाद यहां पर पिड ऑब जो हैं गरा फ़ीड अब यहांसे पुलिस पिलिस ने पुलिस ने यहां पर पुलिस ने यहां हमसे चताउनी दे दिया बीड को बड़ी खबर चेतावनी देदी है कि एलेक्षन का समय है कोई भी नारेबाजी करता है तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी अफाईयार दर्जोगा विडियोग्राफ है मुक्तार अंसारी के भाई एक और भाई जो है यहाँ पर पहुंच गया है मुक्तार अंसारी के परिजन है और इनको आगे की तरफ ले जाए पर पताईये एलेक्षन का समय है कोई भी नारेबाजी करेगा विडियोग्राफी हो रही है अफाईयार दर्ज किया जाएगा चेतावनी गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसारी के यह भाई है यह चचेरे भाई है जिनके लिए गेट खुल गया है और वो वीलचेयर पर बैठे हुए है और वो इस वक्त करबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है क्योंकि आखरी नवाज जो है इस वक्त अदा की जाएगी और वो अंदर जाते हुए यहाँ पर देखे गेट खुल गया गेट बंद हो गया सुपरतेखाक हो जाएंगे मुक्तार अंसारी हर किसी को इजाज़त दी जाएगी कि अंदर वो कबस्तान में जाए आखरी सलाम वो कर सकते हैं आखरी नवाज वो भी पढ़ सकते है लेकिन इस वक्त जितने भी रिलेटिवस हैं वो मुक्तार अंसारी के वो अंदर पहुच चुके हैं और जो प्रॉसेस है आखरी नवाज का वो कुछी पल में यहाँ पर सुरुवात कर दिया जाएगा एक बार फिर से दिखाएगे ज़रा वाइट तस्वीरे जो पैत्रिक आवास है मुक्तार अंसारी का उस सड़क से लेक पर फिर से नारेबाजी हुई है पुलिस चेताओनी दे रही है फायार दर्ज होगा भीड ने पीछे से नारेबाजी की पुलिस चेताओनी पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई जहां से नारेबाजी हो रही है पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई देखे यह तस्वीर केवल आप नियुजेटिन इंडिया पर देख सकते हैं पैरा मिलेक्टरी फोसेस के जवान नारेबाजी जिदर से हुई है उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगाकर अपना हलमेट और सीधे हुआ आगे जाते हुए कि जहां प हम चीज़े कबरिस्तान के बाहर की तस्वीर आपको दिखा रहा हैं जहां पर की दिस्त मौझूद तो एक येरे कैमरा पस़न आपको दिखाएंगे देखें सुनी लियादाओ बिलकुल अंदर की तस्वीर दिखाएंगे बाहर दिस तर से पूरी खुळूम यहाँ पर है प जुक्तार अंसारी की जो कबर है उसे कल खोदा ग्यादा करीवन साड़े साथ फिट की जो कर्व थी और बिल्कुल उनकी कबर के सामने ही उनकी माता की उनके पिता की और उनके जो दूसरे निश्टदार है उनके खांदान के उनकी कबर वहां पर है और यहां पर देखिए थो करवाई एदम उनको दफनाने की तैयारी हो रही है मतलब जो मुसल्मानों के धरम होता है वह चीज हो रहा है अभी नहीं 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 अभी कंद 10-15 लगेगा भी टाया जी जी अभी सब लोग जो बाहर के लोग हैं वो लोग आएंगे मिटी देंगे उसके बाद अभी उनका जो जनाजा है वो बिलकुल उनकी कब्र के पास ही रखा गया है पोलिस के अधिकारी जो है वो भी इस कब्रिस्तान के अंदर मौजूद है और यह अनसारी परिवार का पुष्टेनी कब्रिस्तान है जिसकी तस्वीर मापको उस्यज्य लगा रहा है जो हूह कर उनको समझाइब रेकौडिंग हो रही है विडियो गवाफि हो रही है फाय दफ होगा पोलिस सक्ति से निपट रही है जलाां यह तस्वीर दिखाए पिछे हट यह अचार संगीता है मोडल कोड ऑफ कंड़क्ट है पीछे हट यह पीछे हट यह नारे बाजी नहीं पीछे ह कि बीड के बीच में अंदर घुषते हुए लोगों को उहां पर समझाते हुए परम लेक्स की प्रक्रिया हो जाने दीजिए कोई रसी के इस तरफ ना आए, रसी के इस तरफ आता है, जो रसी करका आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी, लोकल पुलिस करेगी कड़ी कारवाई, दूसरी तरफ यहांपर दखे पर देखे पर हर जगा पर जगा पर आउटर रेंज में, अपना जगा लेकते हुए के खिलाफी FIAR करती है पुलिस लोकल पुलिस और लोकल पुलिस के अलादिकारी से लगतार चेताउनी दे रहे हैं लगतार जी सित तरीके से कह रहे हैं और जो है अन्दर भी कभस्तान चाहर पर करही बदेजिके न्वाज और अपढ़ी जा रही है वो अब पढ़िने की तैयारी हापड की जा रही है मुखतार अंसारी का जो आखरी नवाज है वो पढ़ने की हापड तैयारी हो रही है जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक्त देख पा रहा हूँ अगर युगल आप इधर की तलफ आएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगर आप तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखिए देखिए लोग जो हैं इस दिवार पर चड़ने कब्रस्तान के दिवार पर गब्रस्तान के पेड़ों पर चड़ने की कोशिस कर रहा है लेकिन वहीं पुलिस समझाती हुई पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें जो प्रोसेस है अंदर सुपुर्ते खाक का वो प्रोसेस उस प्रोसेस की शुरुआत हो चुकी है जो हम यहांसे तस्वीर देख पा रहे हैं और जो प्लोस तस्वीरे अंदर की वहां की दिखाईएगा अगर आप close तस्वीरे अपने दर्सकों को दिखा पाएं, जो वहाँ से, देखें यहाँ पर, देखें यहाँ पर, यहाँ से पुलिस को हटाती हुई, जरा सामने की तस्वीर है यहाँ पर, पुलिस यहाँ पर अनॉसमेंट करती हुई, यहाँ से लोगों को हटाती हुई, यह पर नहीं थे उह पर आप देखें यहां पर आ पको लेके पर दिखा रहे हैं कभस्तान के अंदर की तस्वीर रहे हैं कभस्तान के बाहर की तस्वीर occupy रहे को इस तो 친िके इसे नारेबाजी होजी हुँ थी खुद मुक्तार अंसारी का जनाजा नहसी नहस forsk兒 करने पड़ी मुक्ता-रनसारी के परीजनों को काफी मशक्कात करनी फ़री यहां के लोकल पुलिस की ओर और देखिए यहां पर paramilitary force आगे की तरफ भीड में बढ़ती हुए क्योंकि भीड से लगातार बीच में नारेबाजी हो जा रही है उस नारेबाजी को कंट्रोल करने की कोशिस हो रही है और उस भीड में आगे प्रोसेस जो है अंदर दाखिल होती हुई जिससे की भीड कंट्रोल में रहे लॉग और सिट्वेशन खराब ना हो अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है करबस्तान के अंदर की तस्वीर हैं आपको दिखा रहे हैं अंदर का प्रोसेस यहां पर हो चुकी है ओवर टु यू आनंद देखिए मैं आपको सीधी यहां पर एक्स्क्लूजी बातचीत कराता हूं सुपुर्दे खाग हो गया जो जानकारी मिल रही है शक्त समाधाने सुपुर्दे खाग हो गया मुक्तारी अंसारी का जी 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 और किती दिर पहले हु अब देखिए धीरे-धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मटी है वो उनके कबर पर डाली जा रही है देखिए यह सीधी तस्वीर है मापको एक्स्टूसिव अंदर की दिखा रहा है कि आप यहां से लोग धीरे-धीरे बापस बाहर निकलना शुरो हो रहे हैं तो द लगतार यहां पर भीड लगा हुए हैं पुलिस लगतार वो खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायद पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस रस्मोती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में वो तमाम चीजे जो है अंदर वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब देखना होगा कि जो परिबाहर है वो कितनी देर के भीतर जो है यहां से कबरिस्तान के बाहर निकले का और यह सब्सक्राइब लगतार जो पुलिस और प्रशासन है बो लगतार मोजूद है अंदर भी पुलिस के अधिकारी केमरा का फोकस है बिल्कुर सामने आप जहां पर भीट देख रहा है वही पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खो दी गईती करीवन साले साथ फिट की उसके उनके ही पास में उनके रिष्टारों के उनके माता पिता की कबरे उनका पुछ्टेनी यह कबरिस्तान है काली बाग ज देखिए जो एक प्रक्रिया रस्म होती है उसके बाद वो यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहा है न्यूज एटी इंडिया पर कि किस तर से यहां पर परिवार के सदस जो है वो लगातार यहां पर मौजूद है देखे मैं आपको बतादू कि अभी तक सुपुर्टे-खाक नहीं हुआ है Moktar Angency की जो तस्वीरे में यहां पर देखा रहा हूँ कि यहां पर फात्या पढ़ने किया जो प्रक्रिया को अभी किया जाएगा उसके लिए उहां पर पूरी तयारी की जा रही है फिलाल मुक्तार अंसारी के शव जो है उसके माता पिता के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता पिता का शव है उहां पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे ये कबरस्तान, खांदानी कबरस्तान है, मुक्तार अंसारी के परिवार का, अंसारी परिवार का और जो फातिया पढ़ने की जो प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस अभी पूरी की जाएगी और इस प्रोसेस के बाद ही मुक्तार अंसारी सुपृतिखाक होंगे, सुपृतिखाक जैसे ही होंगे जितने भी लोग हैं यहाँ पर जो अंदर हैं मुक्तार अंसारी के रिलेटिब्स, मुक्तार अंसारी के परीजन, मुक्तार अंसारी के बेटे, वो लोग कबरस्तान से बाहर निकलेंगे उसके बाद जैसे ही वो लोग बाहर निकलेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो इस्थानिय लोग यहां पर जो मौझूद हैं वो अंदर जा सकेंगे पुलिस ने सक्ति का इस्तमाल कर रही है पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई जरा देखिए यह एक्स्कूजिव तस्वीरे केवल न्यूज एक इंडिया पर पुलिस भीड को पीछे खदरती हु पीछे हटी है आप लोग पुलिस यहां पर सक्ति से इन लोगों से डील करती हुई क्योंकि लगातार रुक रुक इसी भीड से लगातार भीड से इन लोगों को चेतावनी दी जा रही है कि मोडल कौड अफ कंडक्ट यहां पर लागू है यहां पर आचार संगीता लागू अगर भीड की भीडियोग्राफी हो रही है जो लोग भी नारेबाजी करेंगे उनके खिलाफ F.I.R. दर्ज की जाएगे भीड पीछे जाती हुए क्योंकि पुलिस जब जब बल प्रियोग करती है परामिलिटरी फोसेस के जवान जब जब बल प्रियोग करते है तब तक ये भीड पीछे जाती है उसके बाद जैसे ही ढिलाई थोड़ा सा पैरामिलिटरी फोसेस के जवान करते हैं उत्तापदेस पुलिस के जवान करते हैं उसके बाद उसके बाद जो है ये भीड एक बार फिर से आगे आ जाती है तो तस्वीरे हम आपको लगातार यहाँ पर पार हैं हम जो को आइसा लग रहा है कि फातिया पढ़ने की जो प्रक्रिया है शुरू हो रही है। कुछी भी पल यहाँ पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरें यहाँ से देख पारा हूँ मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शाओ के पास मौजूद है जड़ा अगर क्लो सौट आप दिखा पाएं यूगल हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है क्योंकि पेड़ पौधे काफी ज़ादा है और हर करुसान किसी तरीके की तस्वीर होती है पेड़ पौधे होते है लेकिन यह तस्वीरे जड़ा आप देखिए और कबर के पास फिलाल हम देख पा रहे है कि मुखतार अंसारी का बेटा उमर अंसारी वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे है जड़ा मेरे पास आईए यूगली हाँ से आप एक क्लोस सौट दिखा पाएंगे जड़ा पैन करिये उस जगह जहाँ पर हम देख पा रहे है मौलवी को साब को देख पा रहे है सिर पे पगड़ी है और शव के पास वो बैठे हुए है तो जाहिर तोर पे जो फातिया पढ़ने की प्रक्रिया है वो किसी भी पल सुरू हो सकती है अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे है अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से कब्रस्तान में काफी मुश्किल हो रहा है क्योंकि पेड़ परदें यहां पर लगातार है लेकि हम कब्र के बास बेखें मुक्तार अंसारी को सुपुर्देखा कर दिया गया है जो फातिया वो पढ़ लिया गया है उनके बेटे अभी हमने देखा यहाँ पर आके गमगीन माहुल में इसी पार्क में बैठे हुए था कुछ लोगों इस वक्त हम काली बाग कबरिस्तान के बाहर मुझूद है और जो मुक्तार अंसारी का जो जनाजा है वो कबरिस्तान के अंदर पहुँच चुका है बाहरी पुलिस फोर जो है वो यहाँ पर तेनाते इस्थानी लोग जो है जिनकी नजर में रॉबिन हुटते मुक्तार अंसार है और देखिए पूरी सड़क खचा-खच भरी हुई है देखिए मेरे केमरमसन सुनी लिया दाओ आपको टॉप एंगल से दिखाएंगे कि किस सरसे जब सोबह हम यहां पर छे बज़े रिपोर्टिंग करने पहुंचे थे तो यहां पर केमल पॉलिस मौजूद नदराई थी लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं हजारों की दादाथ में जो लोग है ऐनके इस्थानी लोगें समर्था के वो इहां पर मौजूद नेखिए पॉलिस की मौजूदगी भी यहाँ पर दिखाए जारी हो मैं देखिए आपको यहां से तस्मीरे दिखाता हूं दोड़ी सी जहांपर की जो सुपर्देखाग की कारवाई है वो की जानी देखिए सुनील यादो यह सीरी तस्विर दिखा रहे हैं आपको इस कबरिस्तान के बाहर की जहांपर की कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीग दी गई है यहांपर आर्दसेनिक बनों के जो जवान है सियाई देख सकते हैं मुकतार अंसारी के जो पूरा परिवार है उनके चाहे भाई हो या उनके भतीजे हो वो तमाम लोग यहां पर अंदर परिवार के कुनवे के दूसरे लोग मौजूद है और यह उनका तरीके से पुष्टेनी कबरिस्तान है यहां पर उनके पिता की उनकी मात सब्सक्राइब के एक मौलाना साब भी यहां पर है मैं आपको बात कराता हूँ नसे सिदे पेरे केमरा वसंद से उनको थोड़ा कैमरा इज़र लेके आँ यहां पर आप सादिक साब क्या कहना चाहेंगे आप बहुत पारे होग यहां पर आएं मुक्तार अंसारी के सब्सक् और हम एक एक तस्वीर आपको कबस्तान के अंदर की दिखा रहा है इस वक्त जो बाडी है जो शाओ है मुक्तार अंसारी का वो उनके कबर के पास रख दिया गया है और जाहिर तोर पे अगले कुछ मिनिट में जो आखरी नवाज है वो आखरी नवाज पढ़ी पढ़ी जा पर पढ़ी जाएगे और आखरी नवाज के आखरी न पूब टिखाक कर दिया जाएंगे मुक्तार अंसारी और जैसे ही सुपर टिखाक होंगे अंकिता उसके बाद से ही यह जो तमाम भीड है उसके लिए गेट यहां से खोल दी जाएगी, वो भीड एंटर करेंगे, और जिनको भी नवाज अदा करनी है, जो आखिरी सलाम करना है मुक्तार अंसारी को, वो मुक्तार अंसारी को अपना आखिरी सलाम कर सकते हैं, लेकिन यह भीड यहां पर क्यों है, क्योंकि जो शबी मुहमदाबाद में वो रॉबिन हुड की छबी, जो यहां के लोगों को साहता करते थे, बेटियों की साधी में जिस तरीके से, वो मदद करते थे, केवल मुहमदाबाद में, लेकिन अगर प्रुवांचर वासियों के अगर हम बात करें तो, 1990 के दसक में, 1980 के दसक में, पहल कावद भी कई गैंगों के साथ हुई, उनका भी हम जिक्र करेंगे, लेकिन हम तस्वीरे दिखा रहे हैं, इन सब के बावजूद, मुक्तार अंसारी का जब काफिला, 1990 के दसक में निकलता था, उनके काफिले में जो गुड़गे होते हैं, वो असला लहराते हुए जाते थ हैं, उसके बाद यह भीड छटी हैं यहाँ पर, जड़ा यह वाइड तस्वीरे जो हमां अंदर की तस्वीर तो दिखाई रहे हैं अपने दर्सकों को, बाहर की भी एक बार तस्वीर दिखा दीजिए, बाहर जो है, थोड़ा सा भीड कंट्रोल में होई है, पोलिस ने यहा पर उन्होंने शांती के अपिल की पुलिस को भी हलका बलका इस्तमाल करना पड़ा है, और उसके बाद यहाँ पर जो है भीड अब जो है कंट्रोल में आ चुका है, अब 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 यहाँ से पुलिस, पुलिस ने, पुलिस ने, यहाँ पर, पुलिस ने यहाँ से चेतावनी दे दी है भीड को बड़ी खबर चेतावनी दे दी है कि एलेक्शन का समय है कोई भी नारे बाजी करता है तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी अफाई यार दर जोगा विडियोग्राफ मुक्तार अंसारी के भाई एक और भाई जो है परिज़य और इनको आगे की तरफ ले जाएगा जो लोगों को जो लोग भी गेट खुलता हुआ मुक्तार अंसारी के ये भाई है ये चचेरे भाई है जिनके लिए गेट खुल गया है और वो विलचेर पर बैठे हुए है और वो इस वक्त करबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है क्योंकि आखरी नवाज जो है इस वक्त अदा की जाएगी और वो अंदर जाते हुए यहाँ पर देखे गेट खुल गया गेट बंद हो गया विलचेर पर हम देख पार है विलचेर आगे की तरफ बढ़ता हुआ आखरी सलाम वो कर सकते हैं आखरी नवाज वो भी पढ़ सकते हैं लेकिन इस वक्त जितने भी रिलेटिवस हैं वो मुक्तार अंसारी के वो अंदर पहुँच चुके हैं और जो प्रॉसेस है आखरी नवाज का वो कुछी पल में यहाँ पर सुरवात कर दिया जाएगा एक बार फिर से दिखाएए जो पैतरिक आवास है मुक्तार अंसारी का उस सड़क से लेकर कब्रस्तान के गेट तक और दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मौग के तरफ से जो सड़क आती है वहाँ की तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे टॉप एंगल सौट हम आपको द दर्जोगा पुलिस चितावनी दे रही है फायार दर्जोगा भीड ने पीछे से नारेबाजी की पुलिस ने चितावनी पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई जहां से नारेबाजी हो रही है पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई जहां से नारेबाजी हो रही है पुलि हेलमेट और सिधे वो आगे जाते हुए कि जहां पर की तस्वीर हैं जहां पर की मुझूद पर केमरा बसन आपको दिखाएंगे देखे सूनी लियादो बिल्कुल अंदर की तस्वीर दिखाएंगे बाहर दिस तर से पूरी हुजूम यहां पर है पुलिस फोर्स है वैसे ही द करनी की पर है उसे कल खोदा गयादा करीवन過來 31st फिट की जो कर थी और इनकी कभण के सामने ही उनकर सामने ही उनकी माता की उनके पिता की और छो ही ठोरी पर्यूब्र के बाद की जा सकती हालग यह प्रशासन के ओपर है बहुत अच्छा करवाई है अब बस उनको दफनानी की तैयारी हो रही है मतलब जो मुसल्मानों के धरम में होता है वो चीज हो रहा है अभी नहीं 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 अभी कर दास पंदर मिनित लगेगा बिटाएं जी जी अभी सब लोग जो बाहर के लोग हैं उन लोग आएंगे म बिलकुल उनकी कबर के पास ही रखा गया है पुलिस के अधिकारी जो है वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद है और ये अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीर है मापको सीज़े लगतार निगा रहा है जो हू हू कर रहे हैं उनको पुलिस सकती से ने पट रही है जड़ा ये तस्वीर दिखाईए पीछे हट ये अचार संगीता है मोडल कोड ऑफ कंड़क्ट है पीछे हट ये पीछे हट ये नारेबाजी नहीं पीछे हट ये नहीं तो फाइयार दर्ज होगा परिजन भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि रिकॉर्डिंग हो रही है तो किसी भी वक्त यहां आउट अप पर्टोल हुआ तो फाइयार दर्ज कर ली जाएगी तो भीड को समझाते हुए पुलिस सकती से और दूसरी तरफ देखिए परामिलेट्री फोस की तस्वीर भीड के बीच में अंदर घुसते हुए भीड के उहां पर समझाते हुए परामिलेट्री फोस की आप लोग सांत रहिए अंदर की प्रॉसेस अंदर की प्रक्रिया हो जाने दीजिए कोई रसी के इस तरफ ना आए रसी के इस तरफ आते है जो ब्रस्ति करके है आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी लोकल पुलिस कर लोकल पुलिस के अलादिकारी जिस तरीके से लगातार चेतावनी दे रहे हैं लगातार जिस तरीके से कह रहे हैं और देखें अंदर जो है अंदर भी कवस्तान के अंदर चहर पर शुरूओगे जो आखरी नवाज है वो अब पढ़ी जा रही है वो अब पढ़ीने की तैयारी हापड की जा रही है मुखतार अंसारी का जो आखरी नवाज है वो पढ़ने की आप तैयारी हो रही है जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक देख पा रहा हूँ, अगर युगल आप इधरत की तरफ आएंगे तो पेड़ कुछ कम है, इधर से अगर आप तस्वीर दिखा पाएंगे, ठीक आप जो तस्वीरे हैं, देखिए, देखिए, लोग जो हैं इस दिवार पर चड़ने, कब्रस्तान के दिवार पर, गब्रस्तान के पेड़ों पर चड़ने की कोशिस कर रहा है, लेकिन वहीं पुलिस समझाती हुई, कि आप ऐसा हरकत ना करें, ऐसा हरकत ना करें, जो प्रॉसस है अंदर, सुपुरते खाक का, वो प्रॉसस, उस प्रॉसस की शुरुवात हो चुकी है, उस प इहां से लोगों को हटाती उभी यहां पर यहां से अलराड यहां पराड के अंदर के सवीर इंतार Who कभी मुकति 똑같 इहां के लोकल पुलिस को और देखें यहा पर ютьर्षब आ बीच जो ALगा ट्रह में विस में नारे बाजी हो जा रहीए उस विä नारे बाजी को को सि नारार इन्ट्रोल करने की को जिस हो रही थै और उस भीड में आगे पैड़ा मुलिट्री फोसेश जो है अंदर दाखिल होती हुई जिससे की भीड कंट्रोल में रहे लॉग और सीटुएशन खराब ना हो अंदर प्रोसेश सुरू हो चुका है अंदर प्रोसेश सुरू हो चुका है करबस्तान के अब अंदर की तस्वीर अंदर के लोगों ने जानकारी दिये कि सुपुर्दे खाग मुक्तार अंसारी का हो चुका है देखिए यहां पर परिवार के लोग स्थारी लोग यहां पर मुझूद है और अब देखिए धीरे धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मट्टी है वो उनके कबर पर डाली जा रही है देखिए यह सीधी तस्वीर है मैं आपको एक्स्वीर अंदर की दिखा रहा है कि अब यहां से लोग धीरे धीरे बापस बाहर निकलना यानि लोग जो है वो लगतार यहां पर भीड लगा हुए है पुलिस लगतार को खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायद पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस रस्मोती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में वो तमाम ची अंदर भी पुलिस के अधिकारी मुझूद है कबरिस्तान की अंदर की तस्वीर है कि मैरे केमरा पसंद सूरी जादव आप केमरा का फोकस है बिल्कुल सामने आप जहां पर भीड देख रहा है वही पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खोदी गईती करीवन साले साथ फिट की जो है उसके उनके ही पास में नके रिष्ठदारों के उनके माता पिता की कबरे और उनका पुछतेनी और यह कबरिस्तान जिसका नामे कालीबाग कबरिस्तान वहाँ पर भी जो है अब सुपुर देखांग मुक्तार अंसारी को कर दिया परिवार के रिष्ठदार मौझी relied और यहां पर देखिए जो एक प्रक्रिया रस्म होती है उसके बाद वो यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहा हैं न्यूज 18 इंडिया पर कि किस तरह से यहां पर परिवार के सदर से जो है वो लगातार यहां पर मौजूद है देखें मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहां पर देख पा रहा हूँ कि यहां पर फातिया पढ़ने किया जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को अभी किया जाएगा उसके लिए उहां पर पूरी तयारी की जा रही है फिलाल मुक्तार अंसारी के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता-पिता का शौव है उहां पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे हैं यह कबरस्तान खांदानी कबरस्तान है मुक्तार अंसारी के परिव मुकतार अंसारी के बैटे उसके बाद जैसे ही वह निकलेंगे और इसके बाद यहाँ पर जो इस्थानिया लोग यहाँ पर जो मुझूद हैं वो अंदर जा सकेंगे पुलिस में इस्तेमाल कर रही है पुलिस भीड़ को पीछे खदरती हुई जरा देखिये यह देखिए पुलिस भ्यिड की पीछे खदेड़ी कहे रही है कोई जाना पड़ेगा पीछे आप लोग यहाँ नहीं रही है सकते हैं, जो लोग भी नारेबाजी करेंगे उनके खिलाफ FIAR दर्ज की जाएगे भीड पीछे जाती हुए क्योंकि पुलिस जब जब बल प्रियोग करती है परामिलेटरी फोसेस के जवान जब जब बल प्रियोग करते है तब तक ये भीड पीछे जाती है उसके बाद जैसे ही ढिलाई थोड़ा सा परामिलेटरी फोसेस के जवान करते है उत्तापदेस पुलिस के जवान करते है उसके बाद उसके बाद जो है ये भीड एक बार फिर से आगे आ जाती है तो तस्वीरे हम आपको लगातार यहाँ पर दिखा रहे हैं न्यूज रीट इन इंडिया पर एक्स्क्रूजिव तस्वीरे हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं फीड पीचे किस दूसरे परिजन है वो फिल्हाल दूसरे तरफ यहाँ पर कर्वस्तान में आए हैं यहां पर देख पारहा है है जो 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 मुक्ताल अंसारी के परिजन है वो दूसरे तरह तरह आए है अब ऐसा लग़रा है कि फाटिया पढ़ने की जो प्रक्रिया है उसकी वो सुरू हो नहीं है फाटिया पढने की alankiejा जो है वो कुछी भी पल यहाँ पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरें यहाँ से देख पारा हूँ मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शाओ के पास मौजूद है जरा अगर क्लोस सौट आप दिखा पाएं यूगल हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है क्योंकि पेड़ पौधे काफी जादा है और हर करुसान कि इसी तरीके की तस्वीर होती है पेड़ पौधे होते हैं लेकिन यह तस्वीरे जरा आप देखिए और कबर के पास फिलाल हम देख पा रहे है कि मुखतार अंसारी का बेटा उमर अंसारी का वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे है जरा मेरे पास आईए यूगली हाँ से आप एक क्लोस सौट दिखा पाएंगे जरा पैन करिये उस जगा जहां पर हम देख पा रहे है मौलवी को साब को देख पा रहे है सिर पे पगड़ी है और शव के पास वो बैठे हुए है तो जाहिर तोर पे जो फातिया पढ़ने की प्रक्रिया है वो किसी भी पल सुरू हो सकती है अंदर की तस्वीरे अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे है अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से कब्स्तान में काफी मुश्किल हो रहा है क्योंकि पेड़ परदें यहां पर लगातार है लेकि हम कब्र के बास मुक्तार अंसारी को सुपुर्देखा कर दिया गया है जो फातिया वो पढ़ लिया गया है उनके बेटे अभी हमने देखा यहाँ पर आके गमगीन माहुल में इसी पार्क में बेटे हुए था कुछ लोगों इस वक्त हम काली बाग कबरिस्तान के बाहर मुझूद है और जो मुक्तार अंसारी का जो जनाजा है वो कबरिस्तान के अंदर पहुँच चुका है बाहरी पुलिस फोर जो है वो यहाँ पर तेनाते इस्थानी लोग जो है जिनकी नजर में रॉबिन हुटते मुक्तार अंसार है और देखिए पूरी सड़क खचा-खच भरी हुए देखिए मेरे केमरेसन सुनी लिया दाओ आपको टॉप एंगल से दिखाएंगे कि किस सरसे जब सोबह हम यहां पर छे बजे रिपोर्टिंग करने पहुंचे थे तो यहां पर केमल पॉलिस मौजूद नदर आई थी लेक केमरेसन आपको दिखाएंगे यह तसीरे एक्स्क्लूजिव जहां पर की जो सुपर्देखाग की कारवाई है वो की जारी देखिए सुनील यादो यह सीरी तस्विर दिखा रहे हैं आपको इस कबरिस्तान के बाहर की जहां पर की कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीग दी की गई है यहां पर आरदसेनिक बनों के जो जवान हैं स्याइसेप की तुकडियां है वो तेनाट की गई है और यहां पर रेख सकते हैं मुकतार अंसारी की इसके लावा उनके दादा-परदादा की कबर यहां पर है करीवन साढ़े साथ फिट की कबर मैं इस वक्रत्तान के अंदर की तस्विरे दिखाने के लिए जा रहा हूं टेकस्ताँ के अंदर की ते डेकिये बाहर तो प्रॉस फोर्स कि पूरी एरेज्ळमन्ट है लेकिन अंदर की जो प्रोसे सह वह आपको हम दिखा बेटे हैं उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूं अब जल अंसारी को देख पा रहा हूं और तमाम जो पढ़िजन है मुक्तार अंसारी को उनको यहां से देख पा रहा हूं जो वो तमाम प्रोसेस कर रहा है आखरी नवाज यहां पर पढ़ी जाएगी और आखरी नवाज करना मुक्तार अंसारी को वो मुक्तार अंसारी को अपना आखरी सराम कर सकते हैं लेकिन यह भीड़ यहां पर क्यों है क्योंकि जो शबी मुक्तार अंसारी की थी महमदाबाद में वो रॉबिन हुट की छबी जो यहां के लोगों को साहता करते थे बेटियों की साधी में जिस नाम जुड़ा उसके बाद जॉन पूर मौू गाजीपूर आजमगड में जो संगटित अपराद होता था उसमें मुक्तार अंसारी का नाम आते रहता था असला लहराते हुए जाते थे तो ये सब जो तस्वीरे जिन लोगों ने दिखा है वो लोग आज यहाँ पर मुक्तार अंसारी की वो लोग यहाँ पर मौजूद है और इस भीड भीड जो पुलिस ने हलका बल प्रयोक यहाँ पर किया है उसके बाद यह भीड छटी है यहाँ पर जड़ा यह वाइड तस्वीरे जो हमां अंदर की तस्वीर तो दिखाई रहे अपने दर्सकों को बाहर की भी एक बार तस्वीर दिखा दीजिए बाहर जो है थोड़ा सा भीड कंट्रूल में होई है पुलिस ने यहाँ पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से सक्ती से नि प्रोल में आ चुका है अब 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 यहाँ से पुलिस पुलिस ने पुलिस ने यहाँ पर पुलिस ने यहाँ से चेतावनी दे दिया भीड को बड़ी ख़बर चेतावनी दे दिया कि एलेक्शन का समय है कोई भी नारे बाजी करता है तो उसके खिलाफ कारवाई की एक और भाई जो है यहाँ पर पहुँच गया है, देखें, मुक्तार अंसारी के एक और भाई यहाँ पर पहुच गया है, मुक्तार अंसारी के परिजर है, शायद परिजर और इनको आगे की तरफ ले जाए पर बताईए, एलेक्सन का समय है, कोई भी नारे बाजी करेगा, वीडियोग्राफी हो रही है, फाई यार दर्च किया जाएगा, चिताओनी, चिताओनी, गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को, जो लोग भी, गेट खुलता हुआ, मुक्तार अंसारी के यह खुल गया है, और वो वीलचेयर पर बैठे हुए है, और वो इस वक्त, करभस्तान में अंदर दाखिल होते हुए, वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है, क्योंकि आखरी नवाज जो है, इस वक्त अदा की जाएगी, और वो अंदर जाते हुए, यहाँ पर देखिए, किसी को इजाज़त दी जाएगी, कि अंदर वो कभस्तान में जाए, आखरी सलाम वो कर सकते है, आखरी नवाज वो भी पढ़ सकते है, लेकिन इस वक्त, जितने भी रिलेटिवस हैं, वो मुक्तार अंसारी के वो अंदर पहुच चुके हैं, और जो प्रोसेस है, आखरी हम आपको दिखाएंगे, टॉप एंगल सौट हम आपको दिखा रहा हैं कि किस तरीके से पुलिस की सकती के बाद, पुलिस ने जो माइक से अनॉसमेंट किया कि अफाई आर दर्ज हो सकती है, चुनाओ का वक्त है, और ये तमाम तस्वीरे, वाइड तस्वीरे हम आपको दि देखें, ये तस्वीरे, एक्स्क्लूजिव तस्वीरे निजटी इंडिया पे, जिधर से नारेबाजी हुई है, पुलिस ने चेताओं नी दिया, फाई यार दर्जोगा विडियोग्राफी हो रही है, पुलिस उधर की तरफ आगे बढ़ती हुई, भीड पीछे की तरफ ह दिखा रहा है, जहाँ पर की मौझूद रहे कैमरा बसन आपको दिखाएंगे, देखें, सुनी लिया दो, बिल्कुल अंदर की तस्वीरे दिखाएंगे, बाहर दिस तर से पूरी हुजूम यहाँ पर है, पुलिस फोर्स है, वैसे ही देखिए, अंदर की तस्वीरे हम आप पर की कुछ चुनिंदा लोग जो है, परिवार के और कुछ स्थानी लोग जो है, वो यहाँ पर मुझूद हैं, बिल्कुल देखिए, यहां से महाँ पचास मीटर की दूरी पर जहाँ पर भीड़ देख रहे हैं, वहाँ पर मुक्तार अंसारी की जो कबर है, उसे कल खोदा पर जाएं, उनके ओभी यहां पर आने की अनुमती दी जा सकती है, अलग यह प्रशासन के ऊपर है, बहुत अच्छा करवाई है अदम, बस उनको दफनाने की तयारी हो रही है, मतलब जो मुसल्मानों के धरम होता है, वो चीज हो रहा है, अभी नहीं नहीं, अभी कर देर पंदर मिनित लगेगा, अभी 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 सब लोग जो बाहर के लोग हैं, वो लोग आएंगे, मिटी देंगे, उसके बाद लाश्ट में फातिया पड़ा जाएगा, अच्छा, जी, तो देखिए, यह कर्शन संदर है, जो बता रहे हैं कि किस तरह से, सुपुर्दे खाक क करवाई में अभी थोड़ा वक्त रगेगा, अभी उनका जो जनाजा है, वो बिलकुल उनकी कबर के पास ही रखा गया है, पोलिस के अधिकारी जो है, वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद है, और यह अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है, जिसकी कि से लिगलाग मार्च फ्लाग मार्च एवज़ बिलकान अजूग के अंदर श्राग मार्च जनाता में अधिका पासःक जर तस्वीरे, देखे, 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 सक्ती से, अचार संगीता, मोडलकॉर्ड आफ कंड़क्ट रागए, आजार संगीता, जो हू., हू. समझाइए रिकॉर्डिंग हो रही है विडियोगाफी हो रही है फायार दर्ज होगा पुलिस सक्ति से ने पट रही है जड़ा यह तस्वीर दिखाइए पुलिस के रही है पीछे हट यह अचार संगीता है पीछे हट यह पारिजन भी रिक्वेस्टग रहे है कि अप लोग इस तरीके से घृटंगबाजी है अचारसंगीत लगा हु राउ है रकर्डिंग हो रही है और विडियोग्राफी हु रही है विडियोग्राफी हो रही है उपर Jub रेकर्डिंग हो रही है तो भीड बीड को समझाते हुए पोलिस सकती से और दूसरी तरफ देखिए कोई रसी के इस तरफ ना आते हैं जो बरस्ती करते हैं आपके खिलाफ करी कारवाई की जाएगी । मुखल पुलिस करेगी कार हिए डूसरे तरफ यहां पर देखिए अरजागा पर आटर रेंज बे अरज लेक्टे हुए लोकल पुलिस उन्हें जगा बनाने केलिए कह रहए और जो रक्सी है उस रक्सी पर पर आनाट एदत्स ऐफ के जवान व exist कि लोग नारबाजी कर रहे ह notamment हर जगा इस तरीके से कुछ हुर्दंगी होते हैं और इनुन हुर्दंगी के खिलाफिर्टी है पुलिस यायाइ अंवाज इस तरीके से लगातार चितावूने के रहे है और देखिए अंगर जो है अंदर भी कवस्तान कि आप तग्यारी हो रही है, जो मैं अंदर की तस्वीरे इस वक्त देख पा रहा हूँ, अगर यूगल आप इधर की तरफ आएंगे, तो पेड़ कुछ कम है, इधर से अगर आप तस्वीर दिखा पाएंगे, ठीक, आप जो तस्वीरे हैं, देखिए, देखिए, लोग जो है इस दिवार पे चड़ने, कब्रस्तान के दिवार पे, कब्रस्तान के पेड़ों पे चड़ने की कोशिस कर रहा है, लेकिन वहीं पुलिस समझाती हुई, पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें, ऐसा हरकत ना करें, जो प्रोसेस है अंदर सुपुर्ते खाक का, व कोई कोई यहाँ थे यहां पर यहां से पुलिस को यहां पर अट तक हुई हम एक एक तस्वीर एक तस्वीर हम आपको लगटार है रहे हैं कःष्थाम कें दिखा रहे हैं करस्तान काफी मशक्कत करनी पड़ी नियुक्तार अनसारी के परिजनों को काफी मशक्कत करनी पड़ी मुक्तार यहां के लोकल पुलिस को और देखे यह आगे पैड़ा मुलिट्री फोसेस जो है अंदर दाखिल होती हुई जिससे की भीड कंट्रोल में रहे है लोग और सिट्वेशन खराब ना हो अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है अंदर प्रोसेस सुरू हो चुका है करभस्तान के अब अंदर की तस्वीर हम आपको दिखा र अंदर के लोगों ने जानकारी का हो चुका है देखिए यहां पर परिवार के लोग स्थारी लोग यहां पर मुझूद है और अब देखिए धीरे धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे जो मट्टी है वो उनके कबर पर डाली जा रही है देखिए यह सीधी तस्वीर हम आपको एक्क्लूसिव अंदर की दिखा रहा है कि अब यहां से लोग धीरे धीरे बापस बाहर निकलना यानि लोग जो है वो लगतार यहां पर भीड लगा हुए है पुलिस लगतार को खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायद पड़ी जा रही है फातिया जो एक रस रस्मोती है जो है कबरिस्तान में दफनाने के बाद कबर में वो तमाम ची अंदर भी पुलिस के अधिकारी मुझूद है कबरिस्तान की अंदर की तस्वीर है कि मैरे केमरा पसंद सूरी जादव आप केमरा का फोकस है बिल्कुल सामने आप जहां पर भीड देख रहा है वही पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खो दी गईती करीवन साड़े साथ फिट अधिक उनके ही पास में उनके रिष्दारों के माता पिता की कबरे हो उनका पुछतेनी यह कबरिस्तान Hoje का नाम है कालिबाग जूंजका नावे कालिबाग कबरिस्तान वहां पर भी जो है अब सूपुरदे खाक मुक्तार अंसारी को कर दिए कि परिपर के रिष्दार यहाँ पर परिवार के सदर से जो है वो लगतार यहाँ पर मौझूद है देखे मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूर्ते खाक नहीं हुआ है मुक्तार अंसारी की जो तस्वीरे मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ कि यहाँ पर फातिया पढ़ने किया जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को अभी किया जाएगा उसके लिए उहाँ पर पूरी तयारी की जा रही है फिलाल मुक्तार अंसारी के शव जो है उसके माता पिता के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता-पिता का शौव है उहां पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे हैं यह कबरस्तान खांदानी कबरस्तान है मुक्तार अंसारी के परिव मुकतार अंसारी के परिजन, मुकतार अंसारी के बेटे, वो लोग कबरस्तान से बाहर निकलेंगे, उसके बाद जैसे ही वो लोग बाहर निकलेंगे, और उसके बाद यहाँ पर जो इस्थानिया लोग यहाँ पर जो मौझूद हैं, वो अंदर जा सकेंगे, पुलिस ने सक्त का इस्तमाल कर रही है पुलिस जो है बंडर पर इस्तमाल कर रही है तश्मीरे दिखाएए वोले स्पीड को पीछे खदरती हुई इसना देखिए एश्माद के वे पीछे facto इंडिया में पर देख इखे है को कई दिवार के करी सिक और को यहले है क्ड़ी आप जैने हिंसे 59 क्योंकि लगातार रुक रुक इसी भीड से लगातार भीड से इन लोगों को चेतावनी दी जा रही है यहाँ पर आचार संगीता लागू है अगर भीड की भीडियोग्राफी हो रही है जो लोग भी नारेबाजी करेंगे उनके खिलाफ एफाई यार दर्ज की जाएगे भीड पीछे जाती हुए क्योंकि पुलिस जब जब बल प्रियोग करती है परमिलेटरी फोसेस के जवान जब जब बल प्रियोग करते हैं तब तक ये भीड पीछे जाती है उसके बाद जैसे ही धिलाई थोड़ा सा परमिलेटरी फोसेस के जवान करते हैं उसके बाद उसक दूसरे परिजन है वो फिलाल दूसरे तरफ यहां पर करभस्तान में आए है यहां पर देख पा रहा है हम जो मुक्ताल अंसारी के परिजन है वो दूसरे तरफ आए हैं अब ऐसा लग रहा है कि फातिया प집स्या पढरने की जो प्रक्रिया है उसकी वो सुरू हो रही है फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुसी भी पल यहां पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे ही हाँ से देख पा रहा हूँ, मौलवी साहब जो पूरी प्रोसेस को करते हैं, वो मौलवी साहब जो है इस वक्त अंदर शाओ के पास मौजूद हैं, जड़ा अगर क्रोल सौट आप दिखा पाएं, यूगल, हम जानते हैं कि काफी मुश्किल है, क्योंकि पेड़ पौधे काफी जादा हैं, और हर करुसान की इसी तरीके की तस्वीर होती है, पेड़ पौधे होते हैं, लेकिन ये तस्वीरे जड़ा आप देखिए, और कब्र के पास फिलाल हम देख पा रहे हैं कि मुखतार अंसारी का बेटा, उमर अंसारी, वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है, और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, जरा मेरे पास आए यूगली हाँ से आप एक प्लोस सोड दिखा पाएंगे, जरा पैन करिये उस जगह जहां पर हम देख पा रहे हैं, मौलवी को साब को देख पा रहे हैं, सिर पे पगड़ी है, औ और शव के पास बैठे हुए हैं, तो जाहिर तोर पे जो फातिया पढ़ने की प्रक्रिया है, वो किसी भी पल सुरू हो सकती है, अंदर की तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, अंदर की तस्वीरे कि किस तरीके से कब्स्तान में काफी मुश्किल हो रहा है, क्यो के बाहर मौजूद हैं, और जो मुगतार अंसारी का जो जनाजा है, वो कब्रिस्तान के अंदर पहुँच चुका है, बहरी पुलिस्थोर जो है, वो यहां पर तेनात है, स्थानी लोग जो है, जिनकी नजर में रौबिन हूट थे मुकतार अंसारी, वो यहां पर आप यहां पर आम लोगों से अपील कर रहा है कि शान्ती में उस्ता बनाई रखी जाए और देखिए पूरी सड़क खचा-खच भरी हुए देखिए मेरे केमरे से सुनी लिया दाओ आपको टॉप एंगल से दिखाएंगे कि किस सरसे जब सुबह हम यहां पर 6 बजे रिपोर्टिं अगर हम देख पाएं तो देखिए यहां पर जहां पर की पोलिस पीएसी की जवान खड़े हुए हैं यहां से मैं आपको तस्वीरे दिखाता हूं देखिए अंदर की थोड़ी तस्वीरे मेरे केमरे मसान आपको दिखाएंगे यह तसीरे एक्स्क्लूजिव जहां पर की ज आहे भाई हो या उनके भतीजे हो तमाम यहांपर अंदर परिवार के कुनवे के दूसरों लोग मुजूद है और यह उनका तरीके से पुष्टेनी कब्रिस्तान है यहाँ पर उनके पिता की उनकी माता की इसके लावा उनके दादा पर दादा की कबर यहाँ पर हैं करीवन साड़े साथ फिट की कबर जो है यहाँ पर खोदी रही थी जो केयर टेकर बबलू है उनसे भी हमने कल बात की दी और एक बार देखी फिर हम आपको फिर हम आपको यह मैं इस वाद कर्व खंड के अंदर की तस्वीरे दिखाने के लिए जा रहा हू साहर हो तमाम प्रोसे सब्थ्म को अंजहां दे रहा है और हम एक एक तस्वीर आपको कव्ष्थान के अंदर के और की इस वक्त जो बॉडी है जो शाव है मुक्तार अंसारी का वो उनके कबर के पास रख दिया गया है और जाहिर तोर पे अगले कुछ मिनिट में जो आखरी नवाज है वो आखरी नवाज पढ़ी जाएगी हूँ उसकी तयारी अंदर की जा रही है मैं इस वक्त यहां से उमर अं करेंगे और जैसे ही सुपर दिखाक होंगे अंकिता उसके बाद से ही यह जो तमाम भीड है उसके लिए गेट यहां से खोल दी जाएगी वो भीड एंटर करेंगे और जिनको भी नवाज अदा करनी है जो आखरी सलाम करना MPT मुक्तार अंसारी को अपना आखरी सराम करते हैं लेकिन यह भीड़ यह बहुत पर क्यों है क्योंकि जो शभी मुक्तार अंसारी की थी मुहम्दाबाद में वह रॉबिन हुड्ड की चभी जो यहाँ के लोगों को वह सहता करते थे बेटियों की साधी में जिस तरीके से अब वो मदद करते हैं केवल महम्दाबाद में लेकिन अगर पुरुवांचल वासियों के अगर हम बात करें तो 1990 के दसक में, 1980 के दसक में पहली बार मुक्तार अंसारी क्राइम की दुनिया में उन्होंने कदम रखा, मुखान सिंगिरों के साथ उनका नाम जुड़ा, उसके बाद जौनपूर, मौउ, गाजीपूर, आजमगड में जो संगटित अपराद होता था, उसमें मुक्तार अंसारी का नाम आते रहता था, मुक्तार अंसारी की अदावत भी कई गैंगों के साथ हुई, उनका भी हम जिक्र करेंगे, लेकिन हम तस्वीरे दिखा रहे हैं, इन सब क मुक्तार अंसारी का निकलता था, उनके काफिले में जो गुडगे होते हैं, वो असला लहराते हुए जाते थे, तो यह सब जो तस्वीरे लोगों जिन लोगों ने दिखा है, वो लोग आज यहां पर मुपमित नहीं हैं, लेकिन जिनके नजर में रॉबिन हुट की तस्व तो दिखाई रहे अपने दर्सकों को, बाहर की भी एक बार तस्वीर दिखा दीजिया, बाहर जो है थोड़ा सा भीड कंट्रोल में होई है, पुलिस ने यहां पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से, सक्ती से निप्ता, अंदर से मुक्तार अंसारी के परजन आए, उमर अंस अब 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 यहां से पुलिस, पुलिस ने यहां पर पुलिस ने यहां से चेतावनी दे दिया भीड को, बड़ी ख़बर चेतावनी दे दिया कि एलेक्शन का समय है, कोई भी नारे बाजी करता है, तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी, अफाय यार दर जोगा, विड मुक्तार अंसारी के परिजन है, शायद परिजन और इनको आगे की तरफ ले जाएगा, तो उसके एलेक्शन का समय है, कोई भी नारे बाजी करेगा, विडियोग्राफी हो रही है, फाय यार दरज किया जाएगा, चेतावनी, चेतावनी, गाजीपूर पुलिस के तरफ से यहाँ पर लोगों को, जो लोग भी, गेट खुलता हुआ, मुक्तार अंसारी के यह भाई है, यह चचेरे भाई है, जिनके लिए गेट खुल गया है, और वो वीलचेयर पर बैठे हुए है, और वो इस वक्त करबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए, वो तस्वीर हम आप बाहर की जैसे ही आखरी नवाज हो जाएगी, सुपर्तेखाक हो जाएगे, मुक्तार अंसारी हर किसी को इजाज़त दी जाएगी, कि अंदर वो कबस्तान में जाए, आखरी सलाम वो कर सकते हैं, आखरी नवाज वो भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इस वक्त जितने भी रिलेट तरह दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मौग के तरफ से सड़क आती है वहां की तस्वीर हम आपको दिखाएंगे। पुलिस चिताओनी दे रही है फायार दर्ज होगा भीड ने पीछे से नारेबाजी की पुलिस ने चिताओनी पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई जहां से नारेबाजी हो रही है पुलिस ने चिताओनी दिया फायार दर्ज होगा विडियोग्राफी हो रही है पुलिस सब्सक्राइब के वहला आप नियुजेटिन इंडिया पर देख सकते हैं पैरा मिलिक्री फोसेस के जवान नारेबाजी जिदर से हुई है उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगाकर अपना हलमेट और सीधे हुआ आगे जाते ह हुए है कि जहां पर देखा हुए है और बिल्कुल उनकी कबर के सामने ही उनकी माता की उनके पिता की और उनके जो दूसरे रिष्टदार है उनके खांदान के उनकी कबर वहां पर है और यहां पर देखी थोड़ी दे के बाद ही जो है जो अंती मिलिती रिवाज हैं वो यहां पर शुरू होंगे और उसके बाद सुपुर्देखाग के बाद यहां पर जो आम लोग हैं उनके भी यहां पर आने की अनुमती दी जा सकती हालग यह प्रशासन के उपर है बहुत अच्छा करवाई है अदम अब यहां पर जो आएंगे अब अब यहां पर जो आएंगे अधिकारी जो है वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद और यह अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीर है में आपको सीज़े लखतार निगा रहा है प्रारम लेक्टी फोसेस का फ्लाग माज जरा तस्वीरे तस्वीरे देखे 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 सकती से अचार संगीता मोडल कोड़ आफ कंड़क्ट लागू है अजार संगीता लागू है जो हू हू कर रहे हैं उनको समझाइए अब रिकॉर्डिंग हो रही है वीडियोग्राफी हो रही है फाई यार दर्ज होगा पुलिस सक्ती से ने पट रही है जरा ये तस्वीरे दिखाईए पुलिस पीछे हट ये अचार संगीता है मोडल कोड आफ कंड़क्ट है पीछे ह हो रही है चारों तरफ से रेकॉर्डिंग हो रही है वीडियोग्राफी हो रही है उपर से नीचे से ताय से बाय से हर जड़ा से वीडियो रेकॉर्डिंग हो रही है तो किसी भी वक्त यहां आउट आउट पर्टोल हुआ तो अपायार दर्ज कर ली जाएगी तो भीड को स कि आप लोग सांत रहिए अंदर की प्रोसेस अंदर की प्रक्रिया हो जाने दीजिए कोई रसी के इस तरफ ना आए रसी के इस तरफ आते हैं जोड़ जो ब्रस्ति करका है आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी लोकल पुलिस करेगी कड़ी कारवाई दूसरी तरफ य अनुहें जगा बनाने के लिए कह गई है जो रसी है उस रसी पर पार मिल्टरी फोसेस के जवान SSB के जवान जो है वो तैनाथ होते हुए देखे हर जगा पर भीड भीड होई भीड होई भीड होई भीड नारे बाजी कर दी भीड को सांत करने के लिए कुछ लोग बोल रह कर रहे हर जगा इस तरीके से कुछ हुर्दंगी होते हैं और इन हुर्दंगी के खिलाफी दर्च करती है पुलिस लोकल पुलिस और लोकल पुलिस के अलादिकारी जिस तरीके से लगातार चेतावनी दे रहे हैं लगातार जिस तरीके से कह रहे हैं और देखें अंदर जो है अगर यूगल आप इधर की तरफ पाएंगे तो पेड़ कुछ कम है इधर से अगर आप तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक आप जो तस्वीरे हैं देखे देखिए लोग जो है इस दिवार पर चड़ने कब्रस्तान के दिवार पर गब्रस्तान के पेड़ों पर चड़ने की कोशिस कर रहा है लेकिन वहीं पुलिस समझाती हुई पुलिस समझाती हुई कि आप ऐसा हरकत ना करें जो प्रोसेस है अंदर सुपुर्ते खाक का वो प्रोसेस उस प्रोसेस की शुरुआत हो चुकी है जो हम यहाँ से तस्वीर देख पा रहे हैं और ज़रा प्लोस तस्वीरे अंदर की वहां की दिखाईएगा अगर आप क्लोस तस्वीरे अपने दर्सकों को दिखा पाएं जो वहां से देखें यहाँ पर देखें यहाँ पर यहाँ से पुलिस को हटाती हुई जरा सामने की तस्वीरे यहाँ पर पुलिस यहाँ पर आनाउसमेंट करती हुई यहां से लोगों को हटाती हुई, यहां पर आप देख पा रहे हैं, यहां पर देखें यहां पर, हम एक एक तस्वीर, एक एक तस्वीर, हम आपको लगातार यहां पर दिखा रहे हैं, कभस्तान के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं, कभस्तान के बाहर की तस्वीर दिखा र करनी पड़ी मुक्तार अंसारी के परिजनों को काफी मशक्कत करनी पड़ी मुक्ता यहां के लोकल पुलिस को और देखिए यहां पर पैरा मुलिट्री फोर्स आगे की तरफ भीड में बढ़ती हुए क्योंकि भीड से लगातार बीच बीच में नारेबाजी हो जा रही है उस प्रॉसेस सुरू हो चुका है अंदर प्रॉसेस सुरू हो चुका है करबस्तान के अब अंदर की तस्वीर हैं आपको दिखा रहा है अंदर का प्रॉसेस देखिए सुरू हो चुका है जरा क्लोस ओट पीड़ पौदे हैं सायद उतने अच्छी तरीके से विज्वल नहीं र आपको दिखा रहा है यहां पर परिवार के लोग इस थारी लोग यहां पर मुजूद है और अब देखिए धीरे-धीरे यहां से लोग बाहर निकलेंगे यहां पर लाए जा सकता है और उसी के आसपास का समय था जब मुक्तार इस्थानी लोग जो है वो लगतार यहां पर भीड लगाए हुए है पुलिस लगतार अब वो खराब ना हो और देखिए फातिया भी जो है उसकी कारवाई अंदर शायत पड़ी जा रही है ना है फातिया जो एक रस रस्म होती है जो है कभरिस्तान में दफनाने के बाद ख़र में वो तमाम चीज़े जो हैं अंदर वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब देखना होगा कि जो परिभार है वो कितनी देर के भीतर जो है यहां से कभरिस्तान के बाहर निकले का और ये सरक पे लगतार जो पुलिस और प्रशासन है वो लगतार मुझूद है अंदर भी पुलिस के अधिकारी मुझूद है कबरिस्तान की अंदर की तस्वीर है कि मैरे कैमरा पसंद सूरी जादावाप कैमरा का फोकस है बिल्कुछ सामने आप जहां पर भीट देख रहा हैं वही पर मुक्तार अंसारी की कबर कल खोदी गईती करीवन साड़े साथ फिट की उसके उनके ही पास में उनके रिष्टारों के उनके माता पिता की कबरे उनका पुछ्टेनी ये कबरिस्तान है काली समोती है उसके बाद यहां पर फूरी की जारी है तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको यहां पर दिखा रहा है न्यूज 18 इंडिया पर कि किस तरह से यहां पर परिवार के सदर्स जो है वो लगातार यहां पर मौजूद है देखे मैं आपको बता दू कि अभी तक सुपूरते खाक नहीं हुआ है उसके लिए उहां पर पूरी तयारी की जा रही है फिलाल मुक्तार अंसारी के शव जो है उसके माता पिता के पास रखा गया क्योंकि जहां पर मुक्तार अंसारी का कबर की खुदाई हुई है ठीक उनके बगल में उनके माता पिता का शव है उहां पर उनका कबर है और यहां पर देखिए यह जो कबरस्तान आप देख पा रहे ये कबरस्तान, खांदानी कबरस्तान है, मुक्तार अंसारी के परिवार का, अंसारी परिवार का, और जो फात्या पढ़ने की जो प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस अभी पूरी की जाएगी और इस प्रोसेस के बाद ही मुक्तार अंसारी सुपूर्तेखाक होंगे, सुपूर्त यहां पर जो इस्थानिया लोग यहां पर जो मौझूद हैं वो अंदर जा सकेंगे। पुलिस ने सक्ति का इस्तमाल कर रही है। पुलिस भीड को पीछे खदरती हुई। जरा देखिए यह एक्स्कूजिव तस्वीरे केवल न्यूज एट इंडिया पर पुलिस भीड को पी पुलिस यहां पर सकती से इन लोगों से डील करती हुई। जरा दियाएगी उसके बाद जैसे ही ढिलाई थोड़ा सा पैरा मिलिटरी फोसेस के जवान करते हैं उत्तापदेस पॉलिस के जवान करते हैं उसके बाद उसके बाद जो है ये भीड एक बार फिर से आगे आ जाती है तो तस्वीरे हम आपको लगातार यहाँ पर दिखा रहे हैं निउस एट जो मुक्ताल अंसारी के परिजन है वो दूसरे तरफ आए है अब ऐसा लग रहा है कि फातिया पढ़ने की जो प्रक्रिया है उसकी वो सुरू हो रही है फातिया पढ़ने की प्रक्रिया जो है वो कुसी भी पल यहाँ पर सुरू हो रही है मैं जो तस्वीरे हैं से देख पा क्योंकि पेड़ पौधे काफी जादा है और हर करुसान कि इसी तरीके की तस्वीर होती है पेड़ पौधे होते हैं लेकिन ये तस्वीरे ज़रा आप देखिए और कब्र के पास फिलाल हम देख पा रहे है कि मुखताद अंसारी का बेटा उमर अंसारी वहाँ पर शव के पास बैठा हुआ है और मौलवी को भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं जरा मेरे पास आईए यूगली हाँ से आप एक प्लोस सोड दिखा पाएंगे जरा पैन करिये उस जगा जहां पर हम देख पा रहे हैं मौलवी को साब को देख पा रहे हैं सिर पे पगड़ी है और शव के पास वो बैठे हुए है तो जाहिर तोर पे जो फातिया पढ़ने की जो प्रक भी जी पर शुरू हो सकती है अंदर की तसवीरे नदर की तसमीरे हम आपको लगा-तार दिखा रहे हैं अंदर की तसवीरे कि किस तरीके से कभषतान में काफी मुश्किल हो रहा है क्योंकि कभरिस्तान के बाहर मौणूद है और जो मुक्तारुंयांसारी का जल जनाज़ा है वह कभरिस्तान के अंदर पहुंच चुका है बहरी पुलिस फोर जो है वह यहाँ पर तेनात है स्थानी stay जो है जिनकी नजर में Robin नूटते मुक्तार Anसारी वो यहाँ पर आप देख सकते हैं चाहे छोटे हों बड़े हों बुजर्गों तमाम लोग यहाँ पर इहाँ पर इहटा हैं लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं, हजारों की तदाद में जो लोग हैं, उनके इस्थानी लोग हैं, समर्ता के वो यहां पर मौझूद हो देखिए, पुलिस की मौझूदगी भी यहां पर दिखाई जारी हो, मैं देखिए, आपको यहां से तस्वीरे दिखाता हूँ कुछ लोगों को ही आने की अनुमतीक दी गई है, यहां पर आर्दसेनिक बनों के जो जवान है, CISF की तुकडियां हैं, वो तेनात की गई हैं, और यहां पर देख सकते हैं, मुक्तार अंसारी के पुरा परिवार हैं, उनके चाहे भाई हों या उनके भतीजे हों, वो तमा पुलेमा काउंसिल के एक बहुलाना साब भी यहां पर है, मैं आपके बात कराता हूँ, उनको थोड़ा कैमरा इज़र लेके आँ, यहां पर, आप, सादिक साब क्या कहना चाहेंगे, आप, बहुत सारे लोग यहां पर आएं, मुक्तार अंसारी के पुरा के लिए, मैं इस कब्रस्तान के अंदर की तस्वीरे दिखाने के लिए जा रहा हूँ, अंकीता है, तो कब्रस्तान के अंदर की तस्वीरे देखिए, बाहर तो पुलिस फोर्स की पूरी एरेजिमेंट है, लेकिन अंदर की जो प्रोसेस है, वो आपको हम दिखा रहा है, मौलबी साब उसकी तयारी अंदर की जा रही है, मैं इस वक्त यहां से उमर अंसारी को देख पा रहा हूँ, जो मुक्तार अंसारी के चोटे बेटे हैं, उनके बड़े भाई को देख पा रहा हूँ, अब जल अंसारी को देख पा रहा हूँ, और तमाम जो पढ़िजन है मुक्तार अंसारी इसको पर देखाक होंगे अंकिता उसके बाद से ही ये जो तमाम भीड है उसके लिए गेट यहाँ से खोल दी जाएगी वो भीड एंटर करेंगे और जिनको भी नौज अदा करनी है जो आखरी सलाम करना मुक्तारं सारी को आखरी सलाम कर सकते हैं लेकिन ये भीड यहाँ पर क मुक्तार अंसारी की अदावद भी कई गैंगों के साथ हुई उनका भी हम जिक्र करेंगे लेकिन हम तस्वीरे दिखा रहे हैं इन सब के बावजूद मुक्तार अंसारी का जब काफिला 1992-2000 के दसक में निकलता था तो उनके काफिले में जो गुड़गे होते हैं वो असला लहराते हुए जाते थे तो ये सब जो तस्वीरे जिन लोगों ने दिखा है वो लोग आज यहां पर मुखुद नहीं हैं लेकिन जिनके नजर में रॉब बाहर जो है थोड़ा सा भीड कंट्रोल में होई है पुलिस ने यहां पर सक्ती से निप्ता इन लोगों से सक्ती से निप्ता अंदर से मुक्तार अंसारी के परिजन आए उमर अंसारी को हमने देखा अफजाल अंसारी को हमने देखा मुक्तार अंसारी के बड़े भाई है, control में आ चुका है, अब, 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 यहां से police, police, police ने, police ने, यहां पर, police ने यहां से चेतावनी दे दिया भीड को, बड़ी खबर, चेतावनी दे दिया कि election का समय है, कोई भी नारेबाजी करता है, तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी, अफायार दर जोगा, विडियोग्राफे, मुक्तार अनसारी के भाई, एक और भाई, जो है, यहां पर पहुँच गया है, देखे, मुक्तार अनसारी के एक और भाई, यहाँ पर पहुँच गए है विल्चेर पर यहाँ पर पहुँचे हुए है मुक्तार अंसारी के परिजर है शायद परिजर और इनको आगे की तरफ ले जाए अलेक्षन का समय है कोई भी नारे बाजी करेगा विडियोग्राफी हो रही है विल्चेर पर बैठे हुए है और वो इस वक्त करबस्तान में अंदर दाखिल होते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे है क्योंकि आखरी नवाज जो है इस वक्त अदा की जाएगी और वो अंदर जाते हुए यहाँ पर गेट खुल गया गेट बंद हो गया विल्चेर पर हम देख पार है विल्चेर आगे की तरफ बढ़ता हुआ जहां पर कब्र खोदा गया है मुक्तार अंसारी का ठीक वहीं के तरफ जाते हुए और एक बार फिर से अनाउस्मेंट किया गया वो मुक्तार अंसारी के वो अंदर पहुच चुके है और जो प्रॉसेस है आखरी नवाज का वो कुछी पल में यहाँ पर सुरुवात कर दिया जाएगा एक बार फिर से दिखाएए ज़रा वाइट तस्वीरे जो पैत्रिक आवास है मुक्तार अंसारी का उस सड़क से लेकर कब्रस्तान के गेट तक और दूसरी तरफ जो गाजीपूर और मोग के तरफ से जो सड़क आती है वहाँ की तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे टॉप एंगल सौट हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से पुलिस की सकती के बाद पुलिस ने जो माइक से अनाउस्मेंट किया कि F.I.R. दर्ज हो सकती है चुनाओ का वक्त है और ये तमाम तस्वीरे वाइड तस्वीरे हम आपको दिखा रहे है एक पर फिर से फिर से नारेबाजी हुई है पुलिस चिताओनी दे रही है F.I.R. दर्ज होगा पुलिस चिताओनी दे रही है F.I.R. दर्ज होगा भीड ने पीछे से नारेबाजी की पुलिस ने चिताओने पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई जहां से नारेबाजी हो रही है पुलिस आगे की तरफ बढ़ती हुई यह exclusive तस्वीर है कि वहला आप नियुजिट इन इंडिया पर देख सकते हैं पैरा military forces के जवान नारेबाजी जिदर से हुई है उधर बढ़ते हुए हाथों में लाटी लेकर सिल्ड लेकर हथियार लेकर क्याप लगाकर अपना helmet और सीधे हुआ आगे जाते हुए लेके हम सीधे कब्रिस्तान के बहार की तस्वीर आपको दिखा रहा है जहापर की केमरा बसन आपको दिखाएंगे तेकर सुनी लियादो बिलकुल अंदर की तस्वीर दिखाएंगे बहार दिसी तर से वहाँ पर मुक्तार अंसारी की जो कवर है उसे कल खोदा ग़्यादा करीवन 7.5-7 फिट की जो कर्ब थी और बिलकुल उनकी कवर के सामने ही उनकी माता की, उनके पिता की और उनके जो दूसरे रिश्टधार है, उनके खानदान के उनकी कवर रवाज़ वहां पर है और यहां पर देखी थोड़ी दे के बाद ही जो अंतिमनिती रिवाज हैं वो यहां पर शुरू होंगे और उसके बाद सुपूर्द खाक के बाद यहां पर जो आम लोग हैं उनके आने की अनुमती दी जा सकती हालग़ यह प्रशासन के ऊपर है बहुत अच्छा कारवाई है अब बस उनको दफनानी की तैयारी हो रही है मतलब जो मुसल्मानों के धरम होता वो चीज हो रहा है अभी नहीं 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 अभी 10-15 मिन लगेगा जी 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 अभी सब लोग जो बाहर के लोग हैं उनलोग आएंगे मिटी देंगे उसके बाद में फात्य पड़ा जाएगा अच्छा जी तो देखिए ये जो बता रहा है कि किस तरह से सुपुर्देखाक की कारवाई में अभी थोड़ा वक्त रगेगा अभी उनका जो जनाजा है वो बिल्कुल उनकी कबर के पास ही रखा गया है पोलिस के अधिकारी जो है वो भी इस कबरिस्तान के अंदर मौजूद है और ये अंसारी परिवार का पुष्टेनी कबरिस्तान है जिसकी तस्वीर है माँ को सीज़े लखतार निगा रहा है जो हू कर रहे हैं उनको समझाईए अब रिकॉर्डिंग हो रही है वीडियोगाफी हो रही है फायार दर्ज होगा पीछे हाट ये अचार संगिता है, मौडल कोर्ड ऑफ कंड़क्ट है पीछे हाट ये, पीछे हाट ये नारेबाजी नहीं, पीछे हाट ये नहीच तो फायार दर्ज होगा परेजन भी रिक्वेस्ट कर रहा हैं कि आप लोग इस तरो इस तरीके से घृडंग ऑजी हां ना क को समझाते हुए पुलिस सकती से और दूसरी तरफ देखिए परामिलेट्री फोस की तस्वीर भीड के बीच में अंदर घुसते हुए भीड के बीच में अंदर घुसते हुए परामिलेट्री फोस की तस्वीर लोगों को उहां पर समझाते हुए परामिलेट्री फोस कि आप सांत रहिए अंदर की प्रोसेस अंदर की प्रक्रिया हो जाने दीजिए कोई रसी के इस तरफ ना आए रसी के इस तरफ आते है जो जो ब्रस्ति करके है आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी लोकल पुलिस करेगी कड़ी कारवाई दूसरी तरफ यहाँ पर देखिए जवान आउटर रंग में आओर्णे नदर criminalize के जवान जो है उपना जpa लिक टेगते हुए लोकल पुलिस उन्हें जगह बनाने के लिए जो रसी है उस रसी पर नेटी फोसे's के जवान एक जो क्षव ना आड़े वाजी करती बीड को सांत करने पर लिए कुछ कुछ हुर्दंगी होते हैं और इन हुर्दंगी के खिलाफी फायार दर्च करती है पुलिस लोकल पुलिस और लोकल पुलिस के अलादिकारी जिस तरीके से लगातार चेताओनी दे रहे हैं लगातार जिस तरीके से कह रहे हैं और देखे अंदर जो है अंदर भी कवस्तान के अगर यूगल आप इधर की तरफ आएंगे तो पेडर कुछ कम है इधर से आगा हम तस्वीर दिखा पाएंगे ठीक इधर से अगर ताच्वेर डिक तर बार यही उसके बिमारी का बहाना बनाया गया या फिर कह लीजे कि बिमारी का हवाला दिया गया ताकि वो उत्तरप्रदिश ना आए और पंजाब की ही जेल में वो बंद रहे लेकिन इसके बावजूद इसे लाया गया है आप रोपर जेल के जो मेडिकल रिपोर्ट है उसका जिक्र कर रहे हैं उनके परिजनों ने भी इस बात का जिक्र किया है लेकिन ऐसे कैसे माना जाए अगर तीन सालों में 21 से लिकर 24 तक अगर यहां पर भी मुक्तार आया है लेकिन जाम किया जा कहती है लेकिन लेकिन यहां भी जब हो आया है तो इं बिमारीयों की पुष्टी जरूर हुई है